हेलो एवरिवन वेलकम अगिन इन लर्ण में दितिमन बचों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास 9 जोग्राफी और जोग्राफी का स्टार्टिंग है 12 नमर्ड चेप्टर से भारत का भौतिक सवरूप इसमें टोटल चार चेप्टर हैं जोग्राफी के 9th क्लास के अंद तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी की अमेशा की तरह है फर्स कोशन है दक्षिन एशिया में इस्थित भारतिय उपमहादीब का सबसे बड़ा देश कौन सा है दक्षिन एशिया में जो इस्थित आपका भारतिय उपमहादीब है उसमें सबसे बड़ा देश कौन सा तो एक बात तो आप इसमें ये समझें, मुख्य भूमी क्या है और भारत की भूमी क्या है, भारत की भूमी और मुख्य भूमी ये इसक्रिशन में बहुत कंफ्यूज गरता है, मुख्य भूमी का मतलब जिसमें जो अंडवान निकोबार दीप समूह है, लक्षी दीप समूह ह 68 degree 7 minute से 97 degree 25 minute पूर्वी देशांतर में, है ना, नेक कुशन देखी, भारत की मुख्य भूमी का अक्छांसी विस्तार कितना है, वो कितना क्या था, देशांतर ही विस्तार, ये क्या है, अक्छांसी विस्तार, अक्छांसी विस्तार कितना है इसका, आठे डिग्री चार मिनिट से 37 डिग्री 6 मिनिट उत्री अक्षांस में भारत की मुख्य भूमी का अक्षांस से विस्तार है नेक कुशन देखिए भारत का प्रमानिक समय किस दिसंतर रिका से माना जाता है भारत का प्रमानिक समय किस दिसंतर रिका से माना जाता है देखिए ये जो questions हैं बहुत important है इनमें से एक भी question ऐसा नहीं है जो important नहीं है इसकी एक line important होती है धान रखेगा या तो 82 degree 30 minute 82 degree 30 minute पूर्वी देशांतर को भारत का प्रमानिक समय देशांतर रेखा माना जाता है बारत का प्रमानिक समय देशांतर रेखा है वो कित्मीय पह है 82 degree 30 minute पूर्वी देशांतर पड़ नहीं कोशिन देखिए भारत का पूर्व से पश्चिम तक कितना विस्तार है एकBoard का पूर्व से पश्चिम तक कितना विस्तार है विस्तार है भारत का उत्तर से दक्षण तक कितना विस्तार है तो हम जब जानते हैं 3214 किलोमेटर है 3214 किलोमेटर इसका विस्तार है भारत का उत्तर से दक्षण तक है ना नेक क्वेशन देखिए भारत की इस्थलिय सीमा की लंबाई कितनी है भारत की इस्थलिय सीमा की लंबाई कितनी है तो कितनी है 15200 किलोमेटर इस्थलिय सीमा यानि जो चारो तरफ जो इस्थलिय जो सीमा बनती है जो अन्य देशों से मिलती है वो सीमा कितनी है इस्थलिय सीमा तो वो है 15,200 km नेक कोईशन देखिए भारत की समुद्रिय सीमा की लंबाई कितनी है? तो कितनी है? 7,516.6 km इसमें दीप समुव साइट जो टोटल समुद्रि सीमा है उसको समलित किया गया है तो इस्थर यह सीमा 15,000 के लगब गया और ये 7,000 के लग पिख रहे, नेक क्वेशन देखी, भारत का छेत्रफल कितना है, आप भारत देश के निवासी हैं, तो आपको निश्यत रुप से पता होना चाहिए कि भारत का छेत्रफल कितना है, आपका जो छेत्रफल है, 32,87,263 वर किलोमेटर है, जो पूरे विश्व का 2.42% है मात्र, जो कितना है, पूरे विश्व का जो भाग है, वो 2.42% मात्र भाग है ये बारत का छेत्रफल, नेक क्वेशन देखी, भारत की सीमा से सटे पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं, तो कौन-कौन से हैं वो, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटा मियानमार और बंगला देश, आपके जो कितने देश हैं, टोटल साथ देश हैं, ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन, जो बड़े भी हैं, और नेपाल, भूटान, मियानमार और बंगला देश, ये चोटे देश हैं, है ना, तो ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान, च ये सात्वा बड़ा देश है, छेत्वल की दस्टी से भारत विस्व का सात्वा बड़ा देश है, नैक कुश्चन देखी, भारत की जन्गन्ना 2011 के अनुसार भारत की जन्सक्या कितनी है, भारत की जन्सक्या कितनी है, 121.02 करोर, विस्व की लगभग 17.5% जन्सक्या भारत के के अंदर निवास करती है विसकी लगभग 17.5 प्रितिसाद जो जंसंक्या है केवल भारत के अंदर निवास करती है और इस दोजार गार्रेक्री की जंडगना के अंसार कितनी हैं 121 करोड पॉइंट 02 करोड है 121.02 करोड जंसंक्या यहां की बताई गई है देश की संपूर्ण शेत्रफल का कितना प्रतिसाद भूमी परवतिय पहाड़ी पठारिय मैदानी भाग है देश की संपूर्ण शेत्रफल का देश के जो संपूर्ण शेत्रफल है उसका कितना प्रतिसाद है भूमी परवतिय पहाड़ी पठारिय मैदानी भाग तो देखते ह करम से जो आपका भूमी परवती छेत्र है वो है 10.5% आपका पहाड़ी छेत्र है वो 18.6% है पठारी भाग है वो 27.7% है और मैदानी भाग जो सर्ब से ज़्यादा है यापने वो 43% है तो देखे परवती भाग कितना है 10.5% पहाड़ी भाग 18.6% और पठारी बाग 27.7% और मैदानी बाग 43% है Next Question देखिए बहुतिक आधार पर भारत भूमी छेत्र को कितने भागों में बाटा जाता है तो कितने भागों में बाटा जाता है या आपके बाटा जाता है पांच भागों में एक उत्तरपूर परवतिय परदेश कौन-कौन से भागें हिमाले परवत भारत के कितने सित्फवल में फैल्ला हुआ है ये कितने चेत्र में है पांचलाख बर किलोमेटर चेत्र में फैला हुआ है और ये लगबग 2400 किलोमेटर लंबा है और 150-200 किलोमेटर चौड़ा भी है जो हिमाले परवत है वो 5 लाख बर किलोमेटर फैला हुआ है इसके लंबा ही कितनी है ये कर्विन 2400 किलोमेटर लंबा है है ना और ये 150-200 km चोड़ा भी है नेक कुश्चन देखिए हिमाले जहां पर है वहां पर सागर था यह हमने सुना है जिसमें भूकर भी है हलचलों के कारण अफसाद जमाव के पच्चाद अफसादी चट्टानों के मुडाव के कारण हिमाले का निर्मान हुआ संबंधित सागर का नाम क्या था यह जो घटना हुई जिसमें हिमाले सागर बना अफसादी चट्टानों के मुडने के कारण जहां पर पहले सागर था तो उस सागर का क्या नाम था उस सागर का क्या नाम था टेथिस सागर ये question बहुत बार repeat हुआ है तो इसका ध्यान रखे गई है अलग अलग तरीके से घुमा कर पूछा जाता है इसलिए इसका मैंने complete description question में देने का प्रेस किया है ये कौन सा सागर है ये टेथिस सागर है ठीक है ने question देखिए ब्रहध हिमाले को किन भागों में वर्गी करत किया जाता है ने question देखिए ब्रहध हिमाले के प्रमुक सीर्स परवत कौन से है व्रहध हिमाले के प्रमुक सीर्स यानि सिखर प्रमुक सिखर परवत कौन से है तो हम जानते हैं माउंट एबरेश जो विसका सबसे मुझा परवत है कंचन जंगा नंगा परवत और नंदा देवी ये कुछ मुख्य सीर्स परवत हैं ब्रहध हिमाले में नएक क्वेशन देखिए लगो हिमाले के प्रमुक शेर्णिया कौन सी है लगो हिमाले के प्रमुक शेर्णिया है वो कौन सी है तो वो पीर पंजाल है परी पंजाल गलती से लिखा हुआ है और धोलाधार कौन कौन सी है पीर पंजार और धोलाधार ये यहां लगो हिमाले क प्रमुक शेणिया है तीक है नेक कोशन देखिए उप हिमाले के प्रमुक पहाडियां कौन सी है उप हिमाले के प्रमुक पहाडियां कौन सी है तो उप हिमाले में जम्मू, गिरी, मिस्मी, डाफला और पहाडियां यह जम्मू वाली जम्मू में है और गिरी, मिस्मी और नैक कोइशन देखे, हमाध्री या आंतरिक हिमाले किसे कहा जाता है? तो ये व्रहत हिमाले भाग को ही हमाध्री या आंतरिक हिमाले भी कहा जाता है? नेक कोशन देखिए, व्रहद हिमाले किती लंबाई में फैला हुआ है, व्रहद हिमाले किती लंबाई में फैला हुआ है, तो हिमाले का जो ये भाग है, ये पूरी हिमाले की लंबाई में फैला हुआ है, तो ये 2400 किलोमेटर ही फैला हुआ है, और सिंदु नदी के मोड से ब भारत में होते हुए पाकिस्तान में जा रही है वहां से होते हुए यह ब्रह्मपुत यानि बिल्कुल आश्ट आपके पूर्वी भारत तक यह जाती है एक चाप बनाती है और इसकी जो लंबाई है चोड़ाई जो है व्रध हिमाले की याद रखे जब हिमाले की चोड़ाई पूँचे गई थी तो वो 500-200 km थी लेकिन जब ब्रहद हिमाले की बात करें तो वो 25-50 km ही है और इसकी लंबाई उतनी है जितनी की पूरे हिमाले की है यानि 24-100 km लंबाई में फैला हुआ आए और इसकी ओसत चोड़ाई है जो 25-50 km है नेक क्वेशन देखिए ब्रहद हिमा लगव हिमाले और उप हिमाले इन तीनों की उचाई काफी इंपोर्टेंस रखती है तो इस चीज का ध्यान रखेगा व्रहद हिमाली का उस्त उचाई जो है वो 6000 मीटर है जिसमें 40 परवश स्रेणिया 40 परवश सिकर ऐसी है चोटी आइसी है जिनका जो हाइट है वो 7000 मीट मीटर है तो इस वज़े से इस व्रहद हिमाले के जो उस्तन जो लगबग उचाई है वो 6000 मीटर है जिसमें से 40 परवश स्रेणिया 7000 मीटर से भी अधिक है नहीं क्वेशन देखी विस्व की सबसे उची परवश सिकर माउंट एवरेश हिमाले के किस भाग में है विस्व का स और देखी नहीं किस बाग में हं वो हमने अभी बात की थी वो ब्रहद हिमाले का ही हिस्सा है नगक कोश्यन माउंट एवेस्ट पर चढ़ने वाली प्रिथम भारती है महिला कौन थी देखिए इनका नाम काफी फेमस रहा है यह है बचेंद्री पाल 1984 मेनों ने चढ़ाई के थी बचेंद्री पाल ने कौशन देखिए भारत में हिमाले की सबसे उची चोटी कौन सी है भारत में हिमाले की सबसे उची चोटी कौन सी हैNO हिमाले में तो Mount Everest है लेकिन भारत में हिमाले की बात की जाए तो आपको पता होना चाहिए Mount Everest भारत में नहीं आता है हमारे यहाँ पर कंचन जंगा जो है वो भारत की सबसे उची हिमाले की चोटी है कौन सी है भारत में हिमाले की सबसे उची चोटी कौन सी है कंचन जंगा है ज देखे हमने जब छोटी क्लास में पढ़े थी तो हमने देखा था कि दर्रे क्या होते हैं, इन सारी चीजों के ब्यार में काफ़ी डिस्कुशन किया था, तो उन क्लासेज को भी आगा है, आपने नहीं देखा है, तो प्रीज उनको देखेगा, ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर हो सकें और आपको आसानी से याद हो सकें, तो व्रैद हमाले सेट में प्रमूख दर्रे कौन से हैं, जोजिला, सिपकीला, मानाला, और नीटिला, ये इस नाम से और भी बहुत सारे हैं, लेकिन ये कुछ मुख्य दर्रे हैं, जो काफ़ी mangella, सिपकीला, मानाला, और नीटि है ना, नेक क्वेशन देखिए, यमना वे गंगा नदियों का उद्गम छेतर किस हिमाले छेतर में है, तो हमें पता है, ये व्रध हिमाले छेतर से ही निकलती है, उनका जो उद्गम इस्तल है, वो यमना और गंगा नदियों का व्रध हिमाले छेतर में ही है, नेक क्वेशन द लगू हिमाले की उस्तन उचाई कितनी है लगू हिमाले की यह परियाय नाम है वाकि इससी बहुत ही मा और परियाय वाकिय से इसी को हिमाचल हिमाले अथवा मद्र हिमाले काकी कहा जाता है लग misam educator can Next question देखी, लगू हिमाले की ओस्तन उचाई कितनी है? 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 लग लगू हिमाले की 4000 मीटर तक है और वो 60-80 किलोमेटर तक चोड़ा है नेक क्वेशन देखी लगू हिमाले का प्रमुक दर्रा कौन सा है लगू हिमाले में एक दर्रा है जो काफी फिमस है और उसका नाम है बनी हाल दर्रा लगु हिमाले का प्रमुख जो दर्रा है वो है बनी हाल दर्रा नेक क्वेशन देखिए लगु हिमाले में इस्थित प्रमुख परेटन इस्थल कौन से हैं? तो इन सभी इस्थलों के बारे में आपने बहुत अच्छे से सुनाओगा सिमला, मसूरी, नैनी ताल, दारजिलिंग, रानी खेत आ दी है ना सिमला, मसूरी, नैनी ताल, दारजिलिंग, रानी खेती सभी क्या है? यह ऐसे प्रेटन इस्थल हैं जो लगु हिमाले में इस्थित हैं नेक क्वेशन देखिए लगो हिमाले में उच्छ ढालों पर कौन धारी वन वे निम्न डालों पर घास के छेतर पाये जाते हैं जिने कस्मीर में किस नाम से जाना जाता है तो कस्मीर में किस नाम से जाना जाता है मर्ग और इनके एक्जामपल है सौन मर्ग है गुल मर्ग है ये काफी फेमस ऐसे छेतर हैं जिनको इस नाम से जाना जाता है मर्ग कहा जाता इनको चुशन मर्ग है गुल मर्ग है वो छेत्र के साब से फेमस हैं यानि बहा इमाले और सिवालिक हमाले किसे कहा जाता है तो हम जानते हैं ये उप इमाले के परियाएं है या पिर कहें उप हिमाले को बहा हिमाले या सिवालिक हिमाले भी कहा जाता है नेक कोशन देखी हिमाले के तीनों भागों में सरवादिक नवीन सेणिया कहां इस्तित है जब कोशन डीप में जाता है जब कोशन को बहुत गहराई के साथ पूचा जाता है तब इस प्रकार की कोशन्स आते हैं तो इस चीज का ध्यान रखेगा हमाले में जो तीनों भाग हैं यानि आपका व्रहद हमाले, लगू हमाले और उप हमाले उसमें सबसे जो नवीन सेणिया हैं वो कहां पर हैं आपकी वो आपकी उप हमाले के अंदर गत है उप हिमाले जो अभी भी बनता जा रहा है यानि अभी भी जो अफसादी चटाने है वो अपनी मुडाव पर है और हिमाले का लगाता निर्मान करती जा रही है तो देखिए हिमाले की जो सबसे नवीनतम जो सेणिया है वो कहाँ पर है वो उप हिमाले के अंतरगत हैं जिसकी उँचाई भी अभी बहुत कम है Next question देखे उप हिमाले का फैलाव पस्चिमी जम्मू पहाडियों से प्रार्म होपर पूर्में किस नदी तक माना जाता है उप हिमाले का फैलाव जो है पस्चि में जम्मू पहाड़ियों से प्राइरम होता है और पूर में किस नदी तक माना जाता है तो कौन सी नदी है? वो है तिस्ता नदी. तिस्ता नदी में 80-90, अच्छा इसमें एक बात और है, तिस्ता नदी तक तो जो फैलाव है, वहां तक है, लेकिन उसके बात क्या है? 80-90 किलोमिटर का अंतराल आ जाता है. और उसके बात फिर से ये प्राइडम हो जाती है, और उस उसके बात 80-90 किलोमिटर का अंतराल पड़ता है, और उसमें पूर्व की और अच्छल परदेश तक फिर से ये दुबारा स्टार्ट हो जाती है. नेक क्योशन देखिए. उप हिमाले की आस्तन उचाई कितनी है? उप हिमाले की आस्तन उचाई कितनी है? तो आपको याद हो वो 10-50 किलोमिटर ये चोड़ा है. ये कितना चोड़ा है? 10-50 किलोमिटर जगे जगे इस्तान के एसाब से कहीं कम और कहीं ज़्यादा ये चोड़ा है. नेक क्योशन देखिए. उप हिमाले की पहाड़ी भाग को जमू वे अरनाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है तो किस नाम से जाना जाता है? जमू में जमू पाड़ियां कहा जाता है और अरनाचल में गिरी, मिस्मी, अबोर, डाफला, ये इस्तान इस्तान की जगे पर इनको अलग-लग नाम दे दिये गए और जमू में जमू पाड़ियां और इस अरनाचल में गिरी, मिस्मी, अबोर और डाफला पाडियों के नाम से इसको जाना जाता है नएक कोश्यन देखिए सिवालिक स्रेणियों में नदियों के कटाव से निर्मित चौड़े छेत्र जहां जलोड जमाव से उंचे घाटी मैदा निर्मित हो जाते है इसका मतलब क्या है? सिवालिक जो सेणिया है यानि आपका जो उप हिमाले जो छेत्र है उसमें मुठ खेता क्या होता है? जो नदियां आती है उनकी से काफी चौड़े छेत्र निर्मित होगा और जो जलोड मिट्टी वो लेके आती है उसका जमाव हो गया जमाव हो गया तो वहाँ मैदान बन गए और जब मैदान बन जाते हैं तो वो छेत्र क्या होता है? वहाँ पर लोग नहने लगते हैं तो उन छेत्रों को अलग-अलग नाम से जाना जाता है तो वो किस नाम से जाना जाता है? तो देखें पूर में इसको क्या कहा जाता है द्वार कहा जाता है इन छेत्रों को और पस्ची में दून कहा जाता है तो पूर में जो द्वार कहा जाता है उसी जैसे हरी द्वार इसका एक एक एक्जमपल है तेके हरीद्वार जो है वो ऐसा ही छेत्र है जहां पर घाटी मैदान ये सिवालिक शेणियों में है और घाटी छेत्र में ही है और यहां पर जलोड जवाव के करण मैदान बन गया है और इसको हरीद्वार कहा जाता है द्वार इसको मुख्य नाम है और हरी इसके आगे लगा इस तरह पश्चे में दून है जिसको दहरा दून बना दिया गया वो भी सिवालिक श्रीनी का ही हिस्सा है 1947 के भारत विभाजन से पूर्व भारत के उत्री मैदान को किंदो नदियों के मैदान के रूप में प्रदर्सित किया जाता था या फिर कहें 1947 का भारत विभाजन हुआ था उससे पूर्व भारत का उत्री मैदान था उनको किंदो नदियों के मैदान के रूप में कहा जाता था कि ये इन दो नदियों का मैदान है, ऐसी कौन सी नदियां थी, तो वो थी सिंदु और गंगा, यानि गंगा सिंदु नदी के मैदान कहा जाता था भारत के उत्री जो मैदान है उनको, ठीके 1947 से पूर, ने कोशन देखिए, 1947 के भारत विभाजन के बाद, भारत की उत्री मैदान को किन नदियों के मैदान के रुपए परिभासित किया जाता है किया जाता है यानि अब जो भारत का जो उत्री मैदान है उसको किस तौर पर सो किया जाता है तो वो है सतलज गंगा और ब्रह्म पुत्र का मैदान किसका का जाता है वो 17 गंगा और ब्रह्म पुत्र के मैदान के तौर पर परिभासित किया जाता है भारत के उत्री मैदान को ने question देखिए, सतलेज गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान भौगौलिक रूप से किस प्रकार का आकार बनाता है, यह आपको पता होना चाहिए, देखिए अलग-अलग books में अलग-अलग दिया हुआ है, तो कई जगे आप confused हो सकते हैं, तो इस बात का ध्यान रखेगा, कि यहा बुक्स में जो डाटा होता है, वो ही मानने होता है, तो यहाँ पर जो आकार दिया है, वो ही final होगा, NCRT में अलग दिया है, यह उसमें अलग दिया है, वो मानने नहीं होगा, यहाँ पर केवल और केवल, जब राइस्थान की बुक्स ही मानने होगी, तो ध्यान रखेगा, कि सतलज गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान का भोगल काकार क्या है वो है धनुसाकार रूप में है ये किसा अपकार में है ये धनुसाकार रूप में Next question देखे सतलज गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान कितने लंबाई में फैला हुआ है इसकी लंबाई कितनी है सतलज गंगा ब्रह्मपुत्र का जो मैदान है वो कितनी लंबाई में फैला हुआ है वो है 2400 किलोमीटर लंबाई में देखे आपको याद होगा हमारा हिमाले छेतर था वो कितना लंबा था 2400 किलोमीटर लंबा था हमारा आपका जो ब्रहद हिमाले था उसकी लंबा ही किती थी, वो भी 2400 किलोमेटर के लगबक थी, और ये जो 17 गंगा ब्रहमपुत्र का मैदान ही, ये कितना लंबा है, ये भी 2400 किलोमेटर लंबा है, और इसकी जो चोड़ाई है, इस 17 गंगा ब्रहमपुत्र के मैदान की, जो कितनी है, 1500 से 300 किलोमेटर चोड़ इसकी मानी जई है, नहें कॉंशन देखी। दौआप किसे कहते हैं, दौआप किसे कहा जाता है, ये बहुत इंपोर्टरेट है। ये आपको पता होना चाहिए, दौआप बहुत बार आचुका है है, ये कुंशन इसका आंतर है, दौ नदियों के मद्धे जलोड के जमाँ से निर्मित मैदानी भूबाग जलोड क्या है जलोड मिटी है जो की नदियों के द्वारा बहा कर लेकर आई जाती है वो मिटी जलोड मिटी है तो दो नदियों के मद्धे जब जलोड मिटी का जमाव हो जाता है तो जो मैदान बनता है उस भूबाग को क्या कहा जाता है दो बाहा जाएगा. AC भारत के उत्री मैदान भाग में भारत के कौन से राज Merc National आते है? भारत का जो उत्री मैदानी भाग है उसमें कौन-कौन से राज उत्राखंड, उत्रप्रदेश, राजस्थान, बिहार, जारखंड और पश्चिम बंगाल ये सभी ऐसे प्रदेश हैं जहां पर उत्री मैदानी भाग का मुक्यत हिस्सा है। बाटा गया है। तो देखिए ये कोश्चन हम पुरानी छोटी क्लासेज में पढ़ चुके हैं और इस कोश्चन को दुबारा हम रिपीट कर रहे हैं तो आपको निश्यत रूप से पता होना चाहिए भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेश। मैदान को जो बाटा गया है तो इनके अत्रक किसमे हैं राइस्थान का मरुस्तलिय छेत्री भारत के उत्री मैदान में आता है। लेकिन सामने तो कोश्चन क्या आता है सामने तो कोश्चन केवल जो नदियों का मैदानी छेत्र है उन्हीं का भागल वर्गी करना आता है तो उसके तौर पर आपने भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेश। तो टोटल मिलाके आपके चार प्रिकार हैं भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेश। लेकिन उत्री भारत के जो मैदानी छेत्र है उसमें सुस्क जो मरुस्थल ये प्रदेश से भी सम्मिलित होता है तो राइस्तान मरुस्थल प्रदानी छेत्र भी इसी के भाबर, प्रदेश का भारत के किन छेत्रों में विस्तार है तो देखे भाबर, प्रदेश की वैकिया हम पहले भी कर चुके हैं उसको परिभासित कर चुके हैं छोटी क्लास में तो अपनी शित्रूप से पुराइन क्लासेश को एक बार देख लीजे अगर आपको याद नह है तो सिवालिक के परवत पदिये छेत्र में 17 नदी से 33 नदी तक 8 से 16 किलोमेटर में ये पहला हुआ है भाबर प्रदेश जो है भाबर प्रदेश क्या है भाबर प्रदेश जो आपके परवत ये छेत्र हैं ये देखे सिवालिक के परवत पदिये परवत पदिये परवत प पाडियां हैं यह न और यहां पर परवत पद ये छेत्र में जब नदी पानी बहागर लेकर आती है तो बिल्कुल उस छेत्र में आप क्या होगा है एसी कंडिशन में क्या होता है जो परवत के बिल्कुल जो कंकर वाला भाग है तो इस छेत्र में क्या होता है नदियां उपर परवत पदिय चेत्र में है और ये कितना है ये 8 से 16 किलोमेटर चौड़ा है चली नेक क्यूशन देखिए भाबर तराई बांगर और खादर प्रवाइट होती है तो कौन सी है वो चेत्र वो आपका है भाबर चेत्र में मैंने बताया था परवत के बिलकुल नीचले हिस्से मौने के वज़े से पत्रों के नीचे पानी चला जाता है तो भूगर भी दिखाई देता है उपर तोर पर नहीं बहता है तो वहाँ पर सामने तब भूमिगर जल पाय नहीं जाता है वहाँ पर भूमिगर नदियां पाय जाती है किस चेत्र क्लास में इसको देखा था कि शेत्र में पाए जाते हैं ये तरही शेत्र में प्रदाइज जाते हैं तरही प्रदेश जो होता है तरही शेत्र जो होता है उसमें दलदली शेत्र पाए जाते हैं क्यों पाए जाते हैं देखें भावर शेत्र के बिलकुल पास होता है तरही शेत और बहार आजाता है तो इस तितिं से बहार आएगा तो यहां दल दली चेत्रों ज़्यादा पाए जाते हैं ने कोश्चन देखिए तराई छेतर कौन से विशाल वनने जीव मुखेतब पाए जाते हैं तराई छेतर में कौन से विशाल वनने जीव मुखेतब पाए जाते हैं तो देखिए इन छेतरों में सामता हाती और गैंडे मिलते हैं कौन-कौन से हैं, हाती और गैंडे जो हैं, वो इन तरही छेत्र में ही सामनेते मिलते हैं, नेक कोश्चन देखें, भारत के उत्री मैदान में प्राचीन तलचट से निर्मित छेत्र क्या कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, वो गयलाता है बांगर छेत्र, देखें बांगर छ तो यह पर यह सेसा हमने पड़ा वी था और यह कहापर है यूपी के उत्तरपरिशीह मिभाग में है और ALL प्राखんなड में विसे इस तोर पर यह चेत्र पाया जाता है नेक क्वेशन देखिए नवीन तलचट वे काप से निर्मिष भारत के मैदान को क्या कहा जाता है तो हम जानते हैं जब नई जलोर मिटी आती है कहां आती है जहां पर बार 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 आती है तो वो कि अपने साथ पानी के साथ क्या मिटी लेकर आती है औ और ये सामयते कहा पाय जाएगा? पूरी उत्तरप्रदेश में, जारकंड, बिहार और पश्चिम बंगाल शेतर में ये सामयते देखने को मिलता है. नवीन तल्चट और कामसिनमित भारत के मैदान को क्या कहा जाएगा? खादर शेतर कहा जाएगा? ये पूरी उतरपदेश, जहारकंड, बिहार और पश्चिम बगाल में मिलता है नएक कोश्चन देखी भारत में थार का मरुस्तलिय मैदान छेतर का विस्तार कहां पर है भारत में थार का मरुस्तलिय मैदानी जो छेतर है उसका विस्तार कहां पर है तो देखिए अरावली परवतों के जो पश्चिम छेत्र है, वहां से लेकर उत्तर पश्चिम में जो सिंदू के मैदान तक का जो छेत्र है, वहां तक मरुस्तलिय मैदान का विस्तार है, अरावली परवतों के पश्चिम से लेकर उत्तर पश्चिम में सिंदू के मैदान तक ये फैला हुआ है, नेक क्वेशन देखिए, थार का मरुस्तलिय छेत्र कितनी लंबाई में फैला हुआ है, थार का जो मरुस्तलिय छेत्र है, वो कितनी लंबाई में फैला है, वो है 600 km, यानि 650 km लंबाई में है, निर्मित होते रहते हैं, विगठते रहते हैं, तो यह काहाँ पर हैं, यह मरुस्टली चcenter की विशेषता भी है, तो यह कितने उचाई पा जाते हैं, 500 से 377 मीटर, यहाद रखिये गए, यह मीटर में हैं और बागी दोनों योनिट किसमें हैं वो किलो मीटर में हैं, नेक कोश्चन देखिए, थार के मरुस्तली शेत्र में खारे पानी की जीलें कौन सी हैं? नेक कोश्चन देखिए, सरस्वती नदी के अबसे किन खेत्रों में मिलते हैं? थार के मरुस्तली शेत्र में सरस्वती नदी के अबसे स्पाय जाते हैं? तो इसी के साथ आपका ये उत्री भारत के मैदान से समझे जितनी भी कोश्चन थे, वो मैंने इसमें निकाले हैं। भारत के प्राइद इप्य पठार के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत के प्राइद इप्य पठार का फैलाव कितने खेतर में हैं? भारत का प्राइद इप्य पठार जो है, 7 लाग वर किलोमेटर के खेतर में फैला हुआ है। भारत के प्राइदी प्यप्य पठार का आकार किस प्रकार का है? भारत के प्राइदी प्यप्य पठार का आकार जो है, वो किस प्रकार का है? तो हम जानते हैं सबी, तुर्बुज आकार है वो, है ना? तुर्बुज का आकार का है, ना? उल्टे तुर्बुज का आकार का है, नेक कुश्चन देखिए, भारतिय प्रायदीप पठार जो है उसकी ओसत उंचाई कितनी है? भारतिय प्रायदीप ये पठार की ओसत उंचाई है वो कितनी है? तो वो हम जानते हैं 600 मीटर उंचा है अधिकतम ये 1800 किलो मीटर लंबा और 1400 किलो मीटर चौड़ा है ये 1800 किलो मीटर लंबा और 1400 किलो मीटर चौड़ा भी है 600 मीटर इसकी ओसत उंचा ही है नेक कोश्चन देखिए, भारत के किन राज्यों में इस्थित है? भारत के किन राज्यों में है ये? ये दक्षिनी पूर्वी राज्थान से होते होए गुजराथ, जारकंड, मध्यप्रदेश, चतिसगड, औरिशा, महाराष्ट, आंध्रप्रदेश, करनाटक, तमिल और केरल में आंसिक रूप से है ये? केरल के अंदर ये आंसिक रूप से है और बाकी सभी में दक्षिनी पूर्वी राज्थान, गुजराथ, जारकंड, मध्यप्रदेश, चतिसगड, ओरिशा, महाराष्ट, आंध्रप्रदेश, करनाटक, तमिल नाड़ और केरल लगबग भारत के दक्षिन के मैग्जियम हिस्से में भारतिय प्रायदीप्य पठार फैला हुआ है, नेक कोशन देखिए, भारतिय प्रायदीप्य पठार का विस्तार दक्षिन में कहां तक है, भारतिय प्रायदीप्य पठार जो है, उसका विस्तार में दक्षिन कहां तक है, नाम क कैसा बनाता है उल्टा त्रभुज बनाता है कैसा बनाता है उल्टा त्रभुज बनाता है तो जो इसका आधार है वो उत्तर में होगा और उत्तर में है तो उत्तर में जो है विंद्याचल शेणी जो इस त्रभुजाकार प्राइदीपया पठार का आधार बनाता है और जो सी विभाजित किया जाता है, कितने भागों में विभाजित किया जाता है, तो भारती प्राइदी प्टार तीन भागों में विभाजित है, पश्चिमिघाट, पूर्वी घाट और दकन का पठार, चलिए, ने कोशन देखिए, सहयाद्री की पहाडियां किसे कहा जाता है, क्रमि शेनी क्रमिक शेनी का मतलब क्या है ये लगातार है इनका बीच में जैसे क्या है पहाड चलते हैं फिर बीच में गैप आ जाता है ये ना अंतराल आ जाता है फिर चलते हैं फिर अंतराल आ जाता है तो ऐसा नहीं है ये क्रमिक पहाडियां है ये सीधी मलब रेगुलर चल रही ये तो सहाद्री की पहडियां किसे का जाता है, पश्चिमी जो घाट है, उसको सहाद्री की पहडियों का maximum हिस्सा सहाद्री की पहडियां है, तो इसलिए पश्चिम घाट को common तौर पे सहाद्री के पहडियां भी कह दिया जाता है, दक्षिन के जो पठार है का जो पश्चिम क नाराय दक्षिन के पठार का जो पश्चिमी के नाराय वो क्या है सहाद्री की पाहडियां है या पश्चिमी गाट का जाता है और तापती घाटी से कुमारी अंत्रीप तक इसका विस्तार है कहां से कहां तक है तापती घाटी से कुमारी अंत्रीप तक ये सहाद्री की पाहड तरीके से mention नहीं किया है कि किस जगह का हिसा है तो यह आपको पता होना चाहिए निलगिरी की जो पहाड़ियां है भारतिय प्राइदीपिय पठार में किस जगह का हिसा है वो पश्चिमी घाट का है निलगिरी की जो पहाड़ियां है वो पश्चिमी घाट के हिसा है जो आपक प्रायदीफ ये पठार में पश्चिमे घाट की ओसत उचाई कितनी है जेकि ओसत उचाई काफी माइने रखती है एक हजार मीटर है इसकी पश्चिमे घाट की जो ओसत उचाई कितनी है एक हजार मीटर है और ये चीज माइने क्यों रखती है क्योंकि जो पठार की बात करते ह तो इसका मतलब है कि सामाने, इस मतलब से वो उँचा है, ज़र उँचा है तो उसका उसत उचाई के बार में हमें जानकरी होनी चाहिए, तो ऐसी इस्तितियों में हमें पता होना चाहिए कि इनकी उसत उचाई केतनी है, तो पश्ची में घाट की जो उसत उचाई वो एक हजा जो 2650 में मीटर उची बताई जाती है और यह कहां पर है पस्ची में घाट की सब्सकी उची चोटी है अनाई मोडी नेक कुष्चन देखिए भोर घाट थाल घाट और पाल घाट जो दर्रे हैं दर्रे आप जानते हैं आमने पढ़ा है पुशली ग्राश में तो भोर घाट था प्षिमी घाट के दर रहे हैं यह पूर्वी घाट के दर रहे हैं भारत के पूर्वी घाट का विस्तार कहां से कहां तक है तो उत्तर में महानदी से लेकर दक्षिन में निलगी परवत किसका है प्षिमी घाट का है तो उत्तर में महानदी से श्टार्ट होकर दक्षिन में निलगी परवत सट यह पैले होएं यैं यह अक्रमट है श्रयनी है याle इनका जो घाट है जो पाड़िया है चुट चुटी इनके बीच पे अंतराल बहुत आ जाता है क्यों आ जाता है क्योंकि नदियों का बहुत बहुत जो होता है एक्शुल में जो पठार है आपका जो आपका जो मूल पठार है उसका जो धलान है वो सामने तौर पूर्व की द और यह उत्तर में महा नदी से दक्षिन में निलगिरी परवत तक फैला हुआ है पूरवी घाट. Next question देखिए. भारत के पूरवी घाट का विस्तार कितनी लंबाई में हैं? भारत के जो पूरवी घाट है विस्तार कितनी लंबाई में हैं? तो ये लगबग 800 km लंबा है और पूर्वी तट की समानंतर फैला हुआ है जो पूर्वी तट है इस भारत का उसके बिल्कुल समानंतर चल रहा है ये लगबग 800 km है और इसकी औसा तूचाई जो की काफी importance रखती है औसा तूचाई पूर्वी घट की क्या है 600 मीटर है कितनी है 600 मीटर ने कोशन देखिए भारतिय प्राइदी प्यप्य पठार के किस भाग का निर्मान लावा दारवा हुआ है भारतिय प्राइदी प्यप्य जो पठार है उसके किस भाग का निर्मान लावा के द्वारा हुआ है तो हम जानते हैं दकन का पठार है जो वो नावा निर्म यह काफी important है, यह question बहुत बार repeat हो चुका है, काली मिट्टी कापास की फसल के लिए बहुत importance रखती है, तो दक्कन का पठार है, इसके मिट्टी काली पाई जाती है, और क्यों पाई जाती है, क्योंकि यह लावा निर्मित छेतर है, ने question देखिए, भारतिय प्राई दीपिय पठार में स्थित काली मिट्टी किस फसल के लिए सबसे उत्तम मानी जाती है, तो हम अभी इसके बारे में बात ही कर रहे थे, कापास की जो फसल है उसके लिए सबसे उप्यूक्त मानी जाती है, काली मिट्टी और यहां कापास की फस काफी मात्रा में की जाती है. ठीक है? चलिए नेक कोशन देखिए दक्कन का पठार कितने शेथतफल में विस्तारित है? दक्कन का जो पठार है वो कितने शेथतफल में है? दक्कन का जो पठार है वो लगवा 5,000,000 P freak किलोमेटर छेतर में फैला हुआ है लगवा 5 लाक बर किलोमेटर में दकन का पठार फैला हुआ है नेक कोश्चन देखिए दकन का पठार भारत के किन राज्यों में विस्तारित है दकन का पठार भारत के किन राज्यों में है तो वह है आप जानते हैं दक्षणी पूर्वी र अवसत मीतर है। नदियां सामनें निसान में भाव रखती है। क्योंकि सामने तर नदियां कहां बहती है पूर्दिशा की ओर ही बहती है तो इस वज़े से इसका पूर्दिशा की ओर वहाव है पूर्दिशा की ओर नदियां सामने तर पर बहती है क्योंकि ढ़लान इसका इसी तरफ है नेक कुशन देखिए, चतिसगड का पठार, मैसूर का पठार, रॉयल सीमा का पठार, तेलंगना का पठार, भारतिय प्रायदीप्य पठार किस भाग का हिस्सा है? यह जो पठार हैं, चतिसगड का पठार, मैसूर का पठार, रॉयल सीमा का पठार, तेलंगना का पठार, यह भारतिय प्रायदीप्य पठार के किस भाग का हिस्सा है? किस जगह का हिस्सा है तो हमें हमें पता है ये सारे दक्कन का पठार के हिस्से हैं जिनको नदियों ने अलग-अलग टुक्डों में बाट दिया है दक्कन के पठार को जब नदियों के दौरा अलग-अलग हिसों में बाढ़ दिया गया, इस वज़े से इन पठारों को अलग-अलग रूप में जाना गया जैसे परेटेनिस्थल हैं भारत के किस भोगलिक भाग का हिस्सा है पंचमडी, महाबलेश्वर, उडगमंडम जैसे उटी भी कहा जाता है ये परेटेनिस्थल जो हैं भारत के किस भोगलिक भाग का हिस्सा है तो हम जानते हैं ये भारतिय प्राइदी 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 प्राइद पर व्रक्षों के वन पाये जाते हैं मानसुनी वन होते हैं तो इसी चेप्टर में जो नेक्स पार्ट वो है आपका अब समुद्र से समुद्र तटिया मैदां जो है आपके और समुद्र जीप वह है और उसके बाद हम ब्राज़िसान के ब्यारें में बी बात करेंगे तो अब ही आपका एक चप्टर थोड़ा सा और बाकी is भारत का दक्षिंतम बिंदू कॊन सा है भारत का दmee पड़ाइन्दरा इनकोन काँ से न कौपर के दिपशन कोबार हैां उसमें ग्रेटblackले मिन्ड़िंदु का जाता है इनकोन है, नेक क्वेशन देखिए, भारत के मुख्य दीप समू कौन से हैं, आपको पता होना चाहिए, तो अंडबान निकोबार, लक्षे दाफ और श्री हरी कोटा दीप समू में कितने दीप हैं, अंडबान निकोबार दीप समू में कितने दीप हैं, तो लगभग इसमें 265 दीप हैं, और ये कहां पर हैं, अंडबान निकोबार दीप समू है कहां पर, ये कहां पर हैं, बंगाल की खाड़ी में स्थित है, नेक क्वेशन देखिए, अंडबान निकोबार दीप समू मुख् बहुमी से कितनी दूरी पर इस्थित है भारत की जो मुख्य बहुमी है उससे कितनी दूरी पर इस्थित है अंडबान निकोबार दीप समूहूं के किनारों पर कौन से व्रक्ष बहुतायत में पाये जाते हैं कौन से पाये जाते हैं सुन्दरी व्रक्ष आपने सुन्दर वन डेल्टा का नाम भी सुना होगा सुन्दर वन डेल्टा का है जो गंगा परमपूत्र के जो बनाता है डेल्टा वहां सुन्दर वन डेल्टा कहते हैं उसको क्यों कहते हैं क्योंकि वहां सुन्दरी व्रक्ष प यह कोईसा थे उतरी अंद्बान, निकोभारदीप समु के बढ़े दीप हैं, बेरान और रूथ लेंट के अलावा, ंड़वान दीप समु किस दिसां में वग किती दूडि परस्तित है? अंड़मान दीप समू से अगर देखा जाए तो नीकोबार दीप समू एक तो किस दिशा में पढ़ता है और कितनी दूरी पर है ये तो ये अंड़मान नीकोबार से जो नीकोबार दीप समू है वो दक्षिन में पढ़ता है और 128 km अंड़मान दीप से दूर है अंडवान दीप से किता दूर है दीप समू से किता दूर है ये 128 km दूर है और किस दिशा में है दक्षिन दिशा में है ये निकोबार दीप समू है नो चलिए नेक कोशन देखिए निकोबार दीप में मुख्य दीप है निको बार दीप में जो मुख्य दीप हैं वो पन कौन से हैं वो आपको पता होना चीए कार निको बार, कामो रटा, तेलान चंगा, तरासा, लिटल निको बार और ग्रेट निको बार कार निकोबार, कामो रटा, तिलान चांग, तरासा, लेटल निकोबार और गेट निकोबार, गेट निकोबार में आपका इंद्रा पॉइंट भी है, है नो, चले, नेक कोश्चन देखिए, लक्षे दीप कितने दीपों का समू है, लक्षे दीप जो दीप समू है, वो कितने तो ये लगववववव 25 दिपों का दिप समुए भारत के पतिसमितर के पास अरव सागर में मुंगे के दीप है यह सारे, किसके हैं? मुंगे के, मुंगा एक प्रिकार का जलिये लख़ी मान लीजिए इसको, तो यह वहां पर पाए जाते हैं, भारत के पत्शिमितर पास लगबग 109 वर्ग किलोमेटर चेत्र में ये पहला हुआ है जो 25 दिपों का जो दीप समू है ये 109 वर्ग किलोमेटर चेत्र फ़ल में पहला हुआ है नहीं कोशन देखे अमन्दीवी और कन्ना नौर दीपों के मद्दे विभाजक रेखा है अमन्दीवी और कन्ना नौर दीपों के मद्दे विभाजक रेखा है क्या है विभाजक रेखा 11 डिगरी उत्री अक्षांस से ये विभाजित होते हैं ये कहां पे हैं ये लक्षे दीप में हैं लक्षे दीप में 11 डिगरी उत्री अक्षांस से इसके 11 डिगरी उत्री अक्षा जाता है और उत्तरवाले को क्या का जाता है अमन दी भी का जाता है और विभाजित कौन करता है गयारे डिग्री उत्तरियक्षांसे इसको विभाजित किया जाता है ने कुशन देखिए ये जो मुखे दीब है चिर्बैनियानी, बेरमागौर, कल्पेनी और मिनी कोई आदी, नेक कुष्ण देखिए, राइस्थान की अक्छान्सिय भौगौलिक इस्थिति क्या है, जब आप राइस्थान से संमधित कोई पेपर दे रहे हैं, तो आपको उसके अक्छान्सिय भौ बहुगलिक इस्थिती के बारे में जरूर जानकारी होनी चाहिए तो राजिश्तान की देशांतर इबढ़र इस्थिती क्या है तो Si 98ग उस्थिति से लेकर 78 डिग्री 17 मिनिट पूरवी देशांधर, 59 डिग्री 30 मिनिट से लेकर 38 डिग्री 17 मिनिट पूरवी देशांधर नेक क्एचन देखें तो कितना है है यह? यह 8,69 किलो मिटर, आठ 100,89 किलो मिटर यह फैला हुआ है नेक कुशन देखिए, राइस्थान का उत्तर से दक्षिन तक भौवलों की विस्तार कितना है, कितना है ये, 826 किलोमीटर विस्तार है ये, उत्तर से दक्षिन तक कितना पहला हुआ है राइस्थान, 826 किलोमीटर नेक कुशन देखिए, राइस्थान कितने छेत्रफल में विस्तारित है, तो कितने छेत्रफल में विस्तारित है ये, 3,42,249 वर किलोमेटर में फैला हुआ है, 3,42,249 वर किलोमेटर छेत्रफल है राइस्थान का, नेक कुशन देखिए, राइस्थान का छेत्रफल भारत के छ पूतल शेत्रफल है उसका कितना पृतिसद है ये तो ये दस पॉइंट तीन पृतिसद है यो और ये भारत का सबसे बड़ा राज्य भी है राइस्थान जो है भारत का सबसे बड़ा राज्य है और ये भारत के पूरे शेत्रफल का मातर दस पॉइंट तीन पृतिसद है नेक 70 km लंबी जो सीमा रेका है वो राइस्थान से सकी हुई या इंतराष्टी सीमा जो पाकिस्तान से बनती है नेक क्योशन देखिए राइस्थान के उत्तर में सीमा किन राज्यों से मिलती है राइस्थान में पूर्व में सीमा किन राज्यों से मिलती है तो पूर्व में कौन-कौन से राज्य है उत्तर प्रदेश और मद्यप्रदेश है ना चलिए नेक कोईशन देखिए, राहिस्थान के दक्षिण में सीमा में कौन से राज्य मिलते हैं, राहिस्थान के दक्षिण में जो सीमा किन राज्यों से मिलती है, तो वो हैं गुजरात और मद्यप्रदेश, देखिए मद्यप्रदेश इसके पूर में भी पढ़ता है और ये जगे पर यह लगती है, तो इसलिए इसको दक्षिन सीमा में भी इसकी सीमा मिलती है, इसलिए इसको दोनों जगे सम्मिलिक के आ गए, गुजरा तो मदर पतेस कहा है, दक्षिन सीमा में लगने वाले राज्ये हैं, नेक कोईशन देखिए, भारत की जणगर्णा 2011 के अनुसार राजस्थान की जणसंक्या कितनी है, भारत की जणगर्णा 2011 के अनुसार राजस्थान की जणसंक्या कितनी है, तो कितनी है जणसंक्या, 6 करोड 85,484,437 वेक्ती जणगर्णा के अनुसार थे, 6 करोड 85,484,437 वेक्ती निवास करते थे राजस्थान में जणगर्णा 2011 के अ नेक कुश्चन देखिए, भारत की जंगर्णा 2011 की अनुसार राजस्तान का जंसंक्या घनतर पर कितना है? नेक कुश्चन देखिए, राजस्तान में सेट्रफल की दरष्टी से कौन सा जिला सबसे छोटा है? राइस्थान में छेत्रफल की दस्टी से कौन सा जिला सबसे छोटा है देखे ये question बहुत बार repeat हो चुका है और ये इसके आने की हमें से संभाव ना वनी रहती है तो ये आपको पता होना चाहिए सबसे छोटा जिला कौन सा धौलपूर है राइस्थान को जो सबसे छोटा जिला है छेत्रफल की दस्टी से वो धौलपूर है इसी तरह ना question देखे राइस्थान में छेत्रफल की दस्टी से कौन सा जिला सबसे बड़ा है कौन सा जिला सबसे बड़ा है तो देखिए जन्सक्या गनत भी सबसे कम है जैसल मेर का और ये छित्फल की दस्टी से भी बहुत बड़ा है जैसल मेर तो जैसल मेर राइस्तान का छित्फल की दस्टी से सबसे बड़ा जिला है नेक कोश्चन देखिए राजस्तान को प्रसासनिक आधार पर कितने संभागों में बाटा गया है यह बहुत ज़्यादा इंपोर्टन कोशन है और यह आपको बकाइदा इन संभागों के नाम भी याद होने चाहिए तो राजस्थान को कितने प्रसासनिक आधार पर कितने आज समभागों में बाटा है साथ समभागों में बाटा है कौन-कौन से जैपूर, अजमेर, बिकानेर, जोध्पूर, उदैपूर, कोटा और भरतपूर कौन-कौन से हैं यह आपको याद होने चाहिए जैपूर, अजमेर, बिकानेट, जूदपूर, उदैपूर, कोटा और भरतपूर ये साथ संभाग हैं इन से सम्मदित बहुत बार कोशन आते हैं तो ये आपको निच्छी दूप से याद होना चाहिए नेक कोशन देखें राइस्थान को प्रशासनिक आधार पर कितने जिलों में बाटा गया है राइस्थान को प्रशासनिक आधार पर कितने जिलों में बाटा गया है देखें प्रशासनिक आधार सब्द से आप बिल्कुल भ्रमिक में तो हुएगा इसकारत यही है कि राइस्थान को कितने जिलों में बाटा गया है तो हम जानते हैं राइस्थान में 33 जिले हैं तो राइस्थान को प्रसासनी का अधर पर 33 जिलों में बाटा गया है नेक कोशन देखिए राइस्थान को प्रशासनी का अधर पर कितने तहसिलों में बाटा गया है देखिए तहसिलों की संक्या भी कई बर मुझ ली जाती है तो इसको भी आपको पता होना चाहिए राइस्थान की प्रशासनी का अधर पर कितने तहसिल है ये 244 तहसिलों में बाटा गया है, राइस्थान को 244 तहसिलों में बाटा गया है, राइस्थान के उत्तर पश्रिम का अधिकांस भाग किस सागर का अवसेस माना जाता है, उत्तर पश्रिम का अधिकांस भाग जो है, वो किस सागर का अवसेस माना जाता है, कौन सा ऐसा सागर जो वहां पे था लेकिन अब नहीं है तो कि सागर का अफसेस है वो टेथिस सागर का अफसेस को माना जाता है नेक कुश्चन देखी राइस्थान के किन जीलों को टेथिस सागर के अफसेस के रुपे माना जाता है राइस्थान में जो जीले हैं कुछ जीले हैं जिनको कहा जाता है ये 33 सागर के अफसेस हैं तो ये कौन से जीले हैं जिनको 33 सागर के अफसेस के रुप में माना गया है वो हैं सांभर, डेडवाना, पचपदा, लून करण सर ये जो जीले हैं ये सारे क्या हैं खारे पानी की जीले हैं और इसी वज़े से इसको टेष्टी सागर के अफसे इसकी रुप में माना जाता है सांभर, टेट बाना, पचपदा, लूंग टरन सर ये सबी क्या हैं ये खारे पानी की जीले हैं नेक कुशन देखिए, विस्व की प्राचींतम परवशंकला कौन सी है, देखिए ये कुशन ये बहुत रिपीट हो चुका है, बहुत जगह आ चुका है, तो ये कुशन मेरी साब साब सभी को बताओगा, हमारी जो अरावली परवतमाला है, जो राइस्थान को बीच में से न बहा जाता है, राइस्थान में एक ऐसी स्ट्रेक्चर प्राकरतिक आकरती है, जो की जल विभाजक है, मलब राइस्थान को दो भागों में बाढ़ देती है, आप बहात अंत्र को दो भागों में बाढ़ देती है, कौन सी है, तो हम जानते हैं वो अरावली परवतमाला ही ह अरावली परवत माला राईस्थान को दो भागों में विभाजित कर दीती है अब वहत अंत्र को दो भागों में विभाजित कर दीती है इसलिए से मुखे जल विभाजक जो है वो प्राकृति काकृति है यह अरावली परवत माला और यह मुखे जल विभाजक भी है नेक कोशन देखिए, राइस्थान को भागौलिक आधार पर कितने भागों में बाटा जाता है, तो कौन-कौन से आख भाग हैं, इसको पांच भागों में बाटा जाता है, पस्छिम मरुस्तलिय प्रदेश आ जाता है, आपका अर्द सुस्क प्रदेश है, अरावली प्रदे अर्दसुस्क प्रदेश, रावली प्रदेश और मरुस्तलिय प्रदेश यह जब पांच भागों में राइस्थान को सामने तौर पर बाठा जाता है नए कोशन देखिए राइस्थान के भागोलिक विभाजन के आधार पर सबसे बड़ा भागोलिक चेता है जो हमने अभी पांच टाइप के जो छेत्र हमें वरगी करत किया राइस्थान के भागोलिक भाग को तो उसमें सबसे बड़ा भाग कौन सा आता है तो वह है पश्री मरुस्तलिय वो राइस्थान के सबसे मुख है, भाग है, सबसे बड़ा भाग है। Next question देखें, राइस्थान के पश्रिमी मरुस्तलिय प्रदेश को कितनी समानांतर पेटियों में विभाजित किया गया है। तो कितनी हैं यह, मरुस्तले प्रदेश, जो बालुका और इस्तूप हैं, जिसमें बांगर और राही, यह तीन समानांतर पेटियों हैं। जाते हैं बांगर जिसमें रेतीली मिट्टे के मेदान पाए जाते हैं जली नाँ कोशना देखिए राइस्थान के पश्चिमी मरुस्व भाग की उचाई कितनी हैं राइस्थान के पश्चिमी मरुस्थली भाग की जो उचाई है औस्तन उचाई देखी जाती है तो वो कितनी है तो आस्तन 150-300 मीटर उचा है यह राइस्थान के पश्चिमी मरुस्थली भाग में पाई जाने वाली कटकों को इस्थानी भासा में क्या कहा जाता है रायस्थान के पस्चिमी मरुस्तलिय भाग में पाई जाने वाली कटकों को इस्थानिय भासा में क्या कहा जाता है कटक क्या है कटक क्या है जब धरातल या धर्ती पे या भूमी में जब पानी के वज़य से कटाव आ जाता है और जब कटाव थोड़ा बड़ा हो जाता है उनको कटक कहा जाता है तो इन कटकों को इस्थानी बासा में क्या कहा जाता है तो उसको कहा जाता है धोरे धोरे ये question important है राइस्थान के पश्चिमी मरस्तलिय भाग में पाई जाने वाले जो कटक हैं तो वह हैं आपके जैसलमेर, विकानेर, जोधमूर और बार्डमेर, जैसलमेर, विकानेर, जोधमूर और बार्डमेर जो जिले हैं ये वोग है पश्चिमी मरुस्तलिय भाग में आते हैं 25 cm की वर्षा रिखा निर्मित होती है, यह है पूरी भाग में, कहां होती है यह, पूरी भाग में, नेक क्वेशन देखिए, राहिस्तान के 800 को प्रदेश में किस दिशा में 25 cm की वर्षा रिखा निर्मित होती है, देखिए 800 को और आपका पश्री मरुस्त लिपर दोनों के अ इस बात का आप ध्यान रखेगा, इसमें गन्फ्यूज मत होईएगा नेक क्वेशन देखें राइस्थान के अर्दोसुस्क प्रदेश का फैलाव कहाँ कहाँ है? तो ये अरावली परवत्माला के पश्चिम से उत्तर पूरूर से दक्षिन पश्चिम तक है अर्दोसुसक प्रदेश का फैलाव नेक वेशन देखें राइस्थान के अर्दोसुसक प्रदेश की ओस्टन उचाहि एक informally तो देखें आपने जब देखा था पश्चिम मरुस्टा लिसे थे की तो वह 1500 से 300 मिटर उचाहिए था 300-400 मीटर उचा है नैक क्वेशन देखिए राइस्थान के अर्दसुस्क पर देश में मूलताह कौन से जिले आते ही यहाँ आर्दसुस्क प्रदेश के नेकक क्वेशन देखिए राइस्थान के आंत्रिक अपपा छेत्र को क्या कहा जाता है राइस्थान का जो आंत्रिक अपपा छेत्र है यानि घुमी के अंदर जो जल पहता है उस प्रवाद छेत्र को क्या कहा जाता है तो उसको क्या कहा जाता है बांगर कहा जाता है उस समांतर पेटी का नाम क्या था? बांगर और ये क्या है? बांगर इसमें डै इस बात में confuse मत होगenda कर रिया रेली मिट्टी कैं मीदान पाए जाता है तो बांगर और बांगर में confuse मत होगenda नेक क्वेशन देखिए, राइस्थान के अर्दसुस्क प्रदेश में मूलता है उप प्रदेश हैं, उप प्रदेश क्या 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 लाते हैं, लूनी बेशिन, सिखावटी भाग, नागौरी उच्च भूमी और गगर का मैदान, ये क्या हैं, ये राइस्थान के अर्दसुस प्रदेश में उप्रदेश की तोर पे देखा जाता है इनको लोनी बेसिन, सिखावटी भाग, नागौरी उच्छ भूमी वे गगर का मैदान नहीं कोशन देखिए किसे आडा वाला पहाड कहा जाता है ये कोशन काफी इंपोर्टेंट है ये आ सकता है किसे आडा वाला पहाड कहा जाता है आडा वाला पहाड किसे कहा जाता है हमारी अरावली को ही आडा वाला पहाड कहा जाता है नहीं कोशन देखिए अरावली का विस्तार कितनी लंबाई में है अरावली का जो विस्तार है वो कितनी लंबाई में है बचों नेक क्सटन देखें अरावली की सर्वो चोटी वह कौन सी है और कितनी उची है तो अरवली की जो सर्वो चोटी है, वो गुरू सिखर है, जो 1722 मीटर उची है, और गुरू सिखर उसको नाम है, कौन सी जिले में है ये, सिरोही जिले में माउंट आबू के पास इस्तित है, नेक कुछन देखें, James Kendall Todd ने किसे संतों का सिखर कहा है देखिए इस टाइप के जो questions होते हैं न बचों ये काफी repeat होते हैं या फिर ये बार बार आने कि इनकी संभावनाएं होती है तो ये question नहीं देखा गया है लेकिन ये काफी importance रखता है ये आ सकता है और बहुत जल्दी किसे ने किसे एक्जाम में आएगा तो हो सकता है आपके रीट के एक्जाम में ही आजए तो इस टाइप के questions पर थोड़ी measure ज्यादा रखिएगा जेम्स कंडल टॉड ने किसे संतों का सिखर कहा है तो किसे कहा है गुरू सिखर जो हमारे जायसान में सबसे उचा भी है रावली परवश रंखला ये अरावली ये हिमाले चेत्र और नीलगीरी परवश यानि भारत के जो उत्तर से लेकर दक्षिन तक का जो इस्थिति है उसम तो ये संतों का सिखर भी कहा है जेम्स कंडल टॉड ने ने कुशन देखी अरावली को भौगवली का अधार पर किस प्रकार बाटा गया है तो हम जानते हैं उत्तर पूर्वी पहाड़ी मध्य अरावली मेवाड की पहाड़ियां जिसको भौराठ का पठार भी कहते हैं और आबू परवत इन रूप में इसको बाटा गया है ने कुशन देखी राइस्थान के पूर्वी भाग में मुखेता कौन से बेशन सामिल है राइस्थान का जो पूर्वी भाग में उसमें मुखेता कौन से बेशन है तो वो है चंबल बेशन की निमन भूमी और बनास वै माह यहां पर मुक्यत हैं next question देखी रायश्चान के पूरी लाग में पाई जाने वाले बाढ़ के मैदान नदी, कगार, बीहर वे अंतवसरीता हैं अंतवसरीता हैं किस नदी भीहर का हिश्चा है देखे आपने देखा हो गा जो बाड के मैदान हैं ये तो किसी भी नदी कागार बीहड आपने चंबल के बीहड बहुत सुना होगा ये सब्द आपने बहुत सुना होगा तो बीहड किस के हैं बीहड क्या है ये जंगली छेत्र हैं जो नदी के कटाब से निर्मित हो जाते हैं तो बाड के मैदान नदी का अगार, बीहर और अंतिसरीता हैं, चंबल के बीहर आपको पता है, फिर मों में भी आते हैं, चंबल के बीहर है न, चादि नहीं कुशन देखिए, बनास विशिन को किन दो भागों में वर्गीकरत किया हुआ है, बनास विशिन को किन दो भागों में वर्गीकरत किया हुआ है तो बनास बेशिन को जो हैं, दो भागों में हैं, मालपुरा करॉली मैदान और मेवाड का मैदान बनास बेशिन को दो भागों में वर्गी करतिया है, मालपुरा करॉली का मैदान और मेवाड का मैदान नेक कोशन देखिए किस नदी के मैदान को चपन का मैदान कहा जाता है चपन का मैदान किस नदी के मैदान को चपन का मैदान कहा जाता है यह आप जानते हैं यह हिश्टिक हिसाब से भी काफी इंपोर्टेंस रखता है यह कोशन तो इसका आंसर आपको पता होगा, माही नदी के जो मैदान है, उसको इचपन का मैदान कहा जाता है, माही नदी के मैदान को ही क्या कहा जाता है, चपन का मैदान कहा जाता है, ने कुशन देखिए, दक्षणी पूर्वी पठारी प्रदेश को किन अन्य नाम से जाना जाता है जक्षणी पूर्वी पठारी जो प्रदेश है राइस्थान का उसको किस अन्य नाम से भी जाना जाता है तो आप जानते हैं इसको हाड़ोती का पठार भी कहा जाता है हाड़ोती का पठार इसको कहा जाता है ने कोशन देखे, हाडोती का पठार किन जिलों में विस्तारित है, हाडोती का जो पठार है, ये किन जिलों में है ये, ये बारा, भूंदी, कोटा, जालावार्ड, ये चार्ड जिले हैं, इसके अंदर हाडोती का पठार का छेतर है, बारा, भूंदी, कोटा और दक्षनी पूर्वी पठारी प्रदेश में किस प्रकार के मिट्टी पाई जाती है? दक्षनी पूर्वी पठारी या हड़ोती का जो पठार है उस प्रदेश में किस प्रकार के मिट्टी पाई जाती है? तो वो है काली मिट्टी. इस छेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है. नेक कोशन देखिए दक्षनी पूर्वी पठारी विर्देस में मुक्य नदी कौन सी है दक्षनी पूर्वी जो पठारी विर्देस है उसमें सबसे मुक्य नदी कौन सी है तो वो है चंबल नदी यहाँ इस चेतर में सबसे मुक्य नदी चंबल नदी है नेक कोशन देखिए चंबल नदी पर निर्मित भैसरोडगर के निकट जलपरपात किस नाम से जाना जाता है ये कोशन आ चुका है और ये important भी है तो इस प्जात का धान रखिएगा चम्मल नदी पर जो निर्मित भैंस्रोडगर्ड के निकट जो जलपरपाद है वो किस नाम से जाना जाता है तो आपको पता होना चाहिए वो छूलिया जलपरपाद है कौन सा है वो छूलिया जलपरपाद है नेक क्वेशन देखिए उपर माल किसे कहा जाता है तो उपर माल क्या है बहेंस रोडगर्ड और विजोलिया के मद्धे जो पठारी भाग है उसको क्या कहा जाता है उपर माल कहा जाता है बहेंस रोडगर्ड और विजोलिया के मद्धे पठारी जो भाग है उसको क्या कहा जाता है उपर माल कहा जाता है. नेंक कुछन देखिए. बारा वैं कोटा में कांपिये बिशिन का नर्मान किन नदियों दोरा हुआ है. तो किन नदियों दोरा हुआ है? चमबल और सहेख नदियां जो हैं. पारवती ओर KALYYCHIN इन नदियों हुआ है, नेक कोशन देखिए, बारावे कोटा में काप्य बिशिन भाग में कौन सी पहाड़ियां इस्तित हैं, यह जो काप्य बिशिन है, इसमें कौन सी पहाड़ियां इस्तित हैं, तो इसमें हैं मुकंदरा वे बूंदी की पहाड़ियां, मुकंदरा देखिए, बूंदी बारा और कोटा की मद्द्ध है लेकिन पहाडियां कुंसी हैं बूंदी की पहाडियां है नुकंद्रा की पहाडियां है तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है इसमें आप कंफ्यूज ना होईएगा तो बच्चों इसे के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाग क्लास 9 का चैप्टर नुमर 13 और इस चैप्टर का नाम है भारत की नदियां में जीलें जिसमें हम राइस्थान की बारे में भी बात करेंगे तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं कोशन पर किन भागों में वर्गी करत किया जाता है जम सभी जानते हैं इनको तीन भागों में वर्गी करत किया जाता है हमाले की नदियां जिसे उत्तर भारत की नदियां भी कहा जाता है दूसरा है प्राइडी पिये नदियां जिनको दक्षिन भारत की नदियां भी कहा जाता है और तीसरा है आपका आंतरिक अपवाह वाली नदिया, यहीं हिमाले नदिया, प्राइदीप्य नदिया और आंतरिक अपवाह वाली नदिया, ठिक है? आपकी सिंधू गंगा और ब्रह्मा पूत्र, जब्सावर्गा僅 केийम तो इसी कैया थारपेश तीन भागों में वर्गिक्रत किया जाता है, नएक कोशन देखी, सिंधु नदी की मुख्य साहिक नदियों के नाम क्या है सिंधु नदी जो है उसकी मुख्य साहिक नदिया कौन सी है तो इसकी पांच साहिक नदिया मुख्य थे है सतलज, ब्यास, चिनाव, रावी और जहिलम ये पांच नदिया है जो मुख्य नदियां है सिंधू नदि की साहे नदियों के तौर पर नहीं कोश्चन देखिए सिंधू नदि का जल ग्रेहन छेतर कितना है जो जल ग्रेहन छेतर है वो कितना है तो देखिए इसका आंसर है लगबग 11,00,000,000 वर किलोमेटर है नगबग 11,00,000,000 वर किलोमेटर इसका जल भराव छेतर है जल ग्रेहन छेतर है और इसका 3.25,000,000 वर किलोमेटर छेतर भारत में है बाकी हिस्सा जो है वो पाकिस्तान के अंदर आता है नहीं कोश्चन देखिए सतलस नदि का उदगम इस्थल कहां से है इसका उदगम कहां से है, इसका उदगम कहां से हो रहा है, कहां से वो स्टार्ट हो रहा है उसके उपर कोई डैम बगरा बनाया हुआ है या नहीं है इसके उपर और कोई प्रोजेक्ट तो नहीं चल रहा है तो ये दो चीज़ें बहुत ज़गा इंपॉर्टेंट है तीसरी जो बात करते हैं तो किसी भी नदी की सहिक नदी कौन सी है कौन सी नदी किस में गिर रही है इस चीज़ का बहुत मैटर करता है तो आपको ये दो तीन चीज़ें आपको याद रखी है next question देखी, भाकडा नागल बांध किस नदी पर वह कहा निर्मित किया गया है, भाकडा नागल जो डैम है आपका, वो किस नदी पर वह कहा निर्मित किया गया है, तो देखी, 17 नदी पर बनाया है, पंजाब में रोपड के पास, 17 नदी पर पंजाब में रोपड के पास बनाय गया है, 10th class में और आप उसको details को देखने को मिलेगा इसके में, तो भाकडा नागलबान जो है, 17 नदी पर पंजाम में रोपड के पास निर्मित किया गया है, ने question देखिए, 17 नदी किस नदी से मिलते हुए सिंदू नदी में गिरती है, 17 नदी जो है, वो किस नदी से मिलते हुए हिंदू नदी में गिरती है, ने question देखिए, जेलम नदी के किनारे कौन सा प्रिसिद नगर बसा हुआ है, तो हम जानते हैं, श्री नगर जो है, वो जेलम नदी के किनारे बसा हुआ है, जो एक परेटन स्थल के तोर पे भी या परेटन सहर के तोर पे भी जाना जाता है जेलम नदी के किनारे कौन सा नगर है श्री नगर बसा हुआ है यह ना नेक क्वेशन देखिए गंगा नदी का उद्गम किस इस्तान से है गंगा नदी जो है उसका उद्गम किस इस्तान से है तो वो गंगोत्री हिम नद से है गंगा गंगोत्री सब से ही है तो गंगोत्री जो हिमनद है, हिमनद क्या होता है? हिम की नदी यानि बर्फ की नदी हिम यानि क्या होता है? дук हिमनद से गंगोत्री हिमनद है वहां से गंगा नदी का उद्भव है next question देखे कि देव प्रियाग नामक इस्थान पर किन जलधाराओं के मिलन से गंगा का उद्भव होता है यह देव प्रियाग नामक इस्थान पर मिलती है किस प्रिशिद सहर के निकट गंगा मैदानी भाग में प्रिविस्ट करती है जिस प्रिसिद्ध सहर के निकट गंगा मैदानी भाग में प्रिविस्ट करती है तो देखिए या फिर यह कहा जा सकता है जो गंगा मैदानी भाग में प्रिविस्ट करती है तो सबसे प्रिसिद्ध जो सहर निकट बसा हुआ है वो कौन सा है, तो वो आपका हरी द्वार है, जिसको पूरे भारत में बहुत अच्छे से जाना जाता है, किसी भारत में नहीं भार भी इसको जाना जाता है, तो कौन सा प्रिसित नगर है ये? हरी द्वार है, जो गंगा जब मैदानी भाग में प्रिस करती है, तो हरी द्वार और इसका उद्भव कहां से यम्नोत्री से है देखो गंगा का गंगोत्री से यम्ना का यम्नोत्री से है यम्नोत्री क्या है हिम्नद याद रखिए यह क्या है हिम्नद है ठीक है यानि बर्फ की नदी कही जा सकती है तो गंगा की मुख्य साहिक नदी कौन सी है यम्ना नेक विंधाचल से जो आती है जो नदिया वो कौन कौन सी है जो यमना में मिलती है तो वो है आपकी चंबल, बेतवा और केन ये मुख्य नदिया है और भी छोटी-छोटी काफी नदिया होती है लेकिन हम मुख्य के बारे में बात करा हैं तो चंबल, बेतवा और केन ये निकट गंगा में घर जाती है या फिर यह क्या कहता है गंगा इंञना को पूसकि क्या ह Katherine गंगा उम्णा के संगम इस्दल को क्या कहा जाता है जयाँ वह इसको क्या कैते हैं तो उसको अजाता है संगम इस्दलagu या प्रियाग उसको क्या कहा जाता है संगम या प्रिया कहा जाता है उसको नेक कॉशन देखिए उत्तर दिशा से कौन सी नदिया गंगा में गिरती है उत्तर दिशा से कौन सी नदिया गंगा में गिरती है तो कौन सी है राम गंगा, गोमती, घागरा, गंडग, कोसी और महननदा इसा से नदियां गंगा में गिरती हैं। गंगा की जो साहिक नदियां उसके लिए एक छोटा सा ट्रिक भी है, जो मैंने आपके लिए बनाया था। गंड़क पहने घागरा, गंगा राम की मौसी, दामोदर सौनले कहत है, महाननदा गोमती है कई कोसी। तो देखें, गंड़क, घागरा, राम गंगा, दामोदर, सौन, महाननदा, गोमती और कोसी, यह सभी क्या हैं, यह गंगा की साहिक नदियां हैं। तो इस चीज़ को आप लिख सकते हैं सुनकर, नेक कोशन देखिए। दक्षिन देखिए, कौनसी मुख्य नदि गंगा में गिरती हैं। नेक कोशन देखिए, किस प्रिसिद स्थान के निकट गंगा, बांगला देश में प्रिवेश करती हैं। तो हम जानते हैं, फरक्का के निकट वो बांगला देश में प्रिवेश करती हैं। नेक कोशन देखिए, हुगली नदी किस मुख्य नदी की साखा है। यह गंगा नदी की हैं। गंगा नदी जो है, वो जो ब्लास्ट हिस्से में आती है, जो बंगाल की खाड़े में गिरती हैं, तो उससे पहले वो कई साखां में बदल जाती है। कुछ टुक्रों में बद जाती है, तो उन्हीं में से एक जो साका है वो है भूगली नदी, तो गंगा नदी किस मुखे नदी की साका है, गंगा नदी की है, गंगा और इसको मैंने आपको रसकाइब भी किया है, कि गंगा की साका हुगली के रूपे पश्चिम बंगाल में उ बांगला देश में गंगा की साखा से निर्मित नदी को किस नाम से जाना जाता है? बांगला देश में गंगा की साखा से निर्मित नदी है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो वो पद्मा नदी है. पद्मा भी जो जैसे हुगली है वैसे ही पद्मा भी गंगा की एक साखा ह तो पद्मा नदी क्या है बंगला देश में गंगा की साखा से निर्मित नदी को पद्मा नदी की रूप में जाना जाता है नेक कोशन देखिए पद्मा नदी किस प्रिशिद नदी के साथ मिलकर डेल्टा का निर्मान करती है पदमा जो नदी है, वो किस प्रिसिद नदी के साथ मिलकर डेल्टा का निर्मान करती है, तो हम जानते हैं, ब्रह्म पुत्र नदी के साथ मिलकर ये डेल्टा का निर्मान करती है, और बांगलादेश में इसका संगम होता है, ये जो ब्रह्म पुत्र और पदमा जो मिलती है, इसके अंदर मिलती है इस बात का आप याद रखेगा नहीं क्वेशन देखिए पनमा नदी वे ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा निर्मित डेल्टा किस नाम से जाना जाता है ये काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि जब इस क्वेशन को घुमा कर पूछा लिए जाता है कई बा यहां पद्मा प्रह्मपुत्र डेल्टा नहीं का जाता है ये गंगा प्रह्मपुत्र डेल्टा है और इसको सुंदर्वन डेल्टा के नाम से भी जाना जाता है तो पद्मा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के निलने से कौन सा डेल्टा बनता है गंगा ब्रह्मपुत्र ड सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है विसुका सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है तो देखिए हम जानते हैं सुन्दरवन डेल्टा ही विसुका सबसे बड़ा डेल्टा है सुन्दरवन डेल्टा क्या है गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है ना नेक क्वेश्चन देखिए ब्रह पुत्रा को उद्गम से किस नदी के नाम से जाना जाता है। कहा जाता है, next question देखें, ब्रह्मपुत्र नदी की मुख्य सहायक नदियों के नाम क्या है, ब्रह्मपुत्र नदी जो है, उसकी मुख्य सहायक नदियों के नाम क्या है, तो वो है आपकी भारेली, सवनसरी, मानस, जो दाइयों और से मिलती हैं, दिबांग और लोहित हैं, ये भी दाईयों और से मिलती है लेकिन ये दिबांग और लोहित ऐसी नदियां है जो उल्टे से आकर मिलती है ब्रह्मगुत्र में है ना और कपिल धन्षरी और बुरी दिहिंग देखे बुरी दिहिंग भी लिखा हुआ है इसका नाम है ना तो दोनों में से कोई भी अगर आ जा भारेली सबिंसरी और मानस ये जो दाईयोंर से मिलती है यह सभी क्या है ये ब्रह्मपुत्र की मुक्के साहिएक नदिया है ने क्वेशन देखिए डेल्टाई भाग में गंगळ्र्मपुत्र किन जलद हराओं में बढ़ जाती है ये जानते है देखिए ये तीन जलधाराओं के रोपतार पे बढ़ जाती है और इस चीज को आपको याद रखना है दक्षिन भारत की नदियों को मुखे तहा कितने भागों में वर्गीक्रत किया गया है दक्षिन भारत की नदियों को मुख्य तहर कितने भागों में वर्गी करत किया गया है तो कौन-कौन सी नदिया है दो भागों में एक बंगाल की खाड़ी और दूसरी अरब सागर में गिरने वाली नदिया तो दो भागों में वर्गी करत किया गया है किस तरीके से अब भागरम के आधार पर जो नदिया बंगाल की खाड़ी की तरफ गिरती है और कुछ नदिया जो अरपसागर में गिरते हैं इस प्रगार दक्षिन बारत की जो नदिया है उनको मुखेत है दोभागोंबर की करत किया गया है नैक कोश्चन देखे बंगाल की खाड़ी में गिरने वाले मुखे नदिया कौन-कौन सी हैं? बंगाल की खाड़ी में गिरने वाले मुखे नदिया हैं यह सारी कैसी हैं? यह आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदिया हैं नैक कोश्चन देखे किस नदी को दक्षिन की गंगा कहा जाता है? यह question बहुत बार repeat हुआ है और यह कभी भी repeat हो जाता है तो इस question का EPSS दियान रखेगा किस नदी को दक्षण की गंगा कहा जाता है तो वो है आपकी कावेरी नदी कावेरी नदी को दक्षण की गंगा कहा जाता है नेक कोशन देखिए, दक्षिन का उध्यान किसे कहा जाता है, ये कोशन भी काफी important है, दक्षिन का उध्यान किसे कहा जाता है, तो ये है आपका तंजावुर जिला, तंजावुर जिला जो है वो दक्षिन का उध्यान कहलाता है, नेक कोशन देखिए, तंजावुर जिला किस दक्षिन का उध्यान कहा जाता है, यह किस नदी के डेल्टा में बसा हुआ है, यह आपकी कावेरी नदी के डेल्टा में बसा हुआ है, यह न, यह भी कोशिन आता है, तो तंजावुर जिला जो कावेरी नदी के डेल्टा में बसा हुआ है, जिसे दक्षिन का उध्यान कहा ज कबिरी नदी के जल के उपर जो आपका करनाटक और तमिल लाडू है उन दोनों राजियों की बीच में विवाद बना हुआ रहा है नेक क्वेशन देखिए किस नदी पर हीरा कुंड बान निर्वित बना हुआ है यह क्वेशन तो लिशित रुप से आपको आना ही ही चाहिए क तो कि यह काफी इंपोर्टेंस है किस नदी पर हीरा कुंड बान बना हुआ है महा नदी पर बना हुआ है नेक क्वेशन महा नदी का उदभाव किस जिली से माना जाता है महा नदी का उदभाव किस जिली से है 36 पूर के रायपूर जिली से किस से 36 गड़ के रायपूर जिली से महा नदी का उद्भाव माना जाता है नेक कोशन देखिए कृष्णा नदी का उद्भाव कहां से माना गया है कृष्णा नदी जो है उसका उद्भाव कहां से माना गया है तो कृष्णा नदी महा बलेश्वर के पास पश्चिमी घाट से इसका उद्भाव हुआ है यानि क कहां से निखन के लिए है आपकी कुछन नदी? महाबलेश्वर के पास पश्री मिघाट से. Next question देखिए. प्रायदीपी पठार की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? प्रायदीपी पठार की जो सबसे बड़ी नदी है, वो कौन सी है? तो वो आपकी गोदावरी नदी है, गोदावरी नदी प्राइदी प्य पठार की सबसे बड़ी नदी है, नेक कुश्चन देखिए, गोदावरी नदी का उदबव कहां से है, गोदावरी जो नदी है उसका उदबव कहां से है, तो वो है आपके महराष्ट राज्य में नासि के पास जो है त्रम्पकम पठार है वहांचे गोदावी नदी कलती है ने कोश्चन देखिए गोदावी नदी से निर्मिट डेल्टा किस प्रकार की आकरती बनाता है तो त्रकॉणा कार आकरती बनाता है त्रकॉणा कार आकरती या त्रबुजा कार आकरती बनाता है ने कोश् अब यह अरब सागर में गृणने वाली मुख्य नदियां क्यौन सी है अरब सागर में गिढ़ने वाली मुख्यों नदि कौन कौन सी है नसा आपकी और साबरमती माहि जी अमर कंटक से नर्मदा नदी निकलती है नहीं कोशन तापती नदी का उद्गम इस्थल कहा है? तापती नदी कहां से निकलती है? तो तापती नदी जो है मध्य प्रदेश के बैतुल जले से निकलती है नेक क्योशन देखें, भेडा घाट की संगमर्मर की चटाने में कपिल धारा प्रपात किस नदी से संबंदित है, तो किस संबंदित है, नर्मना नदी से, ये नर्मना नदी से संबंदित है, कपिल प्रपात जो है, वो इस पर बना हुआ है, और भेडा घाट की संगमर्मर की चे टानी भी यहीं पर hand तो यह सारी किसे समझ देता है नर्मदा नदी से नैक क्रोश्चन देखिए डल, नैनी ताल, नो कुछ्या, ताल, भीम ताल, आदी जीले कहा इसे थे यह आपने जरूर सुना होगा डल जील, है ना ननी ताल, नोकुचिया, ताल, भीम ताल, यह सबी जिले कहां पर हैं यह आपके हिमाले छेतर में हैं यह कहां पर हैं आपके हिमाले छेतर की ये सारी जीले हैं ये मिठे पानी की जीले हैं है नowan Next question देखी कस्मीर में किस प्रसित जील का निर्मान भूपरष्ट धसने से हुआ है यानि आपकी जो धर्ती है उसके धसने से कस्मीर में जील का निर्मान हुआ है जो कापी पीमस है और बहुत बड़ा प्रेटन इसतल भी है तो वह है आपकी बूलर जील गूलर जील जो है कसमीर में पनियू ही है और उसका निर्मान कैसे हुआ भूप्रष्ट दसनी की वज़े से हुआ है महाराष्ट में किस जील का निर्माण सांत हो चुके जौला मुखी के मुख में जल भरने के कारण हुआ है। नदियों के मुखाने पर समुद्री लहलों द्वारा एकत्र बालू मिट्टी के टीलों द्वारा जल को अलग करने के कारण बनने वाली अनूप जीलों के उधार्न है। नदियों के मुखाने पर जो समुद्री लह रहे हैं उनके द्वारा बालू मिट्टी कट्टी हो गई टीले बन गए और उनकी वज़े से जल अलग हो गया। उस मुखे जो स्रौथ है जल स्रौथ उससे अलग हो गया और एक नया क्या बन गया। एक आपकी जील बन गई है ना। जीले कैसी हैं मुख्य तोर पे ये नमकीन हैं ये खारे पानी की जीले हैं और इनका निर्मान जो है कैसे हुआ रायसतान में जो निचली भूमें है उसमें जल भरने की वाशियक हुआ। हुआ और यह जो सभी जीले हैं यह अपने टेटिस सागर के बारे में पढ़ा होगा तो टेटिस सागर का अफसेश भी माना जाता है इनको तो इनको इस्थानी भासा में जीलों को क्या कहा जाता है यह कोशन यहाँ पर है, तो इस्तानी भासा में इसको क्या कहा जाएगा? धानड या अत्वा सर, जिसको हम और समानन भासा में अपने गाउं में तलाई भी कहते हैं, कहते हैं न तलाई धानड अत्वा सर यह सभी इसके दाइस्तान में बोले जाने वाले नाम है, नेक क्zersें देखीortaтор 1813 में इसी में अलक नंदा नदी के मार्ग में पहाडी ढाल से सैलों के खिसकने से निर्मित जील का क्या नाम है एक जील निर्मित हुई 1813 में इसी में अलक नंदा जो नदी है उसके मार्ग में पहाडी ढाल खिसक गई है ना पहाडी ढाल तूटकर खिसक गई जिससे एक नई जील उसमें पानी में रुका वट आई तो उसकी वज़े एक नई जील का नर्माण हो गया तो उस जील को क्या नाम दिया गया है तो वो है आपकी गहुना जील जो है अलग नंदा नदी के मार्ग में बनती है तेके नेक कोशन देखिए मैदानी प्रदेशों में ढाल के मंद होने से नदी विसरपाकार मार्गों में धीमे धीमे बैकर किस प्रकार की जीलों का नर्माण करती है यह कोशन दूसरे तरिके से आया था लेकिन यह कोशन भी कई बार रिपीट हुआ है इस कोशन को थोड़ा चा ध्यान से देखिएगा गौकुराकार आपका जो कोशन आया था वो ये पूचा गया था कि गौकुराकार जीलों का मिर्मान कहां होता है या किस जगह होता है तो वो आपको समझ में आना चाहिए मैदानी जो भाग होते हैं उसमें क्या है जब धाल कम हो जाती है और धाल कम होने की इस्तिति में क्या ह जब बहती हैं तो धाल कम हो जाएगा तो धीमा बहने लगेंगी और जब धीमा बहती है तो सामने तौर पर क्या होता है कि थोड़ा सा पानी इधर चला गया थोड़ा सा और वो साइड में कई बार जील का निर्मान कर देती है जिसको चाड़न या गौकुरा का राकति वो बन उस तरह की लगभग आकरति ये बनाती है इसलिए इसको चाड़न या गौकुरा कार जील कहा जाता है राइस्थान में कौनची नदी सदा नीरा है तो देखिए कौनची नदी है चंबल नदी राइस्थान में एक चंबल नदी ही है जो सदा नीरा है यानि हमीशा बहती है नेक कोशन देखिए, राइस्थान के अफवाह करम को सामने तक किन भागों में वर्गी करत किया गया है? राइस्थान का जो अफवाह करम है, उसको सामने तक किन भागों में वर्गी करत किया गया है? तो ये अरब सागरी एकरम और बंगाल की खाड़ी और अफवाह करम और आंत्रिक अप्वाक्रम, ये सामने से तीन प्रिकार के अप्वाक्रमों में, विवाजे तीन को किया गया है, अरब सागरी एक्रम, बंगाल की खाड़ी और आंत्रिक अप्वाक्रम, इसका अप्वाक्रम क्या है, इसका अप्वाक्रम है, वो नदियां जो अरब सागर में गरत बर्गीकरत किया गया है, नेक क्वेश्चन देखिए, राइस्थान में अरब सागरी अवबाकरम में कौन सी मुख्य नदियां संबंदित हैं, राइस्थान के अरब सागरी अवबाकरम से जो मुख्य नदियां संबंदित हैं, कौन कौन सी हैं, माही और साबर मती, राइस्थ माही नदी माही नदे कहां जाकर समुद्र मेंग जाकर समुद्र में गिरती है तो ये तो हम जानते हैं लेकिन खंबात की खाड़ी में जाकर ये गिरती है ठीक है अरब सागर में भी खंबात की खाड़ी से ये समुदर में गिरती है नेक क्यूशन देखिए डूंगरपुर बासवाड़ा के मद्दे कौन सी नदी सीमा बनाती है नेक क्वेशन देखिए बेनेश्वर मिला किस नदी संगम पर भरता है बेनेश्वर मिला जो है किस नदी संगम पर भरता है तो वो आपकी सौम और जाकम जो नदियां है सौम और जाकम नदियां कौन ची हैं जो आपके माही नदी में गिरती है बेनिश्वरमिला इनी नदियों के संगम पर भरता है नेक क्यूशन देखिए किस नदी पर बांसवाड़ा के निकट माही बजासागर बांध बनाया गया है तो ये तो आप इसके नाम से ही जानते है कि माही बजाज सागर है तो माही नदी पर ही ऐसा मनेत बना हुआ है तो ये माही नदी पर ही बना है नेक क्योशन देखिए और बना का है कौन से जिले में है ये इंपोर्टेंट है ये बासवाडा की अंदर है है नेक क्योशन माहीं की साहिक नदियां कौन सी है माहीं की साहिक नदियां कौन सी है तो हम जानते है सौम और जाकम हम पहले ही अब देख सुखे है और अमबा भी इसमें एक साहिक नदिया है जो मुक्ष जो इसकी साहिक नदिया है सौम अमबा और जाकम है है ना राइस्थान की बंगाल की खाड़ी अफवाह करम की जो नदियां हैं वो मुखे तक किस नदी में जाकर मिलती हैं तो वो आपकी यमना नदी में जाकर मिलती हैं जो समुद्र तक पहुंचती हैं तो राइस्थान में जो नदियां हैं वो बहुत कम नदियां हैं जो समुद्र पहुंच पाती हैं ज्यादतार नदी आंत्रिक अपभा वाली हैं लेकिन जो कुछ मुख्य नदियां पहुंचती हैं वो किसी मुख्य नदी से साज जोड़कर पहुंचती है तो उनमें से एक यमना नदी है तो बंगाल की खाड़ी का अपभा करम है वो मुख्य ते सारी की सा जाती हैं वो नदियां कौन-कौन से राइस्तान की तो वह है आपकी चंबल, बनास, बानगंगा, बेड़च, गंबीरी, कोठारी, खारी, काली, सिंद, पारवती, आदी और इसमें से मुक्यत है किस की? ये मुक्यत है किसकी साहिक नदिया हैं? ये यमना की साहिक नदिया है चंबल नदि का उद्गम इसल कहां इस्तित है? ये काफी इंपोर्टेंट है चंबल नदि का जो उद्गम है वो कहां पर है? यानि ये चंबल नदि कहां से निकलती है? तो वो कहां से निकलती है? मद्या प्रदेश में महू के समीफ, महू एक जगह है, तो महू जो जिला है उसमद्द प्रदिश में महुं के समीब जनापाव पहाडियों से ये निकलती है कहां से जनापाव की पहाडियों से ये निकलती है और ये राईस्थान की जब कोश्ट पेपर आते हैं तो ये बहुत ज़्यादा importance इसलिए रखती है तो देखो राईस्थान वालों के पास एक ही नदी है जो सदा नीरा है तो इसकी importance आप समझ सकते हैं तो और ये कहां से निकलती है जनापाव पहाडियों से निकलती है नेक question देखी चंबल नदी किस स्थान से राईस्थान में प्रविस करती है तो ये 84 गड़ नामक जगह है जो चितोड में है यहां से प्रविस करती है और फिर कोटा वे सवाई माद उपर में बहते हैं उत्रव प्रविस में चली जाती है 84 गड़ में प्रविस करेगी चितोड में चितोड में और उसके बाद कोटा वे सवाई माद उपर में बहते हो यूपी में चली जाती है। नेक कोशन देखिए, किस इस्तान पर चंबल नदी यमना में मिल जाती है। किस इस्तान पर चंबल नदी यमना में मिल जाती है। प्राणा प्रताप सागर, जवाहट सागर, बांध वै कोटा बयराज बने होए है। तो देखिए, इत्य सारे बांध, एक ही नदी हैं अमारे पास जिसमें बने होए है। यह हैं चंबल नदी, चंबल नदी पर ये सारे बाद बनाए हुए हैं। गांदी सागर, प्राणा पिताब सागर, जवाहड सागरबांद और खोटा बेराजी ये सभी किसे हैं? ये चंबल नदी पर बने होए हैं. Neck question देखिये, बनाश नधी कहां का उदगम कहां से हुआ है, यह question थोड़ा सा दलत हो गया है, इसो देख लिजीएगा, बनाश नधी का ँदगम है, चोंहीं कहां से निकली है बनाश नधी, तो बनाश नधी कुम्बलगड के पास वेरों के मठ से निकली है, बनाश नधी, नहीं कोशन देखिए, किस नदी को वन की आसा कहा जाता है, that's a very important question, किस नदी को वन की आसा कहा जाता है, तो जो हमारे पास बनास नदी है, बनास नदी को वन की आसा कहा जाता है, किस नदी को, ये कोशन रिपीट होता है, तो इस चीज का ध्यान रखेगा, इसका भी ये कोश दी किस नदी की साहा कहा जाता है? तो हम जानते हैं चम्बल नदी की साहाइक नदी है? ने कोशन देखें. बिशल पूर muut किस नदी पर बनाया गया है? देखे बिशलपुर बांध पेवस्था के लिए यानि पीने के पानी के लिए बहुत इंपोर्टेंस ये बांध है तो बिशलपुर का बांध किस नदी पर बनाया गया है ये आपकी बनास नदी पर ही बनाया गया है आपका जो राइस्थान का capital है वो बहुत हद तक वीचलपूर्बांद के पानी के उपर dependent है तो वीचलपूर्बांद किस नदी पर बनाए गया है? बनास नदी पर नएक कोशन देखें इसके बारे मैंने आपको बताया था जो नदीया किसी स्थान से आरम हुए लेकिन समुदर तक नहीं पहुंच यहोए क्या कहलेंगे? वो आंतिक परभाव की नदिया कहलाएंगे आंतिक अपवा करम की नदीया कहलाती है ride- bunk question देखे गगर, साबी और मेंधा ये सभी किस प्रकार की नदिया है ये आंत्रिक अपाकरम की नदिया है लूनी कांतली, काकनी, गगर, साबी और मेंधा ये सभी कैसी है आंत्रिक अपाकरम की नदिया है नेक कोशन लूनी नदिक किस इस्थान पर जाकर विलीन हो जाती है लूनी नदि पर जाकर विलिन हो जाती है? कछ के रन में जाकर विलिन हो जाती है, धर् tी में समा जाती है, next question देखिए, कौनसी नदी सांबर जील में जाकर विलिन हो जाती है? कौन शी नदी सामबर जील में जाकर billion हो जाती है इसमें मुक्इताई दो नदिया billion होती है लēकिन इसमें एक जो main है वो मेंदा है और दूसरी जो है वो रूपनगड है रूपनगड सामदना तरह पर छोटी नदी है इसले इसके में हuger बारे में देखा जाता है मेंधा मलब ठीक ठीक नदी है या ना मेंधा जो है해 काफी बड़ी नदी है और वुक बान जील में जाकर मिल जाती है तो वो भी समुद्र में नहीं पहुच पाती इसलिए इसको आंत्रिक अपपाद की नदी इसके की सामिल gef गया है मेंधा और रुपंगाण क्या है समचील में जाकर विलिन हो जाती है नेक क्वेशन देखे भारतिय पुरात्त तो परिश्वत के अनुसार स्रस्वतीन नदी का उद्रommes कहां से हुआ ने कि जब रहारे स्थान के नदी ओ कि बारे में इसका उद्गम मिस्ताल कहां से था हिमाले की जो सिवालिक स्रेणी है उसके रूपन हिमनद है रूपन हिमनद इससे यह जो था सरस्वतिन नदी का उद्गम हुआ करता था हिमाले की जो सिवालिक स्रेणी के रूपन हिमनद से सरस्वतिन नदी का उद्गम माना जाता है और द रसदवति और हिर्नेवति इसकी सायक धाराएं थी। ये किसका अफसेश हैं, या फिर एक ये किसकी उपस्तितिका प्रमाण देते हैं, तो ये एक ही नदी है, सरस्वती नदी, जो अन्तसलीला कही जाती है, यानि अंदर बहने वाली नदी, है न, तो ये इसीका हिस्सा मात्र हैं, पुरू छेत्र का, ब्रह्मा सरोवर, प्वहा आ जो हैं अर्दाचंद्रागार जो जीले हैं ये घगर, हकरा और नारा के रूप में दर्शिमान प्रवामारक जो हैं ये सभी सरस्थती नदी का उपस्थिजी का प्रमान देती हैं नेक कोश्चन देखी राइस्थान की जीलों को जल के आधार पर कितने भागों में बाटा गया है तो हम जानते हैं सामने तर जो जीलों के जल के आधार पर बाटा जाए तो दो ही प्रकार की जीले होंगी एक मीठे पानी की जील और एक खारे पानी की जील तो इसको दो भाग में बाटा गया है खारे पानी और मीठे पानी की जीलों के तौर पे ने कुशन देखिए हैं राइस्थान की मुख्य खारे पानी की जीले कौन कौन सी हैं राइस्थान की जो मुख्य खारे पानी की जीले वह आप सभी जानते हैं यह हैं सांभर डिडवाना लून करंड सर की जीले हैं जो राइस्टान में पाई जाती हैं नेक कोशन देखिए भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील कौन जील है आप जानते हैं भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील सामड जील है जो की जैपूर में फुलेरा के निकेट है जो सामड जील वो अपने भारत क सबसे बड़ी खारे पानी की जील भी है नहीं क्वेशन देखिए डेडवाना जील जो है किस इस्तान पर इस्तित है डेडवाना जो जील है किस इस्तान पर इस्तित है तो इसके नाम से ही इसका अंसर मिलता है नागौड जिले में डेडवाना सहर के दक्चन्ड में ये इस्थित है जरो इसके निकट सोडियम और सल्फिट बनाने की संहयत्र भी लगाए गए हैं ओरस है लियू करनषर कीले शिले इस्तित है पच्पद्रा जील किस जिले में इस्तित है? तो पच्पद्रा आपकी बाड मीड जिले में है। पच्पद्रा जील कहां पे है आपकी? बाड मीड जिले के अंदर है। नहां कॉश्चन देखें। राइस्तान की मुख्य मीठे पानी की जीले कौन कौन सी हैं? तो पच्पद्रा जैसमंद, राजसमंद, पिछोला, आना सागर, उसकर, सिली सेड, उदै सागर, फते सागर, जना सागर, नकी और कायल आना। यह सभी कैसी हैं? यह राइस्तान की जील हैं जैसमन, राजसमन, पेछोला, आनासागर, पुसकर, सिली सेड, ओदे सागर, फते सागर, जना सागर, नक्की और कायलाना यह सभी कैसी हैं यह मीठे पानी की जील है राजसतान की नहाइक क्वेस्टीन देखें राजिस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील कौन सी है राजिस्थान की जो सबसे बड़ी मीठे पानी की जील है वो कौन सी है तो वो जैसमंज जील है जैसमन जो जील है। बुद्रपुर के जो निकट है ये राजिस्तान की सबसे बड़ी मेटे पानी की जील भी है। जैसमन जील के मद्धे सबसे बड़े वे सबसे छोटे टापू का क्या नाम है तो क्या नाम है इसका क्रम से बाबा का भागडा और प्यारी यानि सबसे बड़ा जो टापू है जैसमन जील के मद्धे वो तो बाबा का भागडा है और जो सबसे छोटा टापू है उसको प्यार कहा जाता है सबसे बड़ा जो है बाबा का भागडा और सबसे छोटा छोटा जो है उसको क्या कहा जाता है प्यारी कहा जा गया है ठीके नहीं कुशन देखी सो टापों का छेत्र किसे कहा जाता है सो टापों का छेत्र किसे कहा जाता है तो कौन सा है ये बासवाड़ा को क्योंकि मही बजा सागर परिवजना के कारण इसमें अलग-अलग टापो निर्मित हो गए है तो बासवाड़ा को सोटापों का छित्र कहा जाता है नेक कुश्चन देखे राज समन्द जील कहां इस्तित है राज समन्द जील है वो कहां इस्तित है तो राज समन्द जील आपकी कांकरॉली में है और ये महाराना जैसिंग जीजे थे उन्होंने 1662 इस्वी में इसका निर्मान कराया था राज समन जो जील है जो कांकरॉली में है वो महराना जैसिंग द्वाराट 1662 इस्वी में बनवाई गई थी नेक क्वेश्चन देखिए राज समन जील का दक्षणी भाग किस नाम से प्रिसिद्ध है राज समन जील का जो दक्षणी भाग है वो किस नाम से प्रिसिद्ध है तो नौ चौकी के नाम से उसको जाना जाता है राज समन जील का जो दक्षणी भाग है उसको नौ चौकी कहा जाता है नेक क्वेश्चन देखिए पिछोला जील किस जीले में इस्थित है पिछोला जो जील है वो किस जिले में है वो आपके उदैपूर जीले में है और राणा लाखा के समयकाल में इसको निर्मित कराया गया है उदैपूर में राणा लाखा के समयकाल में निर्मित कराया गया है पिछोला जील को नेक कोईशन देखिए, आना सागर जील किस जिले में स्थित है, आना सागर जो जील है, किस जिले में स्थित है, तो वो आपके आजमेर में हैं, और ये किस ने बनवाई, पित्वी राज चोहन के जो दादा शिरी थे, वो अन्ना जी, उन्होंने 1137 सी स्वी में इसका निर्मा कराया था, नेक कोईशन देखिए, आना सागर जील के किनारे साहजा में जहांगीर दारा कौन से बाग दिर्मित करवाए गए, आना सागर जो जील है, उसके किनारे साहजा और जहांगीर ने बाग बनवाए थे, तो वो कौन कौन से थे, तो वो आपके करम सह बारा हद दरी जो कि आपके साह जाने बनवाया था और दौलत जिसे जहांगीर ने बनवाया था जो बारह दरी जो बाग है वो आपके साह जाने बनवाया था और दौलत बाग जो है वो जहांगीर ने बनवाया था जिसको दौलत बाग को हम सुबास उध्यान के नाम से भी जानते हैं किस नाम से जाते हैं? सुबास उध्यान के नाम से भी जाना जाता है इसको Neck Question देखिए किस झील के किनारे विस्व पिरसिद ब्रमा जी का मंदर स्थित है? किस जील के किनारे विस्व पिर्सित ब्रह्माजी का मंदर इस्थित है तो मुझे लगता है कि ये तो आप सभी को निश्चित रूप से आता होगा तो पुसकर जील है जो विस्व का एक मात्र ब्रह्माजी का मंदर जहां पर पूजा जाता है तो वो कहाँ पे है उसकर जील के निकट इस्थित है नेक क्वेशन देखिए सिलिसेड जील राइस्थान के किस जीले में इस्थित है सिलिसेड जील है राइस्थान में किस जीले में इस्थित है यह मसली पालन बहुत होता है क्यात है कोलयत जहील रहाइस्थान की किस जिले Comics आश्रम में लार आश्रम के पास रहाइस्थ पॉस्ञ ज्यूजद्फ और सबीक है revealed बिकानेर में ये जील है उद्वपुर्ट के निकट इस्तित है उद्वपुर जो जिला है उसमें जनासागर जील के निकट निकट है राज समंद के निकट जो जील के निकट हैं उसमें कुछ सिलालेक हैं जो उतकीन हैं वो कितने हैं वो 25 सिलालेक हैं मिवार का इतियास जील के निर्मान का विवरन इसका संस्कत बासा में लिखा गया है इन सिलालेकों में मिवार का इतियास लिखा गया है जील के निर्मान का व और हम chapter number 14 पर हैं जिसका नाम है भारत की जलवायू, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेना देरी की, question number 1 है भारत की जलवायू किस प्रकार की है, भारत की जलवायू है, वो किस प्रकार की है, तो हम सभी जानते हैं किस प्रकार की जलवायू है, मानसूनी जलवायू है, कैसी है, मानसूनी जलवाई हुआ है बारत की next question देखी मानसून सब्द किस भासा से लिया हुआ है मानसून सब्द जो है वो किस भासा से है मानसून सब्द जो है अर्बी भासा से लिया हुआ है और किस भासा से मौसिम भासा से लिया हुआ वो सारी अर्बी भासा के मौस्म सब्द से लिया हुआ है और मौस्म का अर्थ क्या होता है मौस्मी हवाया रितू ठीक है तो यह मांसून सब्द किस से है अर्बी भासा से है और मौस्म सब्द है जिसको हमने लिया है जिसके मांसून बना है और मौस्म का अर्थ क्या होता है नेक कुश्चन देखे, भारत की जलवायों मुकेता किन घटकों पर निर्भर करती है, यानि किन किन से प्रभावित होती है, किन की वज़े से वो अलग-अलग हो सकती है, तो अक्चांस ये इस्थिती, किस अक्चांस पर जो इस्थान है वो इस्थित है, समुद्र तल से उच कितनी उचाई पर है, और समुद्र तल से जो दूरी है, उस पर भी निर्भर करती है, परवत की इस्थिती, दिसा, परवत की इस्थिती, मान लीज़े, अरावली परवत है, अरावली परवत, दक्षिनी फेश्री मानसुन के कहीं समाना अंतर पड़ता है, तो राज़्था करवाता है, तो पवनों की दिशा कहां से पवने आ रही है, ठीक है, धारातल की बनावाट, ये सभी कारक क्या है, ये सभी घटक कैसे है, जो भारत की जलवायों को प्रभावित करते हैं, नेक क्षिन देखिए, धारातल से कितनी उचाई पर गर्म जैट इस्ट्रिम बहती ह कितनी उचाई पर हैं ये, बारा किलो बिटर की उचाई पर, नेक क्षिन देखिए, भारती जलवायों परिस्टियों को सामने तक कितने भागों में वर्गी करत किया जा सकता है, ये भारती जलवायों को जो तीन प्रकार हैं, इनमें वर्गी करत किया जा सकता है, मानसून मानसून काल और मानसून वापसी काल करम में यानि मानसून से पहले का समय मानसून का समय और मानसून की वापस आने के समय तो ये सब क्या है तीन परिस्चितियों में भारती जलवाईव परिस्चितियों को बाटा गया है नेक क्वेशन देखिए भारत में मानसून से पूर किस प्रकार का मौसम देखने को मिलता है भारत में मानसून जो है मानसून क्या है मानसून का मतलब है यहाँ पर वर्सा से है तो मानसून से पहले कौन सी मौसम आता है आपने देखा होगा तो हम जानते हैं Greece में तो रहती है उस ताइम, तीवर गर्मी, तेज आंधियां और गाम हवाएं जैसे मौसम वहाँ पर देखने को मिलता है, ऐसा ही मौसम देखने को मिलता है न, तीवर गर्मी, तेज आंधियां और गर्म हवाएं, नेक क्वेशन देखें, मांसून पूर्व की इस्तिति में उत्री भारत में किस प्रकार का वायुदाब निर्मित होता है, मांसून जो पूर्व का जो समय होता है, मांसून से पहले का जो समय होता है, उस इस्तिति में उत्र भारत में किस प्रकार का वायुदाब निर्मित होत पवने तीर वेक से समुद्र से इस्थल की और आती हैं, ऐसे क्यों आएंगी? क्योंकि आपका जो इस्थल ये बाग होगा, वहाँ पर निम्न वायुदाब होगा, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? जो समुद्र है, वहाँ इसके तुलनात्मक ज्यादा वायुदाब होने की व और अप पवने बैने लगेंगी, जो मानसून का कारण बनती हैं, चलिए, नेक क्योशन देखिए, मानसून काल यानि वर्षा काल, मानसून काल यानि वर्षा काल में किस दिशा से आने वाली पवने भारत में वर्षा करती हैं, मानसून काल में किस दिशा से आने वाली पव पाओने जो आती हैं, वो क्या करtी हैं ? भारत में भर्सा करती है। नेक्ट क्वूस्जन देखी, भारत में मांसुन काल में आने वाली पाओने किन दो मुख्य साखाउं में आती हैं? भारत में मांसुन काल में आने वाली पवने किंदो मुखे साकाओं में आती हैं तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं अरब सागरी मांसुन और बंगाल की खाड़ी का मांसुन यानि दो साइट से पवने आती हैं एक अरब सागर से और बंगाल की खाड़ी से और अरब सागर से आने वाली जो पवने हाती है उसको अरब सागर ये मांसुन कहा जाता है और बंगाल की खाड़ी की तरफ से बंगाल की खाड़ी का मांसुन कहा जाता है नेक क्वेशन देखिए मांसुन वापसी काल किस रितु से संबन देत है मांसुन वापसी काल है, वो किस रितू से संबन देता है, कौन सी रितू होती है, सित रितू होती है, है ना, मांसुन वापसी काल में कौन सी रितू मने जाती है, सित रितू, नेक कुशन देखें, कितनी उचाई पर सामने तह, एक डिगरी सेंटी ग्रेट तापमान कम हो जाता है यह कोश्यन मैंने आपसे पहले भी पूचा हुआ है आपको निश्चित रुप से पता होगा कितनी उचाई पर सामने था एक डिग्री सेंटिग्रेट तापन कम हो जाता है जब हम धरती से अब उपर की तरफ बढ़ते हैं आसमान की तरफ तो हम एक निश्चित दूरी पर सेंटिग्रेट टैंप्रेट कम होगता है तो हर इतनी दूरी करने पर आस्तन regime कम होता चला जाथ है तो कौन किती दूरी होती है你 वो 165 मीटर होती है 210 सेंटिग्रेट कम हो जाता है नाक क्वेशन देखिए भारत के पस्ष्यमी तट्य शित्र में वर्षा वार्षा का तक में नेख कुछन देखिए, अक्छांस का तापमान से क्या संबन्द है? अक्छांस का ताफ़ांण से क्या समद्ध एंक्षान्स इस्थिति का अक्छांस अगर सेंज हो ज़antics मानलेजी एक इस इस इस्तान यस इस इक इस्तान इस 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 इससा कोई temperature में कोई difference आएगा हाँ आएगा क्या अक्षान जैसे जैसे बढ़ता जाता है, temperature कम होता जाता है, और ऐसी इस्तिति में अक्षान जैसे बढ़ेगा, वच्छे ही temperature कम होता चला जाएगा, next question देखिए, प्राइडी इपिय पठाट चहतर में दर्षणी पर्षणी में मानसून से कम बरसा होने का कारण है, तो उसका कारण देखिए वच्छ्टी चाहिं चहतर में होने का वर्ष्टी चाया चेत्र में होने के कारण का अर्थ क्या है? वर्ष्टी चाया चेत्र है गया? वर्ष्टी चाया चेत्र आप जानते हैं, जब एक पहाड है मान लिजए कहीं पर पवने आ रही हैं, तो पवने क्या है? जो परवत से टकराएंगी और उस चेत्र में वर्षा कर यह हम छोटी क्लासेज में पढ़ा भी है हम इस चीज को तो प्रायदिप्य पठाद भी ऐसी हिस्तिती उसके उपर बनती है तो इस वज़े से वरष्टी चाहें चेत्र में होने के कारण यहां पर दक्षणी पश्री में मानसुन से कम वर्षा होती है नहीं क्वेशन देखिए अरावली चेत्रे द्वारा दक्षणी पश्री में मानसुन से वर्षा ना होनी का कारण है अरावली जो चेत्रे है उसके द्वारा दक्षणी पश्री मानसुन से वर्षा आती है उसका ना होने के कारण क्यों नहीं होती है राजिस्तान में इती वर्षा क्योंकि अरावली सित्र की वैसे क्यों नहीं होती है तो उसका कारण है अरावली परवतमाला की जो इस्थिती है वो दश्णी परच्छे में जो मांसुनी पाउने हैं उनके समानांतर होती है और जब समानांतर होगी तो ऐसी इस्थिते में क्या होगा वो पाउनों को रोक नहीं पाएगी वो प इसी वज़े से हमारे रायस्तान का सुस्क इस्थल होने का कारण क्या है क्योंकि आरावली परवतमाला जो है वो हमारे मांसुनी पवनों के समनंतर इस्थिति में है इस वज़े से यहां पर वर्षा नहीं हो पाती है हिमाले की इस्थिती से किन ठंडी हवाओं से भारत की रक्षा होती है हिमाले की जो इस्थिती है वो जिस प्रकार इस्थित है उससे किन ठंडी हवाओं से भारत की रक्षा होती है मान लिजिए हिमाले नहीं होता तो कौन सी ठंडी पाउने हमारे भारत को परेशान करती या प वह हिमालरे शङंधा रहा राएं पर रहा नहीं होता इस्तिती में क्या होता है साइबभेरी के जो थंडी हाएंご भारत मेंEuay Question अत Thank you भारत में मानसुनि पवनें कहां से आती है झौटि स्मार्णी मानसुनि पवनें वह कहां से आती हैं हम जानते हैं हिंद महासागर से आती हैं, हिंद महासागर से जो आती हैं और जब मानसोनी पवने हिंद महासागर से आएंगी तो कैसी होंगी? उष्ण भी होंगी और आद्र भी होंगी जहां से पवने आती हैं वो अपना प्रभाव जरूर साथ लेकर आती हैं तो इसी वज़े से वो उष्ण और आद्र होती हैं नेक क्वेश्चन देखें भारत में सरदकाली इन मानसुनी पवने किस प्रकार की होती हैं? सरदकाली मानसुनी पवने किस प्रकार के होंगी भारत में सरदकाली पवने क्या होती है मानसुनी पवने वापस सीत छेत्रों से लोट रही होती है तो सीतर छेत्र कैसा होता है सुस्क भी होता है और ठंडा भी होता है तो वहां से आने वाली पवने भी कैसी होंगी, सीत और सुस्क होंगी, सीत छेत्रों से लोटने के कारण सीत और सुस्क पवने आती हैं, सरदकालीन मनसून में है ना, नेक क्यूशन देखिए, भारत की जलवाईू परिस्थितियों को कौन सी रितुमें बाटा गया है, भारत क साहित्य के अनुसार, यहां पर एक्च्वल में जो हमारा मौसम विवाग होता है, भारती मौसम विवाग होता है, भारती मौसम विवाग हो कहता है कि यहां चार ही रितु हैं, लेकिन जब साहित्य भारती साहित्य की बात करते हैं, तो हमी छे रितुओं के बारे में जानका आई जाती हैं. next question देखी भारत में सीती रितु किस महाँ से संब्न रितु कब होती है? मार्च से मद्धे जुन तक मार्च से मद्धे जुन तक गिर्श्म रितू होती है नेक क्योशन भारत में वर्षा रितू किस महां से संबंदित है भारत में जो वर्षा रितू है वो किस महां से संबंदित है मद्धे जुन से मद्धे सेतंबर तक जो वर्षा चेत्रों टाइम होता है उसमें वर्षा का टाइमिंग होता है वो वर्षा रितु का समय होता है नेक क्वेशन भारत में सरद रितू किस महां से संबंदित है भारत में जो सरद रितू है वो किस महां से संबंदित है तो भारत में जो सरद रितू है वो मद्धे सितंबर से दिसंबर तक होती है मद्धे सितंबर से दिसंबर तक होती है नेक क्वेशन देखिए भारत की जलव पाईू है उसकी परिशित्यू को जब हमने विभार मॉसम विभाक एंसाषा पड़ाता तो चार रितुओं थी लेकिन जब अनुसार पड़ते हैं और आपकी वहेमंत रितु जो है, वो माग और फालगुन में होती है। तो देखिए, आपके पास हिंदी के मास हैं, उनके अनुसारिन रितु का विवन्ट साहिते में मिलता है। और उन्हीं के सहित आपको ये बुक में भी दिया गया है। तो आपको महा और आपको रितु ये दोनों ही साथ याद करना जरूरी है। तो आपको याद होना चाहिए, पसंत रितु चैतर और वैसाक में, ग्रीस मजेश्ट और अशाड में, वर्सा क्रावन और भाद्रपद में, सरद रितु आश्विन और कार्थिक में, शीत रितु मार्क शीष से पॉस में और हेमन रितु मार्क से पागम में होती है। चाहिए, जब मौसम विबा के अनुसार देखा जाए, तो 4 रितु में होती हैं भारत के अंदर, लेकिन जब हमारे भारती सहित्यों में के हिसाब के अगर देखा जाता है, तो रितु होती हैं। तो चलिए, start करते हैं, 25 तो देखे, दो कारण होते हैं, इसके, सूरे का दक्ष дополн होना और समुद्र से दूरी, देखे, हमारा भारत देश कहां पर है, हमारा देश जो है, ऑर्थ का आप गलोब देखते हो, तो आपको देखने को मिलेगा, जो उत्री गुलार्द है उस हिसे में हमारा भारत है लेकिन जब सूर्य दक्षणायन या दक्षणी गुलार्द में चला जाता है तो उस इस्तिते में क्या होगा सूर्य की तिर्शी किरने पड़ेंगी तो सूर्य से जितनी गर्मी मिल सकती है उससे कम मिलेगी तो यसी स्थिति में क्या होगा, ताप मैं में कमी होगी, इसी तरीके से समुद्र से जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है, टैंप्रेचर कम होता चला जाता है, है ना, तो जैसे जैसे दूरी बढ़ेगी, वैसे टैंप्रेचर कम होगा, तो इस वज़े से क्या होता है, उत्र उत्री भारत का सीत रितों में उसत तापमान क्या रहता है तो सीत रितों में 21 डिग्री से भी कम हो जाता है यह temperature उत्री भारत का सीत रितों में उसत तापमाने वो 21 डिग्री से भी कम रहता है और यह क्या है मैंने अब बताया था दक्षण का अधिक रहेगा जब सीत रितों म वहाँ पर दक्षिन का इसके वज़ाए ज़ादा टेंपरिचर रहेगा है ना next question देखिं स्रीतर तुमें भारत की किस भाग में उच वायुदाब मिलता है तो देखिं उच वायुदाब किस चेत्र में मिलेगा उत्तरपश्यमी भाग में भारत का जो उत्तरपश्यमी भाग है वहाँ पर उच्वायुदाब का नर्मान होता है यानि पूरे मध्य इश्या में इस प्रकार की इस्तितियां बंती है Next question देखी सीत्री तुमें निम्न वायुदाब के सिस्थान पर होता है निम्न वायुदाब का होगा निम्न वायुदाब होगा हिंद महासागर भाग में और इसी वज़े से मान्सून का नर्मान होता है सीत्री तुमें निम्न वायुदाब के सिस्थान पर होगा हिंद महासागर भाग में Next question देखी उत्तर पस्षिमी भाग में या मदे इशा में उच वायुदाब वहिंद मासागर में निम्न वायुदाब से निर्मिक कौन सा मनसुन बनता है मैंने बताया था कि जब एक जगे उच दाब बने एक जगे निम्न वायुदाब बने तो क्या होगा क्या होगा जहां निम्न वायूदाब है वहां पर क्या होगा वहां गर्मी जदा होगी तब ही निम्न वायूदाब निम्न होता है क्यों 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 कि जैसे गर्मी होगी हावा उंची चली जाएगी तो वहां का जगे खाली हो जाएगी तो आसपास की जो जगे हैं जहां उच वायू दाब होगा, जहां इतनी गर्मी नहीं होगी, वहां वायू ठंडी होगी, तो उपर नहीं उठेगी गर्म नहीं होने की वज़े से, तो ऐसे इस्तिति में क्या होगा, जहां निम्न वायू दाब होगा, उच वायू दाब से वहा उत्री पूर्वी मानसुन कहलाता है, नेक क्वेशन देखिए, सीत रितु में भारत के दक्षिन में किस छेत्र में वर्षा होती है, तो देखिए जब आपका ये मानसुन सत्र होता है, तब आपका तमिल लाणों के जो पूर्वे तटी छेत्र हैं, उत्री पूर्वी मानसुन द्वारा यहां पर वर्सा होती है, ऊत्री पूर्वी मांशुन द्वारा तमिलाडू के पूर्वे थरी चेट्रों में वर्सा हो तहीं है, नेक कोशन देखे, पश्चिमी विच्छोप यानि भूमदे सागरे चक्रवाद द्वारा वर्सा किस फसल के लिए वर्दान कहलाती है, पश्चिमी विच्छोप की जो वर्सा होती है, या भूमदे सागरे चक्रवाद से जो वर्सा होती है, वो किस प्रकार की फसल के लिए व परदान कहलाती है, नेक कोश्चिन देखी, पश्चिमी इस छोप को स्थानी भासा में क्या कहा जाता है, पश्चिमी इस छोप से हो सकता है, या आप थोड़े से परिशान हो गए हो, या याद नहीं आ रहा हो, तो पश्चिमी इस छोप को स्थानी भासा में क्या कहा जाता है मावट, और मावट से निशित रुख से आपको याद आ गया होगा जो ठंड में जो वर्सात होती है उसको क्या बोलते हैं उस वर्सा को हम पश्चिमी छोप की वर्सा कहते हैं यह ना, तो इस्थानिय बासा में क्या का जाता है इसको उत्राखंड और उत्रप्रदेश में जम्मु कस्मीर, पंजाब, भरियाना, राजिस्थान, उत्राखंड और उत्रप्रदेश में मावट जो होती है वो प्रशिम विश्वप से जो वर्षा होती है वो होती है यहाँ पर चमुकस्मीत, पंजाब हरियाना, राजसान, उत्राखंड और उत्रप्रदेश में नैक क्वेशन देखिए ग्रिस्मिलितों में अत्यदिक गर्मी के कारक है ग्रिस्मिलितों में अत्यदिक गर्मी के कारक क्या है उत्राल चूर्य यानि सीधी केरणे आ रही होती हैं से समुद्र से दूरी और प्रती चक्रवाथ ये सभी काराक हैं किसके ग्रीश मृतों में अतिरिक गर्मी के नेक क्वेस्टन देखें ग्रीश मृतों में उत्री भारत का तापण कितना हो जाता है ग्रिफ्ष्म रितों में उत्री भारत का ताप पान कितना हो जाता है तो ग्रिफ्ष्म रितों में उत्री भारत का 50 डिग्री सेंटीग्रेट तक चला जाता है देकिन दक्षिनी भारत में जब सीतरी भारत की बात थी तो वहाँ पर उत्री भारत थंडा था और दक्षिनी भारत गरम था देकिन जब ग्रीस में रितु की बात की जाए तो यहाँ पर उत्री भारत ज्यादा गरम होता है बजाए कि दक्षिनी भारत के तो दक्षिन भारत इस वहसा में उत्री भारत के तुलनाथ में थंडा होता है नहीं क्विशन देखिए तो देखिए जहां गर्मी है वहाँ पर पवनी उपर उठेंगे और जब पवनी उपर उठोंगी तो कैसा बनेगा निमन वायुदाब निर्मित होगा तो निमनवायुदाब कहा कहा बनता है राइस्थान और पंजाब में अती निमनवायुदाब भी बनता है तेकि उत्री भारत में पूरे में ही निमनवायुदाब बनता है लेकिन राइस्थान और पंजाब की बात करें तो यहां अती निमनवायुदाब कर नर्मान होता है य इनको हम इस्तानिय पवने के तौर पे भी जानते हैं, हम पुरानी क्लास में पढ़ चुके हैं इनके बारे में, उत्री भारत में चलने वाली पवने लूप किस रितु में चलती हैं, तो इस बात का कोश्चन मुझे पता है, कि आप सभी को पता होगा और सभी जानते हैं, इस गिर्ष्म रितों में जो पश्चिम बंगाल के अंदर आंदी तुपान का जो मौसम होता है, उसको किस नाम से जानते हैं, क्या कहा जाता है उसको, तो उस काल को कहा जाता है काल वैसा की, ये जो टाइम होता है जब गिर्ष्म रितों में पश्चिम बंगाल के अंदर आंद कहला दिये देखिए जब ठंड में वर्सा हुई थी उत्री भारत में तो उसको हमने मावट कहा था और जब यही मालाबारत के कट होती है देखिए भारत में और वो भी कब ग्रीश्म रितों के अंदर तो उस वो वर्सा क्या कहलाएगी आमर वर्सा कहलाती है वो क्या कहलाएगी आमर वर्सा नेक क्वेशन देखिए ग्रीश्म वर्सा में कहवा उत्पादन वाले छेत्रों की वर्सा को किस नाम से जाना जाता है उस वत्त होने वाली को तो उसको फूलों की बॉचार या चैरी ब्लॉसम कहा जाता है क्या कहा जाता है पूलों की बॉचार या चैरी ब्लॉसम कहा जाता है नैक कुश्चन देखें किन राज्यों में ग्रिस्म रितों में तुफानों के साथ ओला वरिष्टे भी हो ज यहां पर इस प्रिकार की गट्टाएं देखने को मिलती हैं, यहां पितुफानों के साथ वो लवस्टे भी हो जाती है, ग्रिस्म रितू के अंदर, नेक क्वेश्चन देखिएं, किस रितू को भारतिय क्रसी के लिए जीवंदाई रितू कहा जाता है, तो इस चीज का अप्र वर्षा काल को ही क्या कहा जाता है, एक तरीके से मानसून काल कहा जा रहा है यहां पर, तो मानसून काल जो है, हमारे यानि जीवंदाई रितू क्या कहलाएगी, वर्षा रितू होगी, यह ना, तो भारतिय क्रसी के लिए जीवंदाई रितू क्या है, वर्षा रितू, नेक किस रित्यू के पश्चात वर्षा रित्यू का अगमन होता है तो देखिए गर्मी के बाद हमेशा वर्षा रित्यू का अगमन होता है क्यों कि गर्मी होने से उत्री भारत में निम्नवायुदाब निर्मत होता है और हिंद महासागर में उच्वायुदाब निर्मत होता है त तो अपने साथ वर्षा का जल लेके आती हैं और वर्षा करने में सक्चम होती हैं तो ये क्या होगा ग्रिस में रितू होगी वर्षा से वर्षा रितू से पहले कौन से रितू होगी ग्रिस में रितू होगी नेक क्वेशन देखें वर्षा रितू काल में किस छेतर में निम्न यहां पते कि जब हमने बात करी थी थोड़ी दिर पहले, तो हमने देखा था कि सबसे ज़्यादा निम्निवायुदाब रिस्म रितु में कहां बनता है, राइस्थान में और पंजाब में बन रहा था तो ऐसी स्थिति में जब वर्षा रितु काल होती है तो उस स्थिति में कहां निर्मित हो रहा होता है यह राइसान के थार में और सल, तिबबत के पठार और पंजाब में यह निम्नवायुदाप की स्थिति होती है दक्षिनी पेशिम मानसुन के कारक क्या है दक्षिनी पेशिम जो मानसुन होता है उसके कारण क्या है तो उसके कारण है उत्री भारत में निम्नवायुदाप और हिंद मासागर में उच्वायुदाप होना इस विए बारे में हमने अभी बात करी है क्योंकि उत्री भारत में निम्न वायुदाब होता है और हिंदमासागर में उच वायुदाब होता है पमने हमेशा हमेशा कहाँ चलती है? उच वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ और ऐसी इस्तिति में क्या होगा? माशुन का नोζुन होगा cinnamon है, और prohibited से पमने आएंगी तो अपके साथ आध् books की मानसून बढ़ता है के किस वजे से बढ़ता हे हूं तो वह है भारत के रudशनी प्राइदी प्राइदी अस्तिती की है बारत का दुशने प्राइदी प्राइदी प्रती है वो जो मानसून है उसको दो साकाओं में य Manson और बंगाल कि खाड़ी का मानसुन की रूप में दो साखाओं में परिवर्टिक कर देता है है ना? नेक क्वेश्चन देखिए दक्षणी परिश्णी मानसुन की अरब सागरी ये मानसुन साखा भारत में सरफथम कहां टकराती है? मलब सबसे पहले जो ये मानसुन आता है दक्षणी परिश्णी मानसुन इसकी जो आपको पता है दो साखाओं हो जाती है एक अरब सागरी ये और एक बंगाल की खाड़ी वाला ये ना? तो अरब सागरी मानसुन जो आएगा वो सबसे पहले कहां टकराएगा? निशित सी बात है कि हमारा जो भारत का जो निशला हिस्सा है यानि दक्षणी भाग है उसमें टक्राएगा और जब कहां से आ रहा है? अरब सागर से आ रहा है तो अरब सागर की तरफ ही होगा यानि पेश्ण पेश्ण की इस्तिती में आएगा तो जब वहाँ टकराएगा तो वहाँ क्या है वहाँ आपका है पश्चिमी घाट पश्चिमी घाट से यह टकराता है और पश्चिमी घाट से टकरानी की वज़े से वहाँ पर जो पहाडियां है वहाँ से टकरा कर यह वहीं की वहीं वर्सा कर देता है तो धाई सो से तीन सू स जनकरी होनी चाहिए, योकि एक्जाम में कई बार हुआ फिराकर भी question पूछे जाते हैं, जब ये कहा जाए कि अरब सागर ये मानसून और जब बंगाल की खाड़ी का जो मानसून दो साखाओं में बनता है, तो इसमें से कौन सा ज़्यादा ताकतवर होता है, यानि कौन सा ज बरावर रह जाता है, क्यों? क्योंकि जो पाहड़ी से वहीं की वहीं टक्रा करी होँज ज्यादा वर्सा कर बैठता है, तो धाई सो से तीन सू सेंटीमेटर वर्सा तो यहीं हो जाती है, तिर इसके और भी दो उपसाखाएं बनती है, उनके बारे में हम भी बात करेंगे, और जो पश्यमिघाट के आगे तो यह वर्सा करी नहीं पाता है, क्योंकि वर्ष्टी चाया चेत्र में चला जाता है, वर्ष्टी चाया चेत्र के बारे में हम पढ़ चुके हैं पहली, तो वर्ष्टी चाया चेत्र यानि पहाड से ठकरा गया, तो पहाड की विप्रीत वा वर्सा होती है, तो 500-300 cm औस तन वर्सा वहां पर देखने को मिलती है, नहीं क्योशन देखिए, अरब सागरी मानसून की कौन सी उपसाखा नर्मदा तापती घाटियों से होकर बंगाल की खाड़ी से मिल जाती है, देखिए जब अरब सागरी मानसून है, पहला तकरा है, उसके बाद उसके एक और उपसाखा बनती है, जो नर्मदा तापती की घाटी है, उसमें जो जगे मिलती है, वहां से जाकर और उसके रास्ते से बंगाल की खाड़ी के मानसून से मिल जाता है, तो ये कौन सी उपसाखा कहलाती है, नागपूर उपसाखा कहलाती ह यहनी अरब सागर की नागपूर उपसाका है जो नर्वदा तापती घाटी से होते हुए बंगाल की खाड़ी के मानसुन से मिल जाती है राइस्थान में आने वाली अरब सागर ये मानसुनी उपसाका किस कारण वर्षा करने में अधिक सिक्षम नहीं होती है देखे तीसरी जो इसकी उपसाका है वो राइस्थान से होती हुए आती है तो राइस्थान में आपको पता है राइस्थान सुस्क है क्यों है क्योंकि वहाँ पर जो अरब सागर ये मानसुन से आने वाली वर्षा है उसको रोकने में के लिए कोई बाधा ही नहीं है हिमाले से पहले, तो ऐसी स्थिती में क्या है, राइस्थान वर्षा नहीं हूपाती है मांसून और क्यों कि बीच में जो पहाड़ी सेत्र परता है, अरावली परवत मला वो भी इसके समनंतर है अर्वजसागर यह मांसून के तो ऐसी इस्थिति में पव्नों के लिए बाधा नहीं बनती है तो हिमाले की तरफ निकल जाती है और वहां जाकर बरसती है लेकिन राइस्थान जो उसके उपर से पूरा मांशून निकलता है वो सूखा रह जाता है क्यों होनी होता है ऐसा? क्योकि वर्षा करने में अधिक सक्षम नी होती है क्योकि अरावली परवत के समंतर होने के कारण Neauto Milky देखिए बंगाल की खाड़ी का मांसून अव्रोध के कारण कितनी उपसाकाओं में विवाजित हो जाता है बंगाल की खाड़ी का मांसुन की पूरोतर भारतिय उपसाखा किन राज़ों को प्रभावित करती है हमने देखा था बंगाल की खाड़ी जो है उसका मांसुन में दो उपसाखाएं हो गई थी जिसमें एक तो पूरोतर भारतिय उपसाखा है यहां पर यह चली जाती है और यहां पर जो गारो पाड़ी आएं वहां से यह टकराती है और यह वहां बहुत ज़्यादा वर्सा करती है मौसिन राम इस्थान में वर्सा अधिक्का का कारण क्या है मौसिन राम जो इस्थान है जो आपको पता है यहां पर सरवाधिक वर्सा होती है विसकी तो मौसिन राम इस्थान में वर्सा अधिक्का का कारण क्या है क्या है क्या है क्या है कारण तो वह है बंगाल की खाड़ी क मानसुन की भारतिय पूरोतर सुसा का जो गारो पाड़ियों से टकरा कर भारी वर्षा करती है कौन सी पार्ण से मैंने अभी बताया था गारो पाड़ियां जो आती है पूरोतर मानसुन जो उपसा का है भारतिय पूरोतर उपसा का है जो बंगाल की खाड़ी के मानसुन की वो अरणाचल प्रदेश और असं छेत्रे में बहुत वर्षा करती है, क्योंकि गारोपाड़ेश से वहीं टकराकर वह भारी वर्षा का कारण बन जाती है है ना और इसी छेत्र में मौसिन राम जो इस्ठान है वो वर्षा बहुत ज़्धा होने के लिए विस्व प्रिसिद्ध है क्योंकि यहां विस्व की सबसे ज़्यादा वर्षा मानी जाती है नहीं कोशन देखिए बंगाल की खाड़ी के मांसून की हिमाले तराई से बढ़ने वाली उपसाखा दूसरी साखा जो है बंगाल की वो कौन सी है बंगाल की खाड़ी के मांसुन से जो हिमाले तरही छेतर से बढ़ती है वो दूसरी उपसाखा है ये किन राजों को प्रभावित करती है कोशन ये है तो कोशन पर आंसर क्या है बिहार उत्रपरदेश थिस गर्ध चार गण्ड उत्रा खंड यहां पर इन सभी को प्रभावित करते हुए यह चलती है पश्चिमी पंजाब और राजिस्थान में कम बर्षा यहां पे होती है तो देखे बिहार उतरपदेश, 36 गर्ज, हारखन और उत्राखन यहां पर तो सामने बर्षा होती है लेकिन जो बंगाल की खाड़ी से मांसुन है उसमें पश्चिमी पंजाब और राजस्तान में कम वर्षा होती है नेक कोशन देखिए भारत में सरद रितु में वायुदाब किस दिसा की और खिसकता है तो आपको पता है सरद रितु किस दिते में क्या होगा वायुदाब इससे पहले क्या होता है वर्षा रितु होती है वर्षा रितु में क्या होता है उत्तरी भारत में निम्न वायुदाब बना होता है और हिंदमास अगर में उच वायुदाब बना होता है तो जैसे जैसे मांसूर आता जाता है वैसे वैसे ये जो वायुदाब है उत्तर दिशा से दक्षिन दिशा की तरफ खिशकने चालू हो जाता है उत्तर से दक्षिन दिशा की ओर वायुदाप किस दिशा में आता है भारत में सरजदेत में वायुदाप जो है दक्षिन दिशा की ओर किसकना प्रारंब हो जाता है नेक क्षिन देखे भारत में असमान वर्सा होने के कारण वर्सा वितरन को कितने भागों में विभाजित किया गया है देखे भारत में कहीं व्रिष्टी शाया चेत्र है तो कहीं अरावली परवज जैसे समान अंतर शेणिया पढ़ जाती है मानसून के तो कहीं हिमाले आ जात पर अलग अलग प्रकार की वर्षा वित्रण इस्तितियां बन जाती हैं तो उस अधार पर जब हम भारत के छेत्रों को वित्रण करते हैं तो यह मुझते चार प्रकार के होते हैं और चार भाग जो जिसमें एक में अधिक वर्षा हो रही है कहीं साधन वर्षा हो रही है कहीं न्यून वर्षन हो रही है और कहीं जितनी रिक्पायड है उतनी भी वर्षा नहीं हो बाते हैं यानि पर्याप्त वर्षा होती है तो चार भागों में इसको विवाजित के आगा है वर्षा वित्रण शेत्र के आदार पर अधिक वर्षा वाले शेत्र साधन वर्षा वाले शे तो आया प्रयाप्त वर्षा वाले छेत्र नेक कोईशन देखें किस प्रकार के वर्षा वित्रण छेत्र में उष्ण कटी बंदिये सदा बाहर बन मिलते हैं किस प्रकार के वर्षा वित्रण छेत्र में उष्ण कटी बंदिये सदा बाहर बन मिलते हैं तो कहां मिलेंगे रख कौनशा विच्वर्ष वितंर शेत्र होगा जहाँ ऊस्टंकटी बन्दिया सदा बार्वन मिलते हैं वहाँ पर ऊष्ण कटी बन्दिया सदा बार्वन मिलते हैं Nine question देखिए, किस परकार के वर्षा वित्रन शेत्र में मांसूनी वन मिलते हैं? मांसूनी वन एक परकार के मौसमी वन है, यहाँ पर आपके पज़र का मौसम भी आएगा, यहाँ पर आपके हरा-भ॥रा इस्तिती भी आएगी, जब वर्षा मांसु निकाल आएगा तब बिल्कुल हरा-बरा हो जाएगा और जब ग्रिस्मरितु आएगी तब तक पूरी तरह जड़ चुका होगा तो इस प्रिकार अलग-अलग प्रिकार के वन यहां देखने को मिलते हैं तो किस प्रिकार के वर्षा वित्रण शेत्र में म मुखे शेत्र कौन से हैं भारत के तो कौन से हैं यह यह हैं असम मेधाले अरुणाचल प्रदेश तरप्रा नागा लैंड विजोरम यह सब क्या हैं यह आपकी जो साथ महनें वो हैं हिमाले की दक्षणवरती तलहेटी परस्षिम बंगाल बिहार यह पूरूतर जो भारत है जार खंड उत्तर प्रदेश उत्तरा खंड परस्षिम तर्टिय मैदान और परस्षिम घाट का परस्षिम डाल वाले भाग यहां पर बहुत ज़्यादा वर्षा होती है ने क्योशन देखी साधरन वर्षा वाले जो हैं 100-200 cm तक की वर्षा सामने तोर पर होती है वो मुख्य सत्र कौन से हैं परस्षिम घाट के जो पूरो तर डाल है उनमें 100-200 cm तक की वर्षा होती है इसी तरह दक्षण परस्षिम बंगाल है चतीस गड़ है जार खंड है ओड़ी सा दक्षण नेक क्षण देखे न्यून वर्षा यानि 50-100 cm के बीच में जहां वर्षा होती है ऐसे चत्र कौन से है न्यून वर्षा वित्रण वाले चत्र कौन से कहलाते हैं दक्षणी प्राइदिप का अंत्रिक भाग, पूर्वी राजिस्थान, पंजाब, हरियाना, दक्षणी पतेश और मध्य पूर्वी महराष्ण, ये सभी कैसे चत्र हैं, ये न्यून वर्षा वाले चत्र हैं, नेक क्षण देखे, आपरियाप्त वर्षा वित्रण वाले चत्र में आने वाले मुख्य चत्र हैं, परियाप्त वर्षा मतलब 50 cm से भी जहां कम वर्षा होती है, ऐसे चित्र कौन से हैं, तो ऐसे चित्र कौन से हैं, हम जानते हैं, तमिलानु का जो रायल सीमा भाग है, कच्छ है गुजरात में, पश्चिमी राजिस्थान का जोश्चा है, पश्चिमी राजिस्थान में, पश्चिमी पंजाब जो है, और लदा की, सभी ऐसे चित्र हैं, जहां परियाप्त वर्सा होती है, 50 cm से भी कम वर्सात होती है परमपरागत आधार पर राइस्थान की जलवायों को कितनी रितों में बाटा गया है तो देखे आपने जब भारत की बारे में पड़ा था तो आपको पता है, जब मौसम विबाक के अनुसार की बात करी थी तो चार रितों हैं थी, और जब आपने भारती साहिते के हिसाब से देखाता तो छैर होती हैं थी लेकिन राइस्थान के अंदर, राइस्थान के अंदर ग्रीस्म वर्सा और सीत रितों है सामने तोर पर कैसी वर्सा है, यहाँ पर मौसम हैं ग्रेश्म, वर्सा और सीत रितु नेक कुशन देखिए भारत मौसम विभाग अनुसार राइस्थान की जलवाईव को कितनी रितु में बाटा गया है भारत का जो मौसम विवाग है उसके अनुसार राइस्थानवेक की जलवाई हो कितनी रितु होती हैं तो ये हैं आपके पास सीत रितु दिसंबर से फरवरी तक दूसरा आपका ग्रेस्म रितु मार्स से मद्धे जून तक तीसरा आपका वर्षा रितु मद्धे जून से मद्धे सितंबर तक और चौथा आपका सरद रितु मद्धे सितंबर से दिसंबर तक यानि भारत के मुसम बिवाग अनुसार सलर देतू और पढ़ती है जबकि सामाने तोर पे माना जाता है वो सीत ग्रिसमा और बड़सारेतू मानी जाती है ठीक है चलिए नेक क्वेशन देखे राजिस्थान किस जलवाईू कटिबंद के अंतरगत रखा जाता है तो इसका अं तरगत हमारी राजिस्थान की जलवाईू आती है नेक क्वेशन देखे सीत्री तुमें सामने तर राजिस्थान में निम्नित आपमान वाले छेत्र कौन से हैं सीत्री तुमें जब राजिस्थान की इस्थिति जब देखते हैं तो जब निम्नितम जो तापमान होता है वो क सीत रुप्पी में सामनते सब्सक्राइब ज्यादा कम टेंपरेचर रहता है नेक कोशन देखिए उत्तर राजिस्थान में सीतरितु के समय क्या तापमान रहता है उत्तर राजिस्थान में आपको पता है समुद्र से दूरी के अनुसार और बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी उपर तापमान रहता है तो उत्तर राजिस्थान का टेंपरेचर और दक्षिन राजिस्थान के टेंपरेचर में अंतर होता है तो उत्तर राजिस्थान का टेंपरेचर सीतरितु में क्या होता है तो वह होता है बारे डिगरी सेंटिगेटर से भी कम होता है जबकि दक्षिन राइस्थार में ये 68 degree centigrade से अधिक होता है, ये चीज को आपको याद रखना है और समझना है, नेक क्वेशन देखें, राइस्थार में सीत्री तुकाल में सरदकाले इन मांसुन को प्रभावित करने वाले उच्वायुदाव वाले छेत्र कहा निर्मित होते हैं, दे समझने के लिए, आपके कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए, अगर आप इन चीज को प्रॉपर तरीके से समझ होगे, तो आप अगर आपको घुमाफिरा कर भी गोश्यन दे दिया गया है, तो आप उसका जवाब दे पाओगे, तो चलिए, देखिए इसको, राइस्थान में सीत्रितुकाल में सरदकालीन मांसुन को प्रभावित करने वाले उच्वायुदाब वाले छेत्र कहा निर्मित होते हैं, तो कहा होंगे वो, आप जानते हैं, बेकाल, जील और पेशावर के निकट ये एरिया है, जहां पर सबसे ज़्यादा उच्वायुदाब छेत्र निर राइस्थान के अंदर है ना, नेक क्वेशन देखी, राइस्थान में निर्मित उच्वायुदाब से उत्पन पवने किन के साथ मिलकर मावट में सहाइक होती है, तो वो है आपकी भूमद्दे सागरी, चक्रवातों के साथ मिलकर ये मावट करने में सहाइक होता है, ये उ किस महा तक बढ़ कर अधिकत्ग हो जाता है राईस्टान में किस समय जाकर अधिकतम अधिकत्म किस महा तक हो जाता है तो हम जानते हैं जून महां तक राईसान की भूँ Norm अपने लगती है और सब्सज्छाब्रा टापिट्रेट से जून महां रायस्थान का औसत तापमान कितना होता है तो देखिए जूर महा में 30 degree centigrade इसका औसत तापमान होता है अधिक तम 45 इस डिग्री से भी अधिक कुछ शेत्रों में इसका टेंपरेचर चला जाता है। नेक कोशन देखिए। राइस्थान में ग्रीस्म रितू में निर्मित निम्न वायुदाब के कारण चलने वाली धूल भरी गर्म, सुस्क हवाईं क्या कहलाती है। राइस्थान में ग्रीस्म रितू में निर्मित निम्न वायुदाब के कारण चलने वाली धूल भरी गर्म, सुस्क हवाईं क्या कहलाती है। ये आप सभी जानती ही, ये इस्थानिय पवन है, जिसको लू कहा जाता है, जिसके बारे में बहुत अच्छे से परीचित हैं। Next Question देखें, वर्सा रितू में सामन तह राइस्थान का तापान कितना रहता है, तो कितना रहता है? 18-30 degrees centigrade रहता है, 18-30 degrees centigrade टैंपरेचर इस वर्साकाल में रहता है राइस्थान के अंतर बारत में आने वाले दक्षणी प्रिश्चिमी मानसून की किस साखा से तुलनात्मक रायस्थान में कम वर्षा होती है? कि इन दोनों जो साखाएं बदल जाती है उन साखाओं में से किस में ज़्यादा वर्षा करता है? तो देखे हमने इसके बारे में पढ़ा था अरब सागर ये मानसून जो आता है वो सबसे पहले पश्चिमी घाट में टकराता है और वहीं पर अपनी सारी सकती लगभग बैठता है तो वो सबसे ज़्यादा जबकि वो बंगाल की खाड़ी से जो उठा हुआ मानसून होता है उसे ज्यादा ताकतवर होता है ज्यादा वर्षा करने में सक्सम होता है लेकिन वो जो वर्षा है वो पश्चिमी घाट पर ही कर बैठता है उसके आगे वो जब आता है तो बहुत हलका पड़ जाता है उसी तरीके से बंगाल की खाड़ी से जो आता है तो बंगाल की खाड़ी से आता हुआ जो मानसुन है वो वर्षा करता हुआ आता है और राइस्थान तक आते आते कापी हद तक अपनी आधरता खो चुका होता है तो वो भी बहुत जादा वर् में ज़्यादा जो प्रभावी साखा होती है तो वो कौन सी कम वर्षा करती है अरब सागरिय मानसुन वर्षा कम कर पाती है क्योंकि बंगाल की खाड़ी से उठावा मानसुन सुस्क तो होता है लेकिन फिर भी अरब सागरिय मानसुन से ज़्यादा वर्षा करता है तो आप से पूछा गया था राइस्थान में कम वर्षा किस साखा से होती है तो अरब सागर ये मांसून की जो साखा है उससे होती है नेक कुशन देखी राइस्थान में मांसून किस समय तक प्रविस करता है राइस्थान में जो मांसून है किस समय तक प्रविस करता है तो हमें पता है हम राइस्थान की निवासी हैं सामने तहा जून के अंतिम सब्ताह तक यहाँ पर राइस्थान में मानसून आ जाता है सामने तहा जून के अंतिम सब्ताह तक राइस्थान में मानसून आ जाता है नेक क्वेश्चन देखिए भारत में आने वाले दक्षणी पर्षणी मांसून से राइस्थान की कुल वर्षा का कितना प्रतिसत वर्षा राइस्थान में होती है भारत में आने वाले दक्षणी पर्षणी में जो मांसून होता है यानि बंगाल की खाड़ी का मांसुन और अर्ब सागरी मांसुन जो है उसमें राइस्थान की कुल वर्षा जो होती है राइस्थान में जो टोटल वर्षा होती है उसका कितना पृतिसत भाग इस दक्षिनी पेश्री में मांसुन के द्वारा होता है तो हम क्या है 95% जो के कारण राइस्थान का कौन सा भाग वर्षा से वंचित रह जाता है बंगाल की खाड़ी के मांसून के राइस्थान तक आने तक सुस्क होने के कारण राइस्थान का कौन सा भाग वर्षा से वंचित रह जाता है बंगाल की खाड़ी का मांसून कहां पर वर्षा नहीं कर पत माला आया जाती है तो पश्चिमी राजिस्थान की तरब बाग पहुँची नहीं पाता है तो इस वजह से पश्चिमी राजिस्थान में इसके द्वारा वर्सा नहीं हो पाती है जोकि बीच में अराउली परवत माला आ जो मनसुन आएगा वहाँ पवनों से जो पवने आ रही है मनसुन आ रहा है उसमें राजिस्थान में कहां वर्सा सबसे ज़्यादा होगी तो वह है आपका दक्षणी पूर्वी राजिस्थान यहाँ पर वार्षिक वर्सा ऑस्ता सौ सेंटिमीटर से भी अधिक होती है और द वर्सा कितनी है पश्चिमी राजिस्थान में और वर्सा कितनी है तो जब हमने वर्सा वित्रण पढ़ा था भारत का वर्सा वित्रण तो हमने देखा था कि जो राजिस्थान का कुछ हिस्सा है वो सबसे मलब कम यह प्रयाब्द वर्सा की छेत्र में आता है क्योंकि पश् सेंटीमीटर से भी कम होती है कोह सारी जगत हो दक्षिनी पूरी भाग में पिचेतर से 100 सेंटीमीटर वर्ष से सुत्रे पूरी राइस्थान में 50 से 70 सेंटीमीटर होती है नेक कोशन देखिए राइस्थान के किस बाग में सबसे कम वर्सा वर्सा की अनिश्चित्ता होती है राइस्थान का कौन सा भाग जिसमें सबसे कम वर्सा वर्सा की अनिश्चित्ता होती है तो आप जानते हैं कि पश्चिमी राइस्थानी ऐसा भाग मुश्चिता और उत्तर पश्चिमी राजस्थान में भी ऐसी स्थित्या देखने को मिलती हैं, तो उत्तर पश्चिमी वे पश्चिमी जो राजस्थान है, इसमें वर्सा की न केवल कमी होती है, बलकि वर्सा की आनिश्चित्ता भी होती है, नेक कुशन देखिए, सरद रितू में प्रारंभ में कि जैसे ही वर्षा आएगी, तो वर्षा आने के बाद जो धूलकन है, जो कि कहीं न कहीं, बहुत सारी चीजों के लिए, अलग-अलग प्राकरती घट्टाओं के लिए बेवार होते हैं, तो क्या होता है, जब वर्षा होगी तो धूलकन बैट जाते हैं, जिससे आस्पन साफ होता है, और ऐसी स्थिति में जो टैंपरेचर है, जो सूरे की केड़ने है, उस सीधी पढ़ने लगती है, बीच में कोई रुकावट नहीं होती, ऐसी स्थिति में वहां का तापमान एक बढ़ बढ़ जाता है, क्यों होता है, तो इसको हम क्या कहेंगे, आकास स्वच होना ह सरद्रितु में प्रारम में जो टापमान बढ़ता है, उसका करण क्या है, आकास स्वच होना, और यहां का जो टैंपरेचर है, वो 38 degree centigrade तक पहुच जाता है, नेक कुशन देखी, सरद्रितु के प्रारम में बढ़े हुए टापमान का कम होने का करण क्या है, सरद्रितु में आपने देखा कि टैंपरेचर बढ़ गया, क्यों बढ़ गया, क्योंकि आपसमान साफ था, तो अब यह जो कम हो रहा है, उसके बाद, सरद्रितु के बाद आपको पता है, इसका टैंपरेचर कम होने लगता है, क्यों होता है, क्योंकि जो सूर्य होता है, वो अब बढ़ना चालू हो जाता है या फिर उस साइड ही तो गिरने जिसी दी नहीं पड़ेंगी और ऐसी स्थिति में अपने आप ही वहां का टैम्प्रेचर डाउन होना चालू हो जाता है तो उत्तिर राइस्थान 20 प्रकार के स्थिति होती है कि जो वायुदाव होता है वो इसपस्ट नहीं हो पाता है इधर भी उच्छदाव हो रहा है और भी उच्छदाव हो रहा है कहीं निम्न है तो इधर भी निम्न हो रहा है तो इस वायुदार निर्मित होने के कारण महाँ पर वर्षा पवने नहीं चलते हैं और पम्नी नहीं चलेंगे, तो वर्सा भी नहीं होगी, तो ऐसी एस्थिति में क्या हैं? पम्नी भी सांत रहती हैं और वर्षा भी नहीं होती है। जितु democracy होती है रहिसार में तो वह आज़ितु की सरधूरीदु के एंतर किस भी प्रिकार का मोस्य पर्डिवर्श देखने को नहीं मिलता क्योंकि यहां पमनी सान्त रहती हैं और वर्षा भी नहीं होती है और उसका मुख्य कारण क्या है इस परस्ट वायूदा मनिर्मित नहीं होना ठीक है नेक कोश्चन देखें भारत की कुल वर्षा का कितना प्रतिसत दक्षिनी प्रश्चिमी मानसून से प्राप्थ होता है पूरे भारत की जब बात करते हैं तो दक्षिनी प्रश्चिमी मानसून है यानि बंगाल की खाड़ी का मानसून और अर्व सागरी मानसून से जो टूट सरद कालीन मांसून से प्राप्त होता है भारत की कुल वर्ट साका कितना प्रतिसत चक्रवातों में सरद कालीन मांसून से प्राप्त होता है या मावट कालीन जो मांसून है तो यह सब कैसे होता है कितना प्रतिसत होता है तो हमने देखा था हमारे भारत में मुख्यता दो ही प सूरे के मकररेखा पर नंबवत चमकने पर निमनवायुदग कहां होता है यह concept अगर आपे अगर समझा है गुस्चंप आपने अगर सही किये है तो जवाब को आना चाहिए कि सूरे के मखर तो आपको यह पता होना चाहिए अुइ मखेड़ीका का होती है, मकर्रीका का होता हुधी के अ अध्यम कभिए का होगी दक्रम में बॉख़ी तो इस वक्त हमारे यहां पर क्या होगा ठंड पर रही होगी तो ऐसी श्वटति में निम्नवायु युदाप आं होगा कहां पर होगा हिंद महासागर सेत्र में होगा ऐसे स्थिति में कहां पर होगा हिंद महासागर सेत्र में होगा और हमारे यहां पर मावठ का सीजन चल रहा होगा है ना नेक क्योश्चन देखें, सूर्य के करक्रेखा पर लंबवत चमकने पर भारत में निम्नवायोदाप कहा होता है, तो जब करक्रेखा है, कहां पर है, उत्तरी गुलार्द में है, और हमारे भारत के लगभग मद्दे से भी निकल रही है, तो ऐसी स्तिती में, यह क्या होगा, जब लंबवत होगी करक्रेखा पर सूर्य की स्तिती, तो वहाँ पर गर्मी हो रही होगी, और ऐसी स्तिती में, यहाँ पर temperature जादा होने से, वायुदाब भी यहाँ पर निर्मित होने लगेगा निम्न, तो भारत का जो उत्त्री भाग है, वहाँ पर निम्न वायुदाब न भारत की राष्ट्य वन नीती के अनुसार भौगौलिक शित्रफल का कितना प्रतिसत भाग 1 होना अनिवारे है तो कितना प्रतिसत है ये 33 प्रतिसत है 33% जो है भौगलिक पार्ट जो आपका है उसका 33% वन होना अनिवार रहे है नई जो राष्ट्य वन नेती है उसके अनुसार नैक कुश्चन देखिए भारत में वनस्पती आधारित वर्गी करण अनुसार कितने प्रिकार के वन पाये जाते हैं वनो को कितने भागों में बाटा गया है वो आपसे पूछा जा रहा है। बताईए, तो ये हैं सदा बाहर वन, पजड़ी वन या मानसुनी वन भी इनको का जाता है, सुस्क वन, मरुस्थलिय वन, जुआरिय और परवतिय वन, इस तरीके से आपके कितने हैं ये, टोटल 6 प्रकार के वनों में इसको वनस्पती आधारित वर्गीकर्ण जो है, उसके आधार पर 6 प्रकार के वन कहे जाते हैं, सदा बाहर वन, पजड़िया मानसुनी वन, सुस्क वन, मरुस्थलिय वन, जुआरिय वन, और परवतिय वन, ठीक है, नेक कुश्चन देखें, सदा बाहर वनों को किस प्रकार के वर्षा छेत्रों में पाए जाते हैं, सदा बाहर जो वन है किस प्रकार के वर्षा शित्र में पाए जाते हैं मतलब वर्षा कितनी होनी चाहिए तो जहां और सथ वर्षा 200 cm से भी अधिक होती है वहां वार्षिक और सथ तापमान है वो 24 cm के लगबग हो तो वहां पर क्या होता है सदा बाहरवनों का विकास होता है नेक्कोशन देखी, भारत में किस चेतर में सदा बहारवन पाए जाते हैं? उत्रपूर्वी भारत में, बंगाल, असम, मेगाले और तराई प्रदेश में ये सदा बहारवन देखने को मिलते हैं पशिमी घाट में अंडमान निकोबार्दीव समू, उत्री पूरी भारत में बंगाल, असम, मेगाले और तराई प्रदेश जाये हैं, महाँ पर सदा बाहरवन पाए जाते हैं, नेक कोश्चन देखी, सदा बाहरवनों में सामने तह कौन से व्रक्ष पाए जाते हैं, हम जानत सदा बाहरवनों में रबर, महोगनी, एबोनी, लोहकास्प, जंगली आम, तार, बांच ये सभी कैसे हैं, जिस सदा बाहरवनों में मिलने वाले व्रक्ष हैं, जिनकी उंचाई सामने तह 30 से 45 मीटर तक ये उंचे होते हैं, कहां तक 30 से 45 मीटर तक ये उंचे होते हैं, नेक question देखिए सदाबाहरवणों को आर्थिक दर्स्टी से उपएउगी ना होने का कारण है। किस प्रकार के वर्षा छेत्रों में पाए जाते हैं पज़ःड़ी 1 क्या है मांसूनी 1 पज़ःड़ी 1 क्या है मांसून के आदार पर जो होते हैं उनके पज़ड़ीवन कहा जाता है तो 21 चेत्र में पाए जाएंगे जहां 100 से 200 cm की वर्षा और सत्वार्सिक वर्षा होती है जहां 100 से 200 cm की और सत्वार्सिक वर्षा होती है वहाँ पज़ड़ी या मानसुनीवन देखने को मिलते हैं नेक क्वेशन मान्सुनी वन यानि पज्ज़डी वन भारत में किन खेत्रों में पाय जाते हैं? तो मान्सुनी वन जो आपके है उत्तर पूरyu प्रदेश के निचले भाग बिंद्या चलवे सतपुड़ा पर्वत छोटा नागपुर वै असम की पहाड़ियां पूर्वी घाट के दक्षणी भाग एवं पश्चिमी घाट का पूर्वी छेत्रे में ये मानसुनीवन भारत में देखने को मिलते हैं क्षिश्चिमी पज़ड़ी वनों में पाय जाने वाले मुख्य व्रक्ष कौन कौन से हैं ये सभी कि सभी पज़ड़ी वनों में पाय या वाले व्रक्ष हैं देखें ये हमारे देश में सामाने पाए जाने वाले व्रक्ष हैं क्यों क्यों कि आपको पता है भारत देश की जलवाईू कैसी है भारत देश की जलवाईू सामाने तब है मानसूनी जलवाईू है तो ऐसे इस्तेतियों में पजढ़ी बनों के पनपन की काफी ज़्यादा संभावना होती है तो इसी वज़य से यहाँ पर यह समने तोर पर देखने को मिलते हैं नेक कोशन सुस्क वन किस प्रकार के छेत्रों में पाए जाते हैं सुस्क वन किस प्रकार के छेत्रों में पाये जाते हैं तो देखे सुस्क वन कहां पाये जाएंगे जहां वर्षा कम होगी जहां उसत वार्षिक वर्षा 50 से 100 cm हो है न, वहाँ पर क्या हो वहाँ सुस्क वन पनपते हैं क्या पनपते हैं जहां से 50 से 100 cm वार्षिक वर्षा का उस्त हो, नाय क्योशन, किस प्रकार के वनों में व्रक्षों की जड़ हैं, वो लंबी और मोटी होती हैं, जब व्रक्षों की जड़ लंबी और मोटी कब होंगी, जब धर्ती से पानी कीचने का खनीजलवर लेने का कारे करती है इसकी जड़े रक्ष की तो उनको लंबा कब होना पड़ेगा जब उनको वो जो चीज है वो धर्ती के समीप नहीं मिलेगी वो बहुत ज़्यादा गहाई में उनको जाना पड़ेगा और ऐसा कब होगा जब सुखसा होगी और वो कहा है हमारे दक्ष्णी पष्णी में पंजाब का हिस्सा जो है हरियाना पूरवी राजिस्तान वैद दक्ष्णी पष्णी में उत्तर प्रदेश ये सब कैसे हैं ये सुस्क्वनों के छेतर हैं ये कैसे हैं सुस्क्वनों के छेतर हैं नेक पूशन सु सुस्क वनों के व्रक्ष हैं कीकर, भबूल, नीम, आम, महुआ, करील, खेजडी आधी सभी कैसे हैं आपके सुस्क वनों के व्रक्ष हैं यह सामने तक इतने 6 से 9 मीटर उचे पाए जाते हैं सामने देखा जाता है तो है ना एक क्वेशन, मरुस्तलिय वन सामने तक किस प्रकार की वर्सा चेत्रों में पाए जाते हैं मरुस्तलिय वन जो हैं सामने तक किस प्रकार की वर्सा चेत्रों में पाए जाते हैं तो मरुस्तलिय वन जहां 50 सेंटीमिटर से भी कम वर्सा होती है जहां 50 सेंटीमिटर से भी कम वर तो यहाँ पर मरुस्टली वन पशिमी राजिस्तान में आपको देखने को मिला है और यहाँ पर सामने आपको पता है वर्सा का इस तर बहुत ज़ादा डाउन है तो थार मरुस्तल में हमारी देखने को मिलता है जहां 50 cm से भी कम वर्सा होती है कम पत्तियां वाले व्रक्ष काटेदार और छोटे और जाडियां किस प्रकार के वनों की विश्यस्ता हैं? या फिर हाइट में छोटा होना, या फिर जाडियां जादा होना, तो यह सब किस प्रकार के विश्यस्ता हैं? नागफनी, रामबास, खेजडी, खेर, खजूर ये सभी कैसी हैं ये आपके मरुसल येवनों की वनसपती हैं मरुस्तली वन भारत में किन शेत्रों में पाए जाते हैं तो नियापती निशी तौर पर जानते हैं दक्षिनी पश्रीमी जो पंजाब है पश्रीमी राजिस्तान, गुजरात, मद्धे प्रदिस जगाओं पर ये मरुस्तली वन देखने को मिलते हैं जो दक्षिनी पश्रीमी पंजाब है और पश्रीमी राजिस्तान और गुजरात यहाँ पर ज्यादा तर देखने को मिलता है मद्यप्रद्दिय में बहुत कम भा गए लेकिन फिर भी जख्षिनी प्रश्मी मी पंजाब, प्रश्उमी राजिस्तान गुजात और मद्यप्रदीश आदी मिरुस्त लिवन भारत में देखने को मिलते हैं next question जो आई वन या दलदली वन भारत में किन चेत्रों में विक्सित हैं? तो देखे है जब आप दलदली वनों की बारें बात करते हैं तो ये बाथ तो निश्चित है कि यहाँ पर पानी की अधिक्ता होगी क्योंकि दलदल तबी बनेगा है ना तो ऐसी स्थिती में कहां पर निपेंगे ये, महानदी, गोदावरी, किष्णा ये जो नदियां हैं, उनके मोहानों पर ये सामने तोर पर डेल्टा भागों में ये पनपते हैं, तो जौरी बन दल्दली बन कहा हैं, महानदी, गोदावरी, किष्णा, कावेरी ये सभी जो उनके मोहाने पर और गंधा ब्रह्मा पुत्र के डेल्टाई भागों में जुआरियवन या दंदली वन देखने को मिलते हैं नेक क्वेशन जुआरियवनों में पाए जाने वाले मुख्यव्रक्ष कौन-कौन से हैं? कौन-कौन से हैं ये? मुख्यत वक्ष जो सबसे मुख्य व्रक्ष है देखो जब आप सुन्दरवन डेल्टा की बात करते हो यानि गंधा ब्रह्मा पुत्र के डेल्टा की बात करते हो तो उसको सुन्दरवन डेल्टा कहते हैं सुन्दरवन डेल्टा क्यों कहते हैं? हम पहले भी बात कर चुके हैं, वहां सुन्दरी नामक व्रक्ष शपाया जाता है, इस वज़े से उसको सुन्दरवन डेल्टा कहते हैं. तो देखें जुआरिय वनों की एक महुत मुख्य विसेस्ता है सुन्दरी व्रक्ष है न? और फ परवतिय वन भारत में किन शेत्रों में विक्सित हैं? तो देखिए, दक्षिन भारत में महराष्ट के महाबलिश्वर्प तथा मध्य प्रदेश के पंचमड़ी आदी उंचे जो भाग हैं, उसमें ये इस प्रगार के वन देखने को मिलते हैं. ये वन सामने तब 1500 मीटर की उ पर पाये जाते हैं, दक्षिन भारत में महराष्ट के महाबलिश्वर्प तथा मध्य प्रदेश में पंचमड़ी आदी उंचे भागों में देखने को मिलते हैं, परवतिय वन. Next question, सामने तब रख्ष 15-18 मीटर उंचे, मोटे तने, रख्षों के नीचे सघन जाडियां, पतियां घनी, सदा पाहार, टहनियों पर लताएं, आदी किस परकार के वनों की विश्यश्ता हैं? देखे, जब हमने मोटी जड़ के बारे में बात की थी, तो हम समझ गये थे, यह सुस्क वनों का या मरुस्तली वनों का मेटर हो सकता है, लेकिन जब हम मोटे तने की बात कर रहे हैं, जब रख्षों के नीचे सगन जाडियों की बात कर रहे हैं, ब्रख्ष की हाइट 15-18 मी विशेष्टाएं हैं, यह सभी कैसी हैं, यह परवतिय वनों की विशेष्टाएं हैं, आपने देखा भी होगा परवत पे जो पाहाड उगते हैं, उसके सामने तोर पर जो उसका बेस होता है, किसी भी व्रख्ष के नीचे का जो इससा होता है, वहाँ जाडियों उग जाती तो यह एक environment है जिसमें एक particular type ही वनस्पति ही उपती है तो इस वज़े से जैसे जैसे इस्थान होगा वैसे ही वनस्पतियां वहाँ पर परणपती हैं तो परवती वनों की यह विशेस्था है परवती वनों में अधिक उचे स्थानों में कौन से व्रक्ष पाये जाते हैं तो परवती वनों में अधिक उचे स्थानों पर कौन से व्रक्ष देखने को मिलते हैं तो अधिक उचाई पर क्यों से मिलेंगे यूजेनिया, मिचेलिया, रोडेंड डॉस, आदी टाइप के व् ले मिलते हैं, नेक कोईशन परवती वनों में 1500-1500 मेटर उचाई वाली चौन से वनस्तिया पाइ जाती है तो चोड़ी पतिवाले औउक चेश्टनट ये मुक्ह क्यों से पाइ परवती वनों में 1500 से 3000 मीटर तक उचाई पर कौनसी वनस्पती पाई जाती है तो आप जानते हैं संकुधारी व्रक जैसे देवदार हुआ, स्पूरूस वार्चीड आदी, यह सभी क्या हैं? यह सभी 1500 से 3000 मीटर उचाई पर परवती वनों में इस्सा होते हैं. नेक क्वेशन, परवती वनों में 3000 मीटर से भी उचे स्थान पर कौनसी वनस्पतियां पाई जाती हैं? तिके बहुत ज़्यादा उचे पर हम पढ़ चुके हैं, लेकिन जब 3000 मीटर से उचे की बात करें तो कौनसे वनस्पतियां हैं? आपकी अलपाइन वनस्पती जैसे सिल् पर, बर्च और जुनीपर. नेक क्वेशन, भारत में प्राणियों की कितनी प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं? तिके कुछ क्वेशन ऐसे होते हैं, जो की कंसेप्ट के हिसाब से आपको जाना ज़रूरी होता है, यह मैं आपसे पहले भी बोल चुना हूँ, तो हर क् ठंग से देखेगा, चाहे वो आपको एक्जाम के लाइक लगे या ना लगे, लेकिन आपको हर एक लाइन को बहुत अच्छे से समझना है, ध्यान देना है, ताकि अगर किसी भी कोशन को कोई घुमा फिरा कर पूंच लिया जाए, तो आप उसमें अठके नहीं चलिए. भा कि अपने बच्चें को अपने इस्तनों से दूद पलाते हैं, वो कैसे इस्तंधारी जीव कहलाते हैं, फिर तेरह सो तेरा पक्षी के पर जाती हैं, पक्षी आप जानते हैं, चार सो आट सारी सरप, सारी सरप कौन से होते हैं, जैसे साप हो गई, चिपकली हो गई, जो सामन तोर पर रेंगने वाले जो जीव होते हैं, है न, 117 में उबहचर, उबहचर कौन से हैं, जो जमीन पर और जल में, दोनों में ही वास कर सकते हैं, जो जमीन और जल दोनों में वास कर सकते हैं, जैसे आपका मगर मच हो गया, है न, ये कैसा है, उबहचर जीव है, तो 117 में पर प्राणियों की प्रजातियां वो अलगलग कितने प्रकार की प्रजातियां वो आपके डेटा दिया गया है तो लगवग यहां पिछेतर हजार प्रजाति मुखेतर टोटल पाई जाती हैं भारत में पाई जाने वाले प्राणियों की प्रजातियां संपूर्ण विसका कितना प्रतिसत हैं भारत में जो टोटल प्राणियों की प्रजातियां देगा प्राणी सब्द से मतलब क्या है प्राणी सब्द से वो जो चलता हुआ जीव हो जैसे कि कोई भी हम आप या फिर को तो वनस्पति साथ में हम पेड़ पौदों के बारे में बात करते हैं लेकिन प्राणी साथ में हम जीव जंतों के बारे में बात करते हैं तो यह प्राणी सास्त्र के वाला हिस्सा है प्राणीयों की प्रजातियां पूचेगे यहां पर वनस्पतियां सामिल नहीं होती हैं इस आपको पता है कितनी प्रजातियां है 25 000 की स्थिन तरह कितना पृतिसत प्रतिसत थो इस इंद्यार जीव भारत में किनिस्थानों पर पाए जाते हैं तो यह का में पाए जाते हैं असम करनाटक और केरल के उस्ट में तथा आदरवनों में यह देखने को मिलते हैं एक सिंग वाले गैंडे भारत में किनिस्थानों पर पाए जाते हैं एक सिंग वाले जो गैंडा होता है भारत में किनिस्थ पर पाए जाता है तो देखिए वो आपका पश्चिम बंगार असम' के दल्डली छेत्र इनने वह देखने को मिलता है पर्षिमी दंगार और असम के डल-दली छेत्र, जंगली गधे मैं उउत के निस्थानों पर पाए जाते हैं, जंगली गधे मैं उड़ के निस्थानों में पाया जाते हैं और और जो है आपको पता है thing my.' लेजिस्तान का जाज का जाता है तो मरुस्तल में पाया जाएगा सामने डर पर तो इ gelak कीसे कहा जाता है तो तकशेब एक फरकार का छोटा हीनरग है चोटा हीडर्ण है, उसको गैजल कहा जाता है, नैक कुशन, विस्व का एक मात्र देश जहां सेर वे बाग दोनों पाए जाते हैं, मेरे को लगता है कि इसका अंसर आप सबको निश्चित रूप से पता है, यो कि हम जानते हैं हमारा भारत देश ही ऐसा है जहां सेर और बाग दोनों मिलने को मिलते हैं, भारत है ना, नेक कोशन, भारतिये सेर किस छेतर में पाए जाते हैं, भारतिये जो सेर हैं, वो किस छेतर में पाए जाते हैं, तो वो आपको पता है, गुजरात के गिर के जंगलों में सेर पाए जाते हैं, गुजरात के गिर जंगलों में भारतिये बाग भारत में किन छेत्रों में पाए जाते हैं तो आपका मद्धर पदेश जारकंट के वनों पशीमी बंगाल के सुन्दर वनवे हिमाली छेत्रों में सामने तरफे देखने को मिलते हैं मद्धर पदेश जहारखंड के वनों, पश्षीमी बंगाल के सुन्दर वनों हिमाली छेत्रों में देखनी को मिलते हैं। नेक क्वेशन, लद्दा के हिमाली छेत्रों पाए जाने वाले प्राणी कौन से हैं? याक जो एक प्रिकार के बैल जैसा दिखाई देता है, और काफी बड़ा होता है इसका जो वेट होता है लगवगवग होता है, तो यह क्या है एक नीली प्रिकार की भेड है, उसकी पर जाती है जंगली भेड, कियांग, ये काफी important है, तिब्वती जो जंगली गयदा है, उसको कियांग कहा जाता है, तो कियांग और कुछ इस्तानों पर लाल पंडा भी देखने को यहाँ पर मिलते हैं, नेक कोशन, विस्व का एक मातर देश जहां घडियाल पाए जाते हैं, विस्व का पात करते हैं, तो ज़िकि एक घडियाल क्या है, मगरम novamente ये लगवग होते हैं ये, लेकिन ये पूरे विस्व में केवल अमारे यहाँ पर भारत में देखने को मिलते हैं, खेंग हो सकते हैं आप करते हैं, राजिस्थान के वनों के बारे में तो 37 application है, आपका राजिस्थान में कितने छेत्रफल में वनस्पती मिलती है तो ये है आपका लगबत 34,610 वर किलोमेटर छेत्र है जहां पर वनस्पती मिलती है और राज जिक कर जो कुल छेत्रफल है उसका मातरी 10.12 प्रतिसत ही है कितना प्रतिसत है ये राजिस्थान में सघनवन आवरण छेत्र कितना है? राजिस्थान में जो सघनवन आवरण छेत्र है वो कितना है? तो हम जब पृतिसत की बात कराएं तो यह बहुत कम है, 3.83% ही यह है, 3.83% ही यह आपका है, जो आवरण छेत्र है, राजिस्थान में सघनवन आवरण छेत् वल कितना है, तो कितना है यह, यह आपका 0.03 हेक्टर है, कितना है, 0.03 हेक्टर है, जो प्रतिवेक्थी वनचेतर पर है, नेक कोश्चन देखिए, भारत में प्रतिवेक्थी वनचेतर वल कितना है, तो वो मात 0.13 हेक्टर है, राइस्थान में कितना था, 0.03 हेक्टर मात है, तो वो इससे भी कम है, नेक कोशन देखिए, राइस्थान की प्राकरतिक वनस्पति कितनी प्रकार की पाई जाती है, राइस्थान में जो प्राकरतिक वनस्पति है, वो कितनी प्रकार की पाई जाती है, तो देखिए वो आपके है, वन, घास और मरस्थली वनस्पति, वन पा गया है रायस्ान में जो वन हैँ उनको कितने भागों में वर्गी क्रत किया गया है तो यह आपके हैं उस्टिय कटिबन दिया लिवन उस्ट कटिवन पdoing दिया शुस्क पजहड़वन और डाया ॥ ुपोष्ण परवतिया वन इस प्रकार से यह 3 भागों में वर्गी नाजित्थान में कहां पाय जाते है तो ये है पश्यमी मर्ष्तलें शुस्क और अर्द्थित्र सुस्क प्रदेश में ये पाय जाएंगे जैसे कि जैसंन मेर हो गए बाड मेर पाली बिकानेर चूलू नागो और शीकर जुंजुनू जीसे चीट्र हैं जो पस्षिमी वर्ष्थली जो छेत्रे हैं सुस्क और दर्ज सुस्क प्रदेसों में उस्ट निकर्टी बंदिया बन पाए जाते हैं राज़्थान के सुस्क बनों में पाए जाने वाले मुख्य ब्रक्ष कौन से हैं? रायस्टान का जो सुस्क वनओं वाला जो छेतर है उसमें कौन से मुखेरक्ष पाए जाते हैं, तो वो हैं खेजड़ी, रोहिड़ा, बैर, कैर और थोट, यह सब ही कैसे हैं, रायस्टान के शुस्क वनओं में पाए जाने वाले मुखेरक्ष है, न सक अधुशन, मरुस्थल मरुस्थल का कल्प रक्ष किसे कहा जाता है ये question कापी important है इसका दियाद रखेगा मरुस्थल का कल्प रक्ष किसे कहा जाता है तो वो है खेजड़ी खेजड़ी गो मरुस्थल का कल्प रक्ष कहा जाता है नेक क्वेशन, मरुस्तलिय छेत्र में पाए जाने वाले मुख्य जाडियां कौन सी हैं? तो वो हैं आपकी फॉग, आकडा, कैर, लाना, अरना और जड़वेर, ये सभी कैसी हैं? ये मृस्तलिय जाडिया हैं फॉग, आकड़न, कैर, लाना, अर्णा जड़वे नेक कूशन मरूस्तलिय छेत्रों में पाए जाने वाली पिरिसिद घास कौनशी है यहाँ पर देखे सेवण और धामण नाम की दो घास पाए जाती है शेवन जो धारू पसों के लिए होते हैं, ये दूद बढ़ाने का काम करती है, जो दूद देते हैं उन पसों का, और धामन, ये धामन जो घास है, ये पसों के लिए पॉस्टिक आहार के तौर पर यूज की जाती है, तो शेवन और धामन इस छेतर की मुखे घासे हैं, नेक क सो सेंटीमीटर वाले वर्षा छेतरों में पाए जाते हैं, ये कहां पाए जाते हैं, जहां पचासे सो सेंटीमीटर के मद्ध वर्षा होती हैं, वहां पर पाए जाते हैं, नेक क्वेशन, राजिस्थान के किन छेतरों में उस्ट्न कटे बंदिय सुस्क पज़डवन पाए तरह उस्ट कटी बंदिया सुस्क पत जड़वन पाए जाते हैं नहीं कोईशन देखिए राइस्थान में उस्ट कटी बंदिया सुस्क पत जड़वनों को रक्ष विद्धता अनुसार कौन से उप्रकारों में वर्गी क्रत किया गया है तो देखिए ये हैं सुस्क सागवान वन है, सालर वन, बास वाले वन, धौकड़ा का वन, पलास के वन, खैर के वन, बबूल के वन, और मिशत्र परण पाती वन, ये क्या है, ये वास्त एकता में, जिस प्रिकार के वक्ष, जिस जगए जगे जगे मिलते हैं, उसी के आधार पर इनको वरगीकरत कर दिया गया है, जहां सुस्क सागवान वन हैं, वहां सागवान ज़्यादा मिलते हैं, सागवान के पेड़ी ज़्यादा मिलते हैं, वहां सालर के मिलते हैं, बास के जहां मिलते हैं, वहां तो बास कई वन कह दिया, देखी बासवाडा का तो नाम भी बास के उपर रखा हुआ है, अपने कभी के बन बबूल जाता होते हैं और बबूल के बन ठीक है चलिए नएक क्वेश्चन राइस्थान में सुस्क सागवान वन किन जिलों में पाए जाते हैं तो देखिए जैपूर डूंगरपूर जालावड़ और सित्वाडगड़ और बारा जो छेत्र हैं यहाँ पर सामने तोर जो सागवान वन देखने को मिलते हैं यहाँ पर यहाँ पर यह काफी महत्रा में देखने को मिलता है लेकिन कहां पर यहाँ दो सो चालिश से साड़े क्वेश्च मीटर ब्ल्श में राइप है। सुस्क सागवान वनों में कौन से व्रक्ष पाए जाते हैं, तो यह हम जानते हैं, सागवान में सागवान वनों में सागवान तो मुख्यर पाए जाएगा, जो 50-50% तक पाए जाता है, और इसके साथ जो अन्य जो हैं, वो कौन-कौन से हैं व्रक्ष पाए जाते हैं, तेंद पाला साहिन ना करने के कान राइस्थान में किन छेत्रों में विस्तार है साग्मान जो व्रक्ष होता है आपका इसमें यह नहीं तो अधिक सर्दी साहिन कर पाता है नहीं यह पाला साहिन कर पाता है तो ऐसी स्थेते में हर जगह है तो इपनप ही नहीं सकता तो राइस्थान म हैं वहाँ पर सागवनब्रक्स पाए जाते हैं जालत तर नहीं कुछ हैं राइस्थान में सालर वन किन जिलों में पाए जाते हैं तो यह देखें गुदैपूर, राजसमन, चितौरडगड, सिरोही, पाली, अजमीर, जैपूर, अलवर और सिकर यह कैसे चित्र हैं यहाँ पर सामयन तोर पर सालर वन पाए जाते हैं लेकिन सालर वन की विश्यिस्ता यह है कि उस साड़े 400 मिटर से अधिक उचाई पर सामयन तोर पर देखने को मिलते हैं पीटियां किसी में लिया जाता है तो देखि जो हैं लकडी की pack किया जाता है आपने फरकडी हैs वो सब किसे बनते हैं, वो सालर रक्ष के बनाए जाते हैं और ये गौंद का भी बहुत अच्छा स्रौत माना जाता है, ठीक है? नहीं क्वेशन देखी, राजिस्थान में बास के वन किन छेत्रों में पाए जाते हैं? तो कौन से हैं ये? बासवड़ा, चित्तौटगर, उदैपूर, बारा, कोटा वरे, जरी के परचौर वर्षा वाले चेत्रों में बास के वन पाए जाते हैं बास के वनों में पाए जाने वالे व्रक्ष कौन से हैं? कि बास के वनों में बास तो पाया ही जाएगा, साथ में धाकडा, सागवान, धोकडा अधी भी पाय जाते हैं, बास, साग, धाकडा, सागवान, धोकडा, यह सभी इसमें पाय जाते हैं बास के वनों में, नेक क्योश्चन देखे, बासवाडा का नाम किस वनस्पती के अधिक एदिक्ता के करन रखा गया है तो हम जानते हैं बासवाड़ा में बास बहुत जला मिलते हैं इसले इसको बास की अधिक्ता के करन इसका बास वाड़ा नम रखा गया है राइस्थान में उस्टन कटी बंदिया सुस्क पद जड़वनों का कौन सा उपर प्रकार सरवादिक पाए जाते हैं? यहां पर धौकरा के वन पाए जाते हैं, तो कौटा, पोटा, बून्दी, सवाई मादोपूर, जैपुर, अलवर, अजमिर, उदहपुर, राशमन, चितोड़ोकर, ये सबी कैसे हैं? यहां पर धौकड़ा के बन पाए जाते हैं और यह विशेशता क्या है? 240-760 मिटर की उचाई पर यह अधिकता में देखने को मिलते हैं Next question धौकड़ा के बनों में पाए जाने वाले ब्रक्च कौन से हैं? तो दौक्टरा के वनों में दौकडा मिलेगा आपको जिसको हम धौक भी कहते हैं उसके अलावा आरुंज, खेर, खेरनी, सालर, गॉंदल जैसे व्रक्षबी देखने को मिलते हैं जया तलहेटी शेत्र होता है, वहाँ पर धौकडा के साथ पलास भी देखने को मिल जाता है और कभी कबार ज़ट बेरो और रसा भी देखने को मिलता है नैक क्यूशन देखी, धौक की लखड़ी का किस प्रकार उपयोग किया जाता है? क्योंकि ये काफी मजबूत होती है नेक कुश्चन देखे पलास के वन किस प्रकार के छेतर में पाय जाते हैं पलास के जो वन हैं वो किस प्रकार के छेतर में पाय जाएंगे तो ये आपके धरातल जग कठोर होता है पत्रीला होता है या कंक्रीट होता है अब एक चक्रत कम मिट्टी वाले जो छेत्रों होते हैं, वहाँ पर पलास के व्रेक्ट चिपाये जाते हैं पहाडियों के मते जो जल पठा दी धराता लें, उसमें भी ये सामने तरुप मुकित है, देखने को मिलते हैं नेक कुशन राजस्तान में किन जिलों में स्थित हैं, राजस्तान के जो खेर के वन हैं, वह जालावाड कोटा बारा चित्वाड़वे सवाई माद उपर में हैं तो राजस्तान का जो दक्षनी पठारी भाग है, वहां पर इस सामने तरुप मिलते हैं तो यह सारा भाग कैसा है, राजस्तान का दक्षनी पठारी भाग है, जालावाड कोटा, बारा चित्वाड़वे सवाई माद उपर, यहां पर यह खेर के वन मिलते हैं नेक कुशन देखें तो बेर, धौकड़ा, अरुंज के वरक्ष हैं यह सब यहां पर पाए जाते हैं बेर, धौकड़ा, अरुंज के वरक्ष हैं इसमें पाए जाते हैं, खेर के अत्रिक्ट नेक कुशिशन देखें बबूल के वन राइस ठान में किन जिलों में पाये जाते हैं? तो बबूल के वन जो हैं आपके गंगा नगर, विकाने, नागॉर, जालॉर, अलवर, अरत पुरादी सभी जग़ा पर यह पाये जाते हैं और यह क्या है विरल वन छेत्र होते हैं विरल वन छेत्र का मतलब यहां बहुत दूर दूर पर पर देखने को मिलते हैं और कम नमी वाले भाग जो होते हैं उसमें इनके अलावा भी और व्रक्ष पाए जाते हैं लेकिन यहां पर सामने से बहुत ज़्यादा कम नमी देखने क को मिलती है इसलिए यहां पर केवल बबूल ही उपाते हैं सिस्थिती में नेक कोशन देखिए बबूल के वन में वन के साथ अन्य कौन से वक्ष मिलते हैं बबूल के वन में अन्य कौन से वक्ष देखने को मिलते हैं बबूल के साथ तो देखिए कोशन कुछ इस तरीके से था बबूल के अलावा यहां पर कौनसे ब्रक्स देखने को मिलेंगे तो जब आप बात करते हैं बबूल में बबूल का पेट तो मिले गई लेकिन सामाने सिते में क्या है नमी बहुत कम होती है तो बबूल अकेला देखने को मिलता है सामाने तोर पे लेकिन जब थोड़ी सी भी नमी बढ़ जाती है तो नीम, हिंगोठा, अरुंज, कैर और जड़बे, रादी भी इसमें देखने को मिलते हैं लेकिन कब जब नमी थोड़ी सी जादा बढ़ जाती है ठीक है तो बबूल के वनों में अगर आप से पूँचा जाए कि कौन से व्रक्ष मिलते हैं तो आपको इन सब के नाम आप ले सकते हैं लेकिन जब इस पेसली जब फूचा जाए कि जहां नमी विश्यस तोर पे कम हो वहाँ पर काँची व्रक्ष पाए जाते हैं तो वहाँ पर केवल बबूल के व्रक्ष पाए जाते हैं वहाँ पर ये व्रक्ष नहीं पाए जाते हैं जब कम नमी से थोड़ा सा इंक्रीज होत तो मिश्रिट परणपाती बनने आपके शुरोही, उदैपूर, राजसमन, चित्तौडगर, कोटा और बारा में देखने को मिलते हैं राइस्चान के दक्षिनी पहड़ी चेत्र में इस सरवाधिक देखने को मिलते हैं मिश्रित परणपाती का मतलब क्या हो गया, यहां पर सभी प्रकार के परणपाती का मिलते हैं तो मैंने ज़सा की बताया कि यहां पर किसी भी रख्ष विसीज का इस्थान नहीं है, यानि कहनेकार थिया कि वो ही रख्ष यहां सर्वादिक मिलेका ऐसा कुछ नहीं है, यहां सब ही प्रकार के रख्ष अलग-अलग देखने को मिलते हैं. तो यहाँ पर आवला, सीसम, सालर, तेंदू, अमलतास, रोहन, करंज, गूलर, जामुन, अर्जुन, जैसे बहुत और भी प्रकार के बनरवरक्ष यहाँ पर देखने को मिलते हैं ठीक है, नहीं क्वेश्चे राजिस्थान में उपोष्ण परवतियवन कहां पाये जाते हैं तो राजिस्थान में केवल आबू परवतियवन जो छेतर हैं, वहाँ पर यह उपोष्ण परवतियवन पाये जाते हैं इसके अलावा राइस्थान में नहीं देखने को मिलते हैं, ये काफी सगन होते हैं, सदा बाहर और अर्ज सदा बाहर व्रति की होते हैं, मतलब ये हमिशा हरे रहते हैं, तो राइस्थान में उपोष्ट्म परवतिय वनों में कौन से व्रक्ष पाये जाते हैं? तो कौन से रक्ष पाय जाते हैं आम, बास, नीम, सागवान आदी जहें यह सभी टाइप के रक्ष यहाँ पर देखने को मिलते हैं और यह काफी सगन होते हैं लेकिन राइस्थान का जो टोटल वन चेत्र है उसका आधा प्रतिशत यानि 0.5% भी उससे भी कम चेत्र में इस प नहां पर आम, बास, नीम, सागवान जैसे व्रक्ष ज्यादा तर देखने को मिलते हैं भारत में सरुप्रतम कौन सी वन निती कब अपनाई गई जो भारत में सरुप्रतम जो वन निती आई थी वो कब अपनाई गई थी तो वो आई थी आपकी 1894 में 1894 में पहली वन नीती आई थी थी हमारे देश में हैं ना, ना कोशिषन देखिए स्वातन्तर ता के बाद किस वर्ष नई वन निती घोषित के गई है, जो स्वातन्त्र हो गया हमारे देश उसके पहली जो आपकी वन निती थी वो कब घोषित हुई, तो वो घोषित होई थी 1952 में और जिसमें आपने पढ़ा भी है जिसके तैस 33% जो भूमी है उसका वन होना अनिवारे है, है ना, 1952 की जो वन नीती है उसके तैस 33% भूमी वन होना अनिवारे है, जो की बहुत कम हिस्सा भी इस वक्त भारत में वन है, नेक कोशन देखिए, उनीसो अठ्यासे में घोसित नवीन वननीती के प्रमुक तीन लक्षे क्या है, जो उनीसो अठ्यासे में घोसित हुई थी, नई वननीती, उसके प्रमुक जो तीन उद्देशे रखे गए थे, उनको वो क्या है, क्या लक्षे रखे गए थे, तो पहला तुसरा था वनसपति और प्राणियों जैसे फ्राकर्तिक धरोवर हैं, उनको सुरक्षित रखना, उनको रुणियादी आवश्यक्ताओं के पूर्ति, ये तीसरा लक्षे था, ठीक है, इस तरीके से तीन लक्षे रखे गए थे, पर्यावरन इस्तिर था, पहला लक्षे था, दूसरा इस्थेता प्राकर्तिक धरोवर जैसे वनस्पति हो गए, प्राणिये हो गए, जीवजन्तु हो गए, उनको संरक्षेता और सुरक्षेत रखना और तीसरा जन सामने की बुनियादी आवशक्ता है जो इन चीजों से संबंदित है वो पूर्ती की जा सके नेक क्वेशन देखें, वन अनुसंधान केंदर दहरादून में केंद्रिय मरू वन छेतर अनुसंधान जो जोतपुर के अंदर है, उसका उद्देश क्या है मुक्य? उनका उद्देश है वन छेतरों का विस्तार और मरुस्थल प्रसार पर नियंतरन वन छेतरों का विस्तार और रेगिस्तान जादा ना फेलें, इसकी उपर उनका नियंतर्ण करना यही इनसंधान केंद्रों का मुख्य उद्धिश्य है नेक क्वेशन देखिए वानी की पंडित पुरुसकार वे व्रक्षे मित्र पुरुसकार आदि किस छेतर में दिये जाते हैं नेक कोशे वन्य जीवों के शिकार पर अंकुष वे सनरक्षे करना इन वन्य जीवों को भारत के किस महान सासक के सिला लिखों में इसका विरुण मिलता है तो हम जानते हैं वो है असुक जिसको असुक महान भी कहते हैं तो उसकी जो सिला लिख है उसमें वन्ने जिवों के सिकार पर अंकुस और सर्रक्षण के बारे में लेख मिलते हैं ने कुशन देखिए भारत में वन्य जीवों के संडरक्षण हे तो कितने जीव मंडोलों को आरक्षट या इस्थापित किया गया है तो देखिए ये 15 जीव मंडल हैं जिसमें से नंदा देवी, सुंदरवन, मानस, नौक रेक, मनार की खाडी, नील गिरी, सिमली पाल, नाम द दफा, थार का रेकिस्तान, उत्रा खंड, कच्छ का छोटा रंड, काहना, उत्री एंडमान, ब्रहद, नीको, बारवे, काजी रंगा, ये 15 जीव मंडल हैं जिनको वन्य जीवों के लिए संडरक्षण किया गया है ने कुशन भारत में वन्य जीवों को संडरक्षण प्रदान करने के लिए कितने वन्य जीव अभ्यारनों वेराश्टी उद्धानों की स्थापना की गई है देखिए इससे बहुत सारी कोश्चन्स आपके कोश्चन्स में आते हैं तो इसकी एक-एक लाइन काफी इंपोर्टेंट टोटल आपके 565 जीव अभ्यारन हमारे जिसमें इस्थापित किये गए हैं और 89 राष्ट्रे उद्धान इस्थापित किये गए हैं तो 565 वन्य जीव अभ्यारन और 89 राष्ट्रे उद्धान इस्थापित किये गए हैं नए कोश्चन्स देखिए भारत के किन दो राष्ट विस्विरासत में सामिल किया गया है यह कोश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है तो यह याद रखिए कि आप बारत के किंदो राष्टे उद्धानों को विस्विरासत में सामिल किया गया है तो यह है काजी रंगा जो असम में है और दूसरा है केवलादे जो आपके राज्य में स्थित है जिम कॉर्वेट राष्ट्य उध्यान जो है वो किस राज्य में है तो हम जानते हैं वो उत्राखंट के अंदर स्थित है ने कोशन काना राष्ट्य उध्यान किस राज्य में स्थित है तो काना राष्ट्य उध्यान आपका मंध्य परदेश में है नेक् कि पलामू राष्ट्रे उद्धान किस राज्य में इस्टित है पलामू जो है राष्ट्रे उद्धान वो किस राज्य में है तो आपका बिहार के अंदर इस्टित है ने क्वेशन दाजी गाम राष्ट्रे उद्धान किस राज्य में इस्टित है तो दाजी गाम आपका जमु मुकस्मीर के अंदर है, है ना, नेक क्वेशन, सुंदरवन राष्टे उध्यान किस राज्य में इस्थित है, सुंदरवन से ही आप समझ गए होंगे, तो यह कहां पे होगा, यह पशिम बंगाल में होगा, सुंदरवन राष्टे उध्यान कहां पे है, पशिम बंगाल में है, सांत घाटी राष्ट्य उध्यान किस राज्य में इस्थित है तो आप जानते हैं ये केरल में है ना नंदन कानन राष्ट्य उध्यान किस राज्य में इस्थित है नंदन कानन काफी important राष्ट्य उध्यान है questions कि सबसे, तो देखिए नंधन पान राष्ट्य उद्धान कहा है, ओडिषा के अंदर इस्तेत है, इसी तरीके से काईबुल लम्जाओ رाष्ट्य उद्हान किस राजय में स्थेत है, काईबुल लम्जाओ राष्ट्य उद्धान किस राजय से सम्दित है, तो ये आपका मादुपूर में हैं कहां पे है ये मनिपूर के अंदर नेक कोशन देखिए अन्ना मलाई राष्ट्रे उध्यान किस राज्य में इस्थित है ये कोशन भी कई बार आया है तो इसको भी याद रखेगा ये अन्ना मलाई जो है आपका तमिलाण में इस्थित है नेक कोशन देख इस्तित है राहिस्थान में सवाई मादोपुर के अंदर राष्टे उध्यान इस्तित है ने कुशन देखिए भारत में मुक्तब पाई जाने वाली संकटापन जनतू प्रजातियां कौन सी हैं संकटापन मतलब जिनके ओपर संकट है जो खत्म होनी की कगार की स्तिति में आख हादी जो हैं यह सब क्या है यह आपकी संकटापन जनतू प्रजातियां है बाग, चीता, हाती, गर, सिंग, घर्याल, गैडा और कस्तूरी म्रग यह सब दिक कैसी हैं यह संकटापन जनतू प्रजातियां है ने कुशन राईस्थान का राजी पसू कौन सा है राईस्थान का राजी पसू निशित रुप से हम जानते हैं चिंकारा इसका राजी पसू है राईस्थान का चिंकारा है ना नेक कोशन, राइस्थान राजे में कितने वन्य जीव अभ्यारने हैं, तो कितने हैं, 22 वन्य जीव अभ्यारने हैं, राइस्थान के अंदर हैं, नेक कोशन, राइस्थान के किस जिले में राष्ट्री मरूध्यान इस्थित है, तो हम जानते हैं, ये जैसल मेर की अंदर इस् राज़न की किज जिले में इस्तित है शर्च का अप्धिया रन्य कि जिले में है तो यह आपके अलवर जिले के अंदर 20 थैं मुकंद्रहईटर ही संब भात तकने राज़सें के कि से जिले में है तो मुकंद्रह र में नापके कोटा में इस्तित है, वुकंद्रा हिल्स अभ्यारण कहां पर है, कोटा के अंजर इस्तित है, ना क्वेशन देखिए, राइस्थान के कौन से दो अभ्यारण बाग्चन रक्षन के लिए हैं, तो देखिए, एक तो आपका रंधंबौर हो गया और दूसरा आपका सरिश्का, रंधंबौर्जो राष्ट्रे उध्धान और सरिश्का राष्ट्रे उध्धान ये दोनों ही बाग्चन रक्षन के लिए आरक्षित हैं, ना क्वेशन, केवला देव राष्ट्रे उध्धान किस पक्षि के लिए प्रिसिद है, केवला देव राष्ट्रे उध्धान किस प तो कौन सा है यह राष्ट्ट्र मरू उध्यान जो है वह जिवास्म सं रक्षन के लिए प्रिसिद्ध है नेक कोशन, कुरंजा राज्य के लोक साहित्य का चर्चित प्रवासी पक्ची है, इसका महत्पून केंदे स्थान कौन सा है, मतलब यह कहां देखने को मिलते हैं, तो यह आपके खींचन जो जोदपूर में स्थित है, वहाँ पर देखने को मिलते हैं, तो इसका केंदे स्थान क्या है कीचल जोदपूर में नेक क्वेशन राइस्थान में आखेट निसिद्ध छेत्र कितने हैं आखेट का मतलब सिकार तो जहां सिकार नहीं किया दा सके ऐसे छेत्र कितने हैं राइस्थान में तो राइस्थान के वारा निर्धारे श्तेति छेत्रा एसे हैं, जो आखेट में शिद्ध हैं, नहीक कॉस्ट, राइस्थान राजे का जावी कुध्यान जो है वो कहा श्तित है, तो राइस्थान राजे का जावी पक्ची कौन सा है, गोडावन है इसका, और गोडावन का प्राकर्तिक वास ये भी कापी important बात है कि प्राकर्तिक वास अगर गोडावन का पूचा जाए तो वो पश्चिमी राजिस्तान है और गोडावन अपने प्राकर्तिक जो वास है पश्चिमी राजिस्तान है उसमें भी अभी ये बहुत कम देखने को मिलते हैं next question देखिए राजिस्तान में घडियालों के संरक्षण ही तो कौन सा राष्टे जीव अभ्यारने इस्थापित किया गया है देखिए आपको विश्व में जो घडियाल होते हैं केवल भारत में ही देखने को मैलते हैं और उसमें भी अभी संकटा जीव अब भारत में स्थी में आ गए हैं तो राष्ट्रे जो नदी है तो वहां पर शंबल नदी के우कर राष्ट्रे चंबल घडियाल अभ्यारन ने इस्थापित कियां गया ने simon राजस्थान राजे का प्रमुक अब्यारन है ताल शापर वो किस जिले में है तो वो आपके चूरू के अंदर है तो वो आपके पूर्णी जिले के अंदर है राजस्थान राजे का प्रमुक अब्यारन है कुंबल गड़ वो किस जिले में है तो इसके नाम से ही आप समझ रहे हैं ये उदरपुर के अंदर है ये कहाँ पर है ये उदरपुर में है राजस्थान राजे का प्रमुक अब्यारन है मांट अबु किस जिले में है तो इसके नाम से पता है मांट अबु कहाँ पर है राज्थान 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 रा स्राइस्तान राज़ίας का प्रुम काप भ्हारण टाड गड रावली किس जिले में इस्थेत? राज्थान राज्जा का प्रमुखब्यारन टाडगर रावली है वो किस जिले में है तो वो आपके आजमीर जिले के अंदर इस्थित है वो कहां पे है वो आपके आजमीर जिले में है ने क्वेशन राज्थान राज्जा का प्रमुखब्यारन ने जंबा रामगर किस जिले म हैं तो वो आपके जहपूर के अंदर इस्थित है कहा पे है वो जहपूर के अंदर है नहीं क्वेश्चन राइस्थान राजा का प्रूम का बहरन रामसागर किस जिले में इस्थित है तो रामसागर आपका धौलपूर के अंदर इस्थित है तो राइस्थान राजा का प्रू खेजड़ली बलीदान जो है वो किसके पृति जागुर्ता पैदा करता है किसके जागुर्ता का प्रतीक है तो हम जानते हैं खेजड़ली पर्यावर्ण से संबंद जागुर्ता का प्रतीक माना जाता है ठीक है एक क्वेशन खेजड़ली बलीदान जो है उसकी घटना किस जोद्पूर के जो महराज थे उन्होंने ग्राम खेजड़ेली में खेजड़ी व्रक्ष को काटने का आदेश दे दिया था और उसकी शुरक्षा करने के लिए खेजड़ी विल्दान का गटना करम हो गया तो यह क्या है यह किस गटना करम का प्रति उत्तर था 28 अगर 1730 में ज इससे आप इसकी इंपोर्टन्स समझ सकते हैं नेक कुश्चन देखिए खेजड़ी वलिदान का नित्रत किस ने किया था खेजड़ी वलिदान का नित्रत किस ने किया था तो हम जानते हैं अम्रते देवी थी जिन्होंने खेजड़ी विल्दान का नित्रत किया था नेक कु सब्दों से ललका रहा था यह कोशन आपके आप भी चुका है तो इसको याद रखेगा जो सिर साटे रूख रहें तो भी सस्तो जान मतलब सिर कट जाए और अगर रूख भी बच जाए यानि जड़ भी बच जाए तो भी हमें सस्ता जानना चाहिए तो भी सस्ता सोधा हमें जानना चाहिए ऐसा इसका अर्थ था जो सिर साटे रूख रहें तो भी सस्तो जान इन सब्दों से अम्रता देवी ने पेड़ काटने वालों को ललका रहा था खेज़ए बल्दान में और उन्होंने अपना बल्दान दे दिया नेक्रोशन खेज़डली बल्दान के तहट कितने लोगों ने अपने प्राण नौचावर कर दिये थे तो कितने थे ये दो सो चौराण में पुरुस वैस उन्हीं तर इस्त्रिया थी 294 पुरुस और 69 इस्त्रिया इसमें बल्दान हो गए किस घटन विशेज के कारण भारत में 21 सितंबर को पर्यावर्ण दिवस मनाया जाता है तो हम जानते हैं कि खेज़डली जो बल्दान है उसी के कारण 21 सितंबर को पर्यावर्ण दिवस मनाया जाता है खेजड़ली बलदान में खेजड़े के वक्ष को बचाने के लिए लोगों ने उसकी लिपट कर अपने जीवन की आहुती दे दी इस वज़े से एक खेजड़ली बलदान हुआ और इसी की इसमती में 21 सितंबर को परियावरन दिवस मनाया जाता है 21 सितंबर को व्रक्ष सहीद मेला किस स्थान पर प्रतिवस लगाया जाता है व्रक्ष सहीद मेला जो है वो किस स्थान पर प्रतिवस लगाया जाता है तो देखिए खेजड़ली बलिदान में खेजड़ली जो गाउं है वहाँ पर जो लोगों ने बलिदान दिया वहाँ पर इनके इसमार् के स्थान पर खेजडली गाओं में ब्रक्च सहीद मेला लगाया जाता है। तो वो है अमरता देवी किश्नमरग अभ्यारन जो की जोधपूर में इस्थित है। उन्होंने एक बहुत बड़ा बैलदान का प्रारूप रच दिया तो उनकी श्रुमती में अगर कोई पुरुषकार दिया जाएगा तो वोसी छेत्र में दिया जाएगा तो वो परियावरेंट संरक्षन और चेत्ना की छेत्र में इसको दिया जाता है। विस्व की कुल 15 लाख जैव विवित्ताओं में भारत में कितने प्रतिसाद जैव विवित्ता पाई जाती है। भारत एक जैव सम्रते देश है। जैव विवित्ता इसमें बहुत पाई जाती है। बहुत प्रकार के जीव पाई जाते हैं। इस वज़े से इसकी जैव विवित्ता बहुत ज्यादा है। तो इसी वज़े से भारत में जो कुल 15 लाग जय विविटाय हैं, उन में से भारत में 40% जय विविविटा के लिए भारत में देखने को मिलती हैं. नेक क्वेशन, भारत में अभी तक कितने जीव जनतुवे वनस्पति की प्रजातियों की पहचान हो पाई है? तो इसी चैप्टर में इससे पहले जब हमने देखा था तो 75,000 जीविविटा के बारे में बात की गई थी, लेकिन यहाँ पर 18,000 है, तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन आप बिल्कुल परेशान मत हो यहाँ, जहां एक कोशन आएंगा, पहली बात हो अगर आते हैं, तो इन दोनों में से जो बड़ी संख्या है, उसके आपको क्लिक करना है, तो निश्यत रूप से आपका अंसर सही होगा, यह कोशन हम ना रहा है, इसी टाइप के प्रोशन में प्रॉब्लम हमें कब हुई थी, जब हमने लक्षे दीप और जो आपका ज्यादा दिखाई देती है, जहां संख्या आत्मक कोई आंसर है, और आपके बुक्ले अंदर दोनों ही आंसर दे रखे हों, तो जो ज्यादा संख्या वाला आंसर है, उस पर हम यह टिक करना होता है, ठीक है, ने क्वेशन देखी, अंतराष्टे इस्तर पर परियावरण सं संसाधनों की संरक्षण और समष्या निवरण ही, तो कौनसी संस्ताय इस्ताप Exact के गई है, तो यह है अंतराष्टे प्रक्रती ऑवन प्राकरतिक संसाधन संसाधन संगठन इवन प्रकरतिक लंतरास्ट्रेट प्रक्रेटी इभे प्रक्रेटिक सन्षादन संगठन यानिए IUCN जो है उसका मुख्याले कहाँ इस्थित है IUCN का मुख्याले कहाँ इस्थित है ये बहुत ज़्यदा इंपॉर्टाइट है IUCN की फिल्पॉम भी आपसे पहुचह सकती है और दूसरा उसका मुक्याले भी आपसे पहुचा जा सकता है तो इसका मुक्याले कहाँ पर है ये मुक्याले स्विट्जर्लेंड के अंदर गत आता है स्विट्जर्लेंड में आता है ये IUCN का जो मुक्याले हो कहा है स्विट्जर्लेंड के अंदर नेक क्वेशन भारतिय वन अनुसंधान के इंदर कहां इस्तित है भारतिय वन अनुसंधान के इंदर कहां इस्तित है भारतिय वन अनुसंधान के इंदर कहां इस्तित है भारतिय वनस्पति उध्यान कहां इस्तित है भारतिय वनस्पति उध्यान कहां इस्तित है भारतिय वनस्पति उध्या है वो कोलकाता के अंदर इस्तित है भारती वनिस्पति उद्धन कहां पर है कोलकाता के अंदर इस्तित है ने क्यूशन पारिस्थितिक अनुसंधान संस्तान कहां इस्तित है तो यह कहां पर है यह आपका बैंगलोर के अंदर है पारिस्थिक अनुसंधान संस्तान बैंगलोर म कहां इस्तित है राष्ट्य पर्यावरण अभियांत्री की संस्तान कहां इस्तित है तो कहां पर है यह नागपूर के अंदर इस्तित है नागपूर के अंदर राष्ट्य पर्यावरण अभियांत्री की संस्तित है नागपूर के अंदर राष्ट्य पर्यावरण अभियांत्री माना जाता है PBRYAVARAND CHETNA के समद में PARYAVARAND CHETNA का परिटम लिखे दस्तावीच कौन सा है अथरववेद का भूमी सूकत ना क्वेशन देखी राष्टरी गीद वंदे मातरम में प्रिथी को किस रूप में माना गया है राश्टर की जो वंदे मातरम है आपका उसमें पृत्री को किस रूप में माना गया है तो वंदे मातरम में हमने माता रूप में पृत्री को माना जाता है किस रूप में माता रूप के अंदर पृत्री को देखा जाता है बेदों में व्रक्ष लगाने में पुन्य प्राप्ति की तुलना किसे की गई है तो मुझे पता है कि ये जोग्राफिक के हिसाब से इंपोर्टेंट नहीं रखती है लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि हमें एक भी लाइन नहीं छोड़नी है हमें अपनी तैयारी पूरी करनी है वेदों में व्रक्ष लगाने में पुन्य प्राप्ति की तुलना किसे की गई है तो सौपुत्रों के पालन के समान इसको माना गया है यानि सौपुत्रों के पालन का पुन्य जो होता है वो एक व्रक्ष लगाने के पुन्य के समान माना जाता है ने कोश्चन देखिए किस देश की संस्क्रती को अरन्य संस्क्रती भी कहा जाता है किस देश की संस्क्रती को अरन्य संस्क्रती भी कहा जाता है तो अरन्य से आप निशित रूप से वाकिव है अरन्य का अर्थ क्या होता है अरन्य का अर्थ होता है जंगल है ना तो किस देश की संसकति को अरणय संसकति कहा जाता है तो वो हमारा देश यह भारत जिसकी keep को अरणय संसकति कहा जाता है इसका अभी प्राइए संस्कति से मिलकर बने हैं हमारी जो संस्कति है वह प्राकरति संफदा से घन गव और विभूसित है यह ना और अरन्य संस्कति का प्राय यह बिलकुल नहीं होता कि हम जंगल संस्कति से वासी हैं नाइक क्वेशन देखिए किन धर्म ग्रंथों में व्रक्ष काटने को और इस हेतू मलब इसके लिए दंड विधान भी बताया गया है तो कौन से हैं ये ये आपका विश्णु धर्म सूत्र इसकंद पुरान और याग वल्लक के जिसमती ये सभी कैसे धर्म गरंथ है यहाँ पर रक्ष काटने को अपराद माना जाता है और इसके लिए दंड विध भी बताये गए हैं ने कोश्चन देखिए राजस्थान में विश्णोई समाज के पर्यावरंट संद्रक्षंड से समधित कितने सूत्र बताये गए हैं तो देखे 39 सूत्र है इसके जिसमें हमने पर्यावरंट संद्रक्षंड से समधित सूत्र है विश्णोई समाज के कुछ मुख्य आन्दौलन है यह आपका खे जडे लियु ये सभी कैसे हैं यह आपके किस प्रकार के हैं यह आपके टिंछutta मन्धी आदोलन है ठीक है बात करेंगे हो करेंगे भारत के मीरदा के बारे में इस वीडियो के अंदर अच्छा एक बात और कि कुछ बचों का कमेंट आता है कि मैं रिप्लाई नहीं करता हूं तो बचों रिप्लाई करने कर नहीं है लेकिन मैं आप सभी के कमेंट्स को बहुत अच्छे से रीड आउट करता हूँ, देखता हूँ, किसी को कोई विच्छे समस्या होती है तो उसके उपर वर्क करता हूँ और सभी का रिप्लाई करने के जगह पर मैं कॉसिस करता हूँ कि आपके लिए में कुछ नया कर सका हूँ तो चलिए बिना देरी के बिना वक्त गवाएं स्टार्ट करते हैं, क्योंकि साट प्रती सत जो लोग है उनकी आजविका इसके उपर निर्भर मानी जाती है भारत का जो total population है उसकी जो 60-30 लोग है उनकी आजी विका किसके उपर निर्भर मानी जाती है किरसी के उपर निर्भर मानी जाती है तो इसी वज़े से भारत को किरसी प्रदान देश कहा जाता है भूमी की वह परत जो चट्टानों के विखंडन, विगटन और जीवांसों के सरने गलने से मिलकर बनी होती है उसको क्या कहा जाता है? मिर्दा कहा जाता है रश्चना विधी के अनुसार मिट्टी को कितने भागों में वर्गिकरत किया जाता है रस्चना विधी के अनुसार मिटी को कितने भागों में वर्गिकरत किया जाता है रस्चना विधी का मतलब वो मिटी किस प्रकार बनी है किस सोड से बनी है उसकी पैतरक जो चटाने हैं वो कैसी है तो उनके आधार पर उनको कितने वर्गों में विवाजित किया जाता है तो यह आपकी इस्थानिय और विस्थापित हैं यानि वो इस्थानिय चटानों से विग्टित होके बनी है या कहीं बाहर से आई है तो इसके आधार पर उनको वरी कर दो भागों में किया जाएगा इस्थानिय और विस्थापित नैक क्वेशन देखिए इस्थानिय मिट्टी किसे कहा जाता है तो इस्थानिय मिट्टी हमने बात करी थी इस्थानिय मिट्टी वह है जो रितू करिया जो होती है उनसे विखंडित चटानों द्वारा निर्मित मिटी जिसमें चटाने स्वयम के इस्थान से विस्थापित नहीं होती है यानि जो मिटी बनती है वो वहीं पर रहती है और उसमें ज्यादा इस्थान तरण नहीं होता है और वो क्यों होता है, योकि चटानों का विक्टान आपको पता है, अलग-अलग परिक्रारों से होता है, तो रितुक्रिया से विखंडित चटानों द्वारा निर्मित मिट्टी, जिसमें चटाने स्वयम की विस्थान से विस्थाफित नहीं होती है, ऐसी मिट्टी क्या कहला लातीय है इस्थान्य मिठी कहलाती है ने कोईशन के विस्थापन के सामणे कारक हैं मिठी जो विस्थापित होती है human Day का रट जो है नदी हो शकती Grandali हो शक्ति एन जो पर्वती चेत्परूं के जो चटाने में सुना होगा तो रीटेले जो टीले हैं वो इधर से उधर जो ट्रांसफर हो जाते हैं किस से द्वारा होते हैं पवनों के द्वारा होते हैं तो यह सभी क्या हैं मिट्टी के विस्थापन के कारक हैं और विस्थाफित मिट्टी के कारक हैं नेक कोशन देखी इस्थानिय मि इदर उदर की चीज़ें आती नहीं का है जो दक्षिनी पठारी भाग है दक्षिन भारत का जो पठारी छेत्र है वो क्या है पत्रीला छेत्र है तो वहाँ पर नहीं तो भार से मिर्दा आती है नहीं वहाँ जलोड मिर्दा पाई जाती है तो ऐसे स्थिति में वहां की में किस प्रकार की अनुप जाओ इस्थानिय मिटी मिलती है जानि जो मिटी जो उप जाओ नहीं होती वो कशी कहा मिलती है रवेदार कंकरीली मोटे कणों वाल रंग की मिटी वहां पर सामयने तोर पर देखने को मिलती है क्यों क्योंकि आपको पता है क्योंकि वहां पर पत्र निकर्णと होते हैं कि लहां लोह-तत्ति की अधिक्ता भारत के पठारी छेत्र में किस प्रकार की बप्रजावु इस्थानिय मिटी मिटी है दिकेद्ले हैक बात कर रहे थे तो अनुपजाओ की बात कर रहे थे लेकिन उपजाओ इस्थान ये कौन सी है लावा निर्मित काली मिटी क्यों क्योंकि लावा से बहुत सारे जो खनी दवने वो इसमें included होते हैं तो मिटी अपने आप में उपजाओ हो जाती है और जो पठारी भागे उसमें बाकी जो इस्थान है वहाँ पर सामाने जो लाल मिटी जिस ताइप की मिलती है वो अनुपजाओ होती है लेकिन यहाँ पर कंक्रीली होती है लेकिन ये क्या है लावा निर्मित है इसमे में एक काली मिट्टी जो होती है वो काफी उपजाव होती है और मुस्टली कपास की फसलिस में उगाई जाती है नेक कोशन देखी विस्थापित मिट्टी भारत में सामने तक किस छेतर में मिलती है विस्थापित जो मिट्टी है भारत में सामने तक किस छेतर में मिलती है तो ये देखिए उत्री और मद्यवर्थी मैदानों तथा तटीय मैदानों में उपजाओ मिट्टी मिलती है विस्थापित मिट्टी क मतलब क्या हो गया जलोड मिर्दा क्या है एक क्या है आपकी विस्थाफित मिट्टी है और इस जलोड मिर्दा से जो मैदान बनने उत्ती भारत में बनते हैं मध्यवर्थी मैदानों तक बनते हैं ना तर्टी मैदानों में भी बहुत सारे इन चीजों का कारक होते हैं तो उत् देखिए न, next question देखिए, मिट्टी की रशना और गुणों के अधर पर कितने भागों में वर्गी कृत किया गया है, तो मिट्टी के आठ भागों में वर्गी करत किया गया है, जिसमें से हम उगे कर छए के बारे में ही बात करते हैं, लेकिन फिर भी यहां आठों के नाम हम बात करते हैं तो आठ कौन कौन सी है जलोर या कांप मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, सुस्क और मरुस्थलिय मिट्टी जिसको बलोई मिट्टी भी कह देते हैं, वनिया या परवतिय मिट्टी, लवनिया और पीट मिट्टी या फिर जिसको हम दल्दली मिर्दा भी भी पीट मिर्द्टी को कह देते हैं है न? तो इस तरीक से टोटल क्या है है आट भाग है टोटल मिर्ठेओं के जिनमें हम देख सकते हैं नया-Question देखिए भारत के मैदाने सामने तहां किस प्रकार की मिर्दा पाई जाती है भारत के जो मैदान है उसमें सामने तहां किस प्रकार की मिर्दा पाई जाती है तो सबसे जादा कौन सी पाई जाएगी जलोड मिठ्टी पाई जाती है क्योंकि उत्री भारत जो है उसमें इस टाइप की मिर्दा का जो टोटल मिलब भारत का जो टोटल सेत्रफल की बात करें तो 45% जलोड या कांप मिर्दा पाई जाती है कैसी पाई जाती है जलोड या कांप मिर्दा पाई जाती है टूटल भारत का जो टूटल छेत्र वाले उसका 45% भाग में अकेली जलोड मिटी या काफ मिर्दा पाई जाती है तो सरवाद एक सामने ते अगर हम बात करें तो कौन सी मिर्दा हुई जलोड मिटी है ना ने क्वेशन भागोलिक आधार पर जलोड मिटी को कितने भागों में वर्गिकरत किया गया है भागोलिक आधार पर जलोड मिटी जो है उसको कितने भागों में वर्गिकरत किया गया है तो देख ये जलोड मिटी मुखे से तीन प्रिकार की होती है पुरातन यानि बहुत पुरानी जहां पहले बाड़ से जलोड मिट्टी लाए गई थी लेकिन अब वहां तक पानी नहीं पहुंसता है तो पुरानी हो चुके जलोड मिट्टी फिर आपकी नूतन जो जलोड मिट्टी जहां भी अभी भी बाड़ा जाती है तो वहां पर पान इसे वो मिर्दा आती है और नूतन तम जहां अभी भी regular जमाव हो रहा है जलोड मिट्टी का या कांप मिदा का वो क्या है नूतन तम कांप मिदा है तो जलोड मिट्टी को मुखे तेन भागों में बाटा गया है पुरातन जलोड मिट्टी नूतन जलोड मिट्टी और नूतन तो देख़ी हमें पता है नदियों के बाड चेत्रों से उचे भागों में जहाँ बाड का पानी अब नहीं पहुंच पारा है उन चेत्रों में पुरातन जलोड मर्दा चेत्र विक्षित हो जाते है पुरातन जलोड मृदा वाले छेत्र किस नाम से जाने जाते हैं? That's a very important question. पुरातन जलोड मृदा है, उसको किस नाम से जाना जाता है? तो हम जानते हैं, वो छेत्र कौन से हैं? बांगर छेत्र हैं, और इसमें सचाई की आवश्यक्ता बहुत ज़्यदा होती है और गहन खेती द्वारा इसमें ज़्यदा से ज़्यदा दो फसलें सामने तोर पर उगाई जा सकती हैं, है न? तो बांगर छेत्र, यानि पुरातन जलोड मृदा वाला छेत्र, इसमें सचाई की आवश्यक्ता अधिक होती है और गहन खेती द्वारा दो फसलें उगाई जा सकती हैं, न? next question, नूतन जलोड मृदा छेत्रों को किस नाम से जाना जाता है? नूतन जलोड मृदा छेत्रों को किस नाम से जाना जाता है? तो यह आपके खादर छेत्र हो गए, है न? खादर शेत्र हो गए, तो खादर शेत्र में अधिक उपजाव मिट्टी होगी सामने, क्योंकि जो पुरातन जो है, जो पुरानी जलोर मिर्दा है, वो तो एक बार हो चुकी, अब उसमें तो पॉस्टिक तत्व धीरे-दीरे खतम हो रहे हैं, लेकिन नई जो नई आई है, उ उसमें तो ओविस्टि बाते ज्यादा पॉस्टिक तत्व होंगी, तो ऐसी इस्तिती में यह अधिक उपजाव मिट्टी होगी, और चुकी वहाँ पर पानी सालाना आता है, तो ऐसी इस्तिती में यहाँ पर सिचाई की आवस्षेक्ता भी कम होगी, तो इन शेत्रों को क्या का जाता है, इनको खादर शेत्र का जाता है, जहां नूतन जलोर मिर्दा पाई जाती है, तो चलिए नया कोशन देखिए, नूतन दम जलोर मिर्दा भारत में किन शेत्रों में सामनेता मिलती है, तो नूतन तम जलोर मिर्दा जो है, गंगा ब्रह्मा पुत्र के डेल्टा प प्रदेश हैं उसमें नुतांतम जलोर मृदा भारत में देखने को मिलती हैं Prime Question किस प्रकार के मृदा में ? थो हम जानते हैं कि किस में पाई जाएगी ? जो नूतन्तम जलोड मिर्दा है, यानि जो सबसे नई है, जो बिलकुल नई जलोड मिर्दा है, उसमें सभी तत्नों के अधिकता पाई जाती है, और इसी वज़े से वो सरवाधिक उपजाओं भी होती है, ने कोशे, किस प्रकार के मिट्टी में कुए खोदना वे खेती करना सुगम रहता है, कोई खोदना कहां पर आसान होगा, जहां पर जो मिट्टी होगी, वो इतनी ज़्यदा कठोड नहीं हो, है न, खेती करना कहां सुगम होगा, जहां की मिट्टी उपजाओं हो, जहां की मिट्टी में नमी हो, तो वहां से चाई की करने के आवर सिक्ता होगी तो वहाँ सबसे ज़्यदा सुगम होगा, तो ऐसी मिट्टी कौन सी है, हम जानते हैं, जो जलोड मिट्टी है, वो इस प्रकार के मिट्टी होती है, जो नमी उक्त होती है, जिसके बारीक कर्ण होते हैं, सामने तो पूरा रंग होता है, अधिक हुमस होता है, और स्थांतरित म जाए, उसमें भी आप से पूछ लिया जाए, तो आप बता सकते हैं, जो नूतंतम जो मिट्टी होगी, नूतंतम जलोड मिट्टी होगी, वहाँ सरवादिक आसान ये होगा, नेक क्योशन, काली मिर्दा सामने तो भारत में कहां पाई जाती है, तो हम जानते हैं, आप दक् पूर्वी भाग और करनाटा के उत्री भाग, गुजरात वे दक्षनी पूर्वी राजिस्तान में भी ये देखनी को मिलती हैं, काली मिर्दा कहां कहां मिलती हैं, महराश, मद्धर प्रदेश के प्रशिम भाग, आंद्र प्रदेश के प्रशिम भाग, वे करनाटा के उत्र पुरिभाद, गुजरात, वेदेक्शन, पूरी राजिस्टान में भी यह देखने को मिलती हैं। नेक क्वेश्चन, भारत में काली मिर्दा का विस्तार कितने प्रितिसत छेत्र में हैं। भारत में जो काली मिर्दा है, उसका विस्तार कितने प्रतिसाद छेत्र में है? तो 16 से 17 प्रतिसाद छेत्र में इसका विकास है, विस्तार है. कैसे? क्यांकि जो भारत का जो टोटल छेत्र वाल है, उसका 16 से 17 प्रतिसाद भाग है, उसमें काली मिर्दा पाई जाती है. किस प्रिकार की मिटी में आदरता बनाये रखने की छमता होती है किस प्रकार की मिट्टी में आद्रता बनाय रखनी की समता होती है तो किस प्रकार की मिट्टी होती है जो काली मिट्टे में बहुत कम सिचाई की आवश्यक्ता होती है क्योंकि इसमें जो आद्रता बनाय रखनी की जो समता होती हो काफी ज्यादा होती है नेक कोशन, काली मिट्टी में किन खनीजों की अधिकता होती है, तो आपको पता है, जो काली मिट्टी होती है, वो लावर निर्मित होती है, तो इसमें खनीज कौन से होंगे, इसमें आपका लोहा होगा, अलुमिनियम होगा, और इन दो खनीज हैं, लोहा और अलुमिनियम इ में पाइजाते हैं नैकोशन किस प्रेकार की मि móक्टी में पासफोरस्वे नाइ अधिक्टा पाई जाती है। काली मिट्टी में किसकी फसणे सामना था? पैदावार की जाती है, पाली मिट्टी में किसकी भसने सामने तर पैदावार की जाती है, तो आपको पता है, ये कपास, मुंख भली और गन्नी की केती इस तरह के स्थानों पर सामने तर की जाती है, ने कोश है, उच्छ भूमी छेत्रों में लाल मिट्टी उपजाओ क्यों नहीं होती है तो उचभू में जो छेत्र होते हैं उतना अधरता में कमी होगी क्योंकि ताप अधिक होगा और मिट्टी छिदर नुमा होने के कारण ऐसी इस्थानों पे लाल मिट्टी उपजावर नहीं होती है और खादवे स्चाहिकी बहुत ज़्यदा आवशकता होने पर बहुत ज़्यादा वश्यक्ता होती है और तब यह थोड़ी बहुत वसल पैदा कर पाती है, ठीक है, नएक वोशन, किसकी अधिकता लाल मिट्टी के रंग का कारण है, किसकी अधिकता लाल मिट्टी के रंग का कारण है, यानि लाल मिट्टी जो है, उसका लाल रंग क्यों होता है, तो इसके बारे में पहले बता चुका हूँ, लाल रंग जो होता है, लोही की अधिकता के कारण होता है, और इ कि इसमें ज्यादा अधिकता होती है इसी वज़े से इस मट्टी का रंग क्या होता है लाल होता है नैक कुशन लाल मिट्टी के अधिकता सरवाधिक कहां पाई जाती है तो लाल मिट्टी की जो अधिकता है सरवाधिक कहां पाई जाएगी नदी घाटियों में सरवाधिक लाल मिट्टी पाई जाती है भारत के किन छेत्रों में लाल मिट्टी पाई जाएगी तो यह 36 गड़, छोटा नागपुर, ओरिशा, आंध्र प्रदेश, तमिल लाड़ो और करनाटक जो छेत्र हैं इनमें लाल मिट्टी के अधिकता पाई जाती है लाल रंग की मिट्टी जिसमें कंकरों के प्रदानता होती है कौन से मिट्टी होती है लाल रंग की जो मिट्टी जिसमें कंकरों के प्रदानता हो ऐसी कौन से मिट्टी है ऐसी मिट्टी आपकी लेटराइट मिट्टी है और लेटराइट मिट्टी क्या होती है उसर भूमी होत तो लेट आएट जो मिटी है चट्टानों के विखंडन द्वारा जैसा की और होती हैं लेकिन अधिक वर्सा वे अधिक ताफ्मान वाले स्थानों पर मिलती हैं तो जहां अधिक वर्सा होगी अधिक ताफ्मान होगा ऐसे स्थानों पर अनुपजाओ क्यों हो जाती है जब इ अधरीली हो जाती हैं तो यहांपर किसी भी प्रकार की फिल कालना बहुत मुस्किल हो जाता है तो इस सी वजह से यह बंजरिया औरोग्जाव को व्हमी में सक्राइड में ने कोशन, लेटराइट मिटी में किस प्रकार के तत्यों के अधिकता होती है, लेटराइट जो मिटी है उसमें किस प्रकार के तत्यों के अधिकता होगी, उसमें लोहा और अलमिनियम पदार्तों के अधिकता होगी, लेकिन चुना, फास्पोर्स, नाइटोजन, पोटास वग तो उसमें जो सिलिका है रासाइनिक लवन है और अन्य बारी की जो उपजाओ उपन है उनकी छरण इसमें हो जाता है अधिक वर्सक की कारण जो पानी के साथ ये ता तो बहे जाते हैं तो इस वज़े से ये अनुपजाओ भी हो जाती है लेटराइट मिट्टी भारत में किस सिस्थान पर पाई जाती है लेटराइट जो मिट्टी है भारत में किस सिस्थान पर पाई जाती है तो कहां पर पाई जाएगी पुर्वी घाट के किनारे से राजमहल पाड़ी और पाई जाती है तो लेटराइट मिट्टी कहां पाई जा की फसल की जाती है लेटाइट जो मिट्टी है वैसे तो अनुपचाओ होती है लेकिन जब कुछ जगे थोड़े बहुत फसल की जाती है तो वो आपकी चाय की फसल इसके उपर अच्छी होती है लेटाइट मिट्टी फेट चाय की फसल काफी अच्छी हद तक हो पाती है नेक क सौराष्ट, कच्छ की रंड भूमी, यहाँ पर मरुस्तली भी मिटी देखने को मिलती है, यहाँ छारिये ततों की बहुत अधिकता होती है, है ना? Next question, मरुस्तली मिटी में किस प्रकार के ततों की अधिकता पाई जाती है? मरुस्तली जो मिटी होते हैं, इसमें किस प्रकार के ततों की अधिकता पाई जाती है? तो मरुस्तलिय मिट्टी में चारी ततों के दिखता पाई जाते हैं, नायट्रोजन में हुमस की अधतों की कमी होती है, नायट्रोजन हुमस मतलब जीवन्स जो होते हैं उन ततों की कमी इसमें पाई जाती है, नेक क्वेशन, मरुस्तलिय मिट्टी में सिचाई की विवस्ता ह गई है तो यह हैं आपके हनुमानगर गंगा नगर और विकानेर जो छेतर हैं यहां पर जो इंद्रागांदी नहर आई है उसकी वज़े से सिचाई साथ काफी बढ़ गए हैं तो यहां पर जो विकास हुआ है मरुस्थल का विस्तार कम हुआ है और यहां उपजाओ खेती कि मरुस्थल मिट्टी में अगर सिचाई की विवस्ता हो जाए तो यह काफी उपजाओ से दोता है नेक क्वेशन परवती यह मुख्य चेत्र में पाई जाती है और यहां पर मोटे करण और कंकर पत्थर यूगत जैसी मुख्या ज्यादा तर मिलती है देखने को नेक क्वेशन आप परिपक को मिर्दा किसे कहा जाता है यह क्वेशन इंपोर्टेंट है आप परिपक को मिर्दा किसे कहा जाता है तो आप परिपक को मिर्दा क्या होगी जहां जो चटाने हैं उनका विखंडन हुआ लेकिन पूरी तरह विखंडन नहीं हुआ तो वहां प परिपक्त जो मिर्दा है वो कहां मिलती है वो परवतिय मिर्दा चेत्रों में मिलती है परवतिय जो मिर्दा होती है उसको अपरिपक्त मिर्दा कहा जाता है ठीक है नेक कोशन परवतिय मिर्दा की विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् जाते हैं और उचाई पे ज्यादा जन जीवन नहीं होता है तो इसमें हुमस की भी सामाने इस्थिति ही होती है ज्यादा नहीं होता है पोटास फासफरस और चूने की कमी होती है और इसकी परच जो होती है वो काफी मोटी होती है है ना तो यह सभी किस की विशिष्ष्था है यह पर्वतिय मर्दा की विश्ष्ष्टा है, नेक कोशन देखिए, पर्वतिय मर्दा में किस प्रकार की खेती की जाती है, पर्वतिय मर्दा में किस प्रकार की खेती की जाती है, तो पर्वतिय मर्दाओं में देखिए, सामने किस प्रकार की खेती की जाएगी, चाए, आलू चावल और सिद्धी नुमा खेत बना कर जो है चावल बना चावल जो वसल उगाए जाती हो सिद्धी नुमा खेतों में की जाती है इसमें और जो धलान वाले सेत्र हैं वहाँ पर चारागहा बनब जाते हैं तो इस इस्तिति में चाय, आलू, चावल और चारागहा भी यहाँ पर उत्पन किये जाते हैं, पैदावार होती है, ठीक है, राइस्थान का कर्षी के साथ पूरक वेबसाय है, पूरक वेबसाय क्या होता है, जो हम एक मुख्य वेबसाय करते हैं, उसके साथ किसी अन्य वेबसाय को भी करते हैं, तो वो उसका पूरक वेबसाय कहलाता है, तो य सरङ से उसका मुख्य आजिविका का सादन है राजसान को किसी प्रिधान राज्य है और इससे music पूरक्लेफ्सों आए, से वो passupale Line कहा जाता है से मिटी के चार मुख्य घटक कौन कौन से है दूसरा जल थीसरा वाईू वज चौता हुमस यानि जहविकंस ये सभी क्या हैं ये मिटी के चार मुखें घटक हैं और मिटी क्या है मिटी ठोस द्राव और गैस का एक मिशन है किसका मिशन है ये मिटी ठोस द्राव और गैस तीनों का ही मिशन माना जाता है नए कोश्चन देखिए राइस्थान की मिटी को र वर्गी करत किया गया है, 6 भागों में वर्गी करत किया गया है, मरस्तोली है, लाल पिली मिटी, लेटराइट मिटी, मिर्शित लाल मिटी, काली मिटी, काली मिटी, काली मिटी, और कछारी मिटी, इस तरह ये टोटल कितनी है, इस 6 मिटीयों के तौर पर वर्गी करत किया गया मरस्तली मिट्टी राजिसान में किन इस्थानों में मुक्यतर पाई जाती है मरस्तली मिट्टी की निर्मित होने के कारक है मरस्तली मिट्टी राजिसान में मुक्यतर पाई जाती है लालपिली जो मिट्टी है राजस्तान में पाई जाती है तो यह पाई जाती है सवाई मादोपूर, सिरोही, राजसमन, उदैपूर, भीलवाड़ा जिलों के पश्ची में भाग में मुक्यता पाई जाती है यह कहां पाई जाती है लाल पीली मिट्टी सवाई मादोपूर, सिरोही, राजसमद, उदैपूर और भीलवाड़ा चेत्रों में यह मुख्यता जो इनके पच्छिमी भाग है उनमें मुख्यता यह पाई जाएगी मैं कॉशन देखिए, लाल पीली मिट्टी की मुख्य विशेशता हैं, कम उपजाओ होती है, चूना वे नाइटुरजन की कमी होती है और लोह अंसिसमें अधिक होता है, जब लाल मिट्टी अपना कलर दिखाए तो आप समझ जाएगा कि उसमें लोह तत्व की अधिकता है, च चूना वे नाइट विजन की कमी और लहों इसकी अधिता ये लाल पीली मिट्टी की मुखे विस्यस्ता है है नेक क्वेशन देखिए लाल जो पीली मिट्टी है उसका निर्मान किस प्रकार के सैलों के विखंडन स्वरूप होता है लाल पीली जो मिट्टी है उसका निर्माण किस प्रकार की सैलों के विखंडन वे सैल का मतलब चैटाने चैटानों के विखंडन स्वरूप होता है तो उसका ग्रेनाइट सिस्ट निस चैटानों दारा इसका विखंडन होकर लाल पीली मिट्टी का निर्माण होता है गेड नाइट से निस चटानो दारा लाल पीली मिट्टियों का निर्माण होता है नेक कुश्चन देखिए लाल पीली मिट्टी किस फसल के लिए उप्युक्त होती है लाल पीली जो मिट्टी है वो किस फसल के लिए उप्युक्त होती है लेटराइट जो मिटी है राजसान में किनी स्थानों में पाई जाती है लेटराइट मिटी के परेमें हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था लेटराइट मिटी अनुप जाओ होती है और ये सामने तोर पे बहुत ज़्यादा पत्रीली हो जाती है आधिक वर्षा चित्रों में पाई जाये गी, तो यह कहाँ पर पाई जाती है, डुंगारपुर, उदहअपुर के मध्ध है, वै दक्षिनी भागों, यह हुम दक्षिनी राजसमन जिले में यह यह सामनी तरफे देखने को मिलती है, ठीक है, डुंगारपुर, उदहअपूर के मत है दक्षिन भागों यह हम दक्षिन राजसमन जिले में यह देखने को मिलती है ना क्वेशन लेटराइट मिटी का निर्माण किस प्रकार की चटानों के विखंडन के फलसरूप होता है तो यह आपकी इसफट किये और कायंतरित जो चटाने हैं उनके विखंडन से इनका लेटराइट मिटी के मुख्य क्या विखंडन से इसता हैं लेटराइट मिटी में लहो दत्व के कारण रंग लाल होता है इनका और नाइटरोजन वे फासफोर रस्ततों की कमी होती है नाइटरोजन वे फासफोर रस्ततों की कमी होती है नेक्षिन लेटराइट मिटी में कि प्रकार की खेती की जाती है लेकाइट जो मिटी है उसमें किस प्रकार की खेती की जाती है तो यहां पर गन्ना मक्का चावल इस प्रकार की खेती सामने तोर पर की जाती है गन्ना मक्का चावल जैसे फसनों की यहां पर खेती की जा सकती है मिष्षित लाल वे काली मिटी राइचान में किन इस्थानों में मुख्यते पाई जाती है? मिष्षित लाल वे काली मिटी किस प्रिकार की फसलों के लिए उप्योगते है? मिष्षित लाल वे काली मिटी किस के लिए उप्योगते पाई जाती है? तो काली मिटी राज्जे के दक्षिनी पूर्वी जिलों, कोटा, बूंदी, बारा और जालावार जैसे छेतरों में ये ज्यादातर पाई जाती है? काली मिटी के मुखे विश्षित लाएं क्या है? ये चीका प्रिधान दोमट मिटी है, कैल्सियम और पोटास के परियाप मातरा में इसमें होता है, नाइटोजन की कमी होती है, रुपजाओ मिटी ये होती है, ठीक है? ये रुपजाओ मिटी है, चीका प्रिधान दोमट मिटी है, कैल्सियम और पोटास के इसमें परियाप म प्रमान किया जाता है उत्पादन किया जाता है तो आप जानते हैं गन्ना, धनिया, चावल और स्वयबिन जैसी व्यापारिक फसलों का उत्पादन यहाँ पर किया जाता है कचारी मिटी राजसान में किन स्थानों में मुख्यता पाई जाती है तो राज्य के उत्तरी पूर्वी जिलों में गंगानगर, हन्मानगर, अलवर, भरतपूर, धौलपूर, करॉली, सवाई माधूपूर, दौसा, जैपूर और टौक जैसे छेत्रों में कचारी मिटी पाई पाई जाती है जाती है राज्य के उत्री वा पूर्वी जिलों में जैसे गंगानगर, हन्मानगर, अलवर, भरतपूर, धौलपूर, करॉली, सवाई माधूपूर, दौसा, जैपूर और टौंग जैसे छेत्रों में कचारी मिटी राजसान में देखने को मिलती है नेक कोश पासफोरस, पोटास वर लोह परयाप्त मात्रा में होता है, नाइटोजन की कमी पाई जाती है, ठीक है, नहीं कुछन, कछारी मिटी में मुक्ते किन फसलों का उत्पादन किया जाता है, तो गेहूं, सर्सों, कपास और तंबाखु आदी की फसले यहां पर सामने तक की जाती ह तो इस तरह बच्चों, आपकी क्लास नाइंद का, ये लास्ट चैप्टर का लास्ट पार्ट भी होता है समा, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बच्चों, थैंक यूू